तो चलिए आज आप लोग के लिए एक और हम लोग नया वीडियो लेकर आए हैं जैसा कि आप लोगों ने देखा था कि पहले वीडियो में हम लोग वन शॉट एकनॉमी में सारी एकनॉमी की कंसेप्ट सो कवर कर दिया था अब हम एक और नया वीडियो लेकर आए जिसमें हम इंडिया budget, बिहार का budget, इंडिया का economic survey और बिहार का भी economic survey हम आपके साथ discuss करेंगे इस session को आप पूरा-पूरा देखिएगा थोड़ा इस session में facts जादा है लेकिन हमने इसको काफी अच्छा और काफी interesting बनाने के लिए काफी सारे flow charts और diagrams डाले हैं जिससे आपको पढ़ने में क budget से, इंडिया budget क्या होता है, तो देखिए हमारा इंडिया budget है ये 2023 से 2024, budget हमेसा एक साल advance में आता है, जैसे 2023 से 2024 के लिए budget पहले आता है, क्योंकि budget का मैंने जैसे आपको पहली ही बताया था economic वाले classes में, कि budget हमेसा ये बताता है कि हम इस साल कितना कमाएंगे या और कितना हम करेंगे, तो ये एक हमें estimation देता है, जो एक साल पहले ही हमें देखना होता है, तो चलिए आज देखते हैं, जो budget हमारा इस साल प्रस्तूत हुआ था, उसके मुख बिंदू, यानि की highlights उनके क्या-क्या है, तो budget के key highlights जो है, वो इस प्रकार से होते हैं, इस बार का जो budget था, अमरित काल जो हमारा चल रहा है, 75 साल हमने पूरा कर लिया है, जादी के 75 साल के बाद, जो 75 से 100 साल का जो 25 साल का period है, उसको हम अमरित काल का पहला budget हमारा ये था, अब हम देखते हैं कि introduction of, introduction of budget में क्या-क्या होते है, तो चलिए, देखिए, मैंने पहले ही बताया था कि जो budget word है, वो कहीं use नहीं है, है ना, budget word, use नहीं है, budget word हमारा, कहीं भी, हमारा कहीं भी, constitution में budget word को use नहीं किया गया है, budget word के जगह पे क्या use किया गया है, annual financial statement, जो की article 112 में है, जो की यहाँ पे है, तो ये basic basic introduction है, उसके बाद budget को कौन बनाता है, तो budget को budget division, जो डिपार्ट को management of economic affairs है, ministry of finance के अंदर, वो budget को बनाने का काम करती है, वो budget को बनाती है, और इसको प्रस्तुत करती है, हमारी जो finance minister नियुक्राइब सी तरह मैंने, उन्होंने budget की speech से इनको प्रस्तुत किया, budget का मैंने अल्लेडी बताही चुका है, इसका detailed है, हमने classification कि budget को दो भाग में बाता आता था revenue budget और capital budget, तो चली अब देखते हैं कि इस बार के budget में क्या-क्या खास था और क्या-क्या होता है, तो दो budget के दो पाट होते है, पहला पाट होता है, macroeconomic budget का, जिसको macroeconomic होते है, जिसमें government ने क्या-क्या नहीं scheme लाई है, हमेशा हम सुनते हैं कि budget का news पर देखते हैं, किसानों के लिए ये लाया है, industry के लिए लाया है, ट्राइबल्स के लिए लाया है, कि उनके लिए school खोलना चाहिए, और farmers के लिए लाते हैं कि उन्हें कम दामों पर credit मिलना चाहिए, यानि लोन सस्ते मिलना चाहिए, जिससे वो और अच्छा अपना economic का production कर सकें, और और फूल जो भी है, वो कर सकें, ठीक है, तो पहला part जो होता है, part A budget का, वो यही बताते हैं कि सरकार की scheme और सरकार की नीतियां क्या-क्या है, और सरकार कितने allocations, मतलब हर sector में कितने-कितने पैसे, हम सुनते हैं न, कि railway में धाई लाक करोड दे दिया, पांच लाक करोड ने हैं, और या फिर किस scheme में कितने पैसे खर्च करने हैं, तो जब खर्चे की बात हो गई budget में, तो budget में एक और पाट होता है कि खर्चा कर लिया, तो आए की भी बात होनी चाहिए कि हमें पैसा कहां से आ रहा है, तो जो part B A वो यही बात करता है कि taxation proposals, मतलब कि हमें कि tax में कितने बढ़ाना चाहिए, कितने घटाना चाहिए, क्योंकि tax ही एक ऐसा source है, और भी बहुत source होते है government के, आए के लेकिन tax उसमें से बहुत मुख है, बहुत important source होता है, जो government के बताती कि government को tax बढ़ाना चाहिए, या government घटाये हैं, या कुछ नए taxes लाएं governmentे, जिससे government की आए हैं, वो बढ़ेगी, घटेगी, या फिर कितनी होगी, ठीक है, तो पहला जो budget था वो आप लोगों को पता ही है, सब को पता होता है कि जब अजाद हुआ होगा हमारा देश 1947 में, तो पहला budget उसी समय पेस की गई थी, तो चलिए इस बार के budget के हम देखते हैं कि budget का process कैसे होत सबसे पहला presentation of budget, मतलब budget को प्रस्तुत करना parliament में, यानि कि लोग सभा में जब budget को produce किया जाता है, लोग सभा में जब finance minister speech देती है, तो उस समय ये जो parliament में speech होगा, उसी को बोलता है कि budget को प्रस्तुत किया गया, उसके बाद क्या होता है कि जब budget प्रस्तुत हो गया, तो कु नहीं होना चाहिए, बज़र में और कुछ सुजाब, दोनों house में, रात सभा में भी और लोग सभा में भी ये चलती है, उसे कहते general discussion, उसके बाद जो आपको पता है कि जो departmental committees है, विभागयों, समीतियों, जो भी हमारा यतने भी departmental committees जो होती है, इसकी parliament की, वो इसको detailed wise analysis करे general discussion तो बस एक आम तोर पर MPs general discussion कर लेते हैं, लेकिन ये department committee उसकी technical details को बड़े बारिकी सी देखेंगी और एक्तब अच्छे से उसको analyze करेंगी, उसी को हम बोलते है, scrutiny, ठीक है, यहाँ पे detailed analysis आप समझ लेजिए, detailed analysis, ठीक है, ये हो गया, अब जब detailed analysis हो गया, तब क्या होता है इसको vote के लिए किया जाता है, जब detailed analysis हो गया, budget में जो भी जरसा भी था, कुछ अकर सुझाव भी हो, तो यहाँ पर सुझाव को भी डाल दिया जाता है, कि ये सुझाव है, आगे MPs देख लेंगे, तो फिर तब होती है voting, vote of grant, मतलब कि जो demand of grant है, उस पे voting होती है, उसी को करते हैं, तो सारे MP मीर के vote करेंगे, यहाँ इसको ये मिलना चाहिए, इसको नहीं मिलना चाहिए, तो ये budget का pass होने का process यहाँ से start हो जाता है, एक बहुत important आप quality में भी पढ़ते होंगे, कि अगर ये pass नहीं हुआ, तो मतलब कि ये माना जा सकता है, कि सरकार का confidence नहीं है, त तो no confidence motion इसके बाद लाया जा सकता है, हो सकता है कि सरकार को, अगर ये pass नहीं हुआ, तो सरकार को अपना step down करना पड़ जाएगा, मतलब सरकार को अपना position छोड़ना पड़ जाएगा, क्यूंकि उनके MP ही नहीं है, MP पूरे number में ही नहीं है, तभी तो उनकी pass नहीं हो डिया, opposition जादा number में है, तो फिर वो सरकार हो सकता है, सरकार से उनको बाहर आना पड़ेगा, step down करना पड़ जाएगा, ठीक है, तो सारी ministry की जो और schemes की जो होती है, demand for grant उस पर voting हुई, अब voting के बाद पांसमाइस पे आता है, appropriation bill, मतलब ये bill वो होता है, जिससे ministry पैसे payment करने के वो eligible हो जाता है, government, government ने बोला कि मुझे 500 क्रोल रुपे इस scheme के लिए payment करनी है, तो ये appropriation bill उसको ये अधिकार देती है, कि ठीक है, आप जो consistency fund of India है, वहाँ से आप 500 क्रोल ले सकते हैं, क्योंकि ये bill पास हो गया है, क्योंकि आपको तो पता है, ये सरकार में हर काम कागजी ह होता है, ऐसा नहीं है कि बोल दिया तो होगी, बोलना किसी ने बोला हाँ ठीक है, प्रधानमंत्री बोला हाँ ठीक है 500 क्रोल रुपास कर दो, ऐसे नहीं, सारा प्रोसेस से चलता है, तो ये appropriation bill होए कि इसके बाद government eligible हो जाती है, कि वो सरकार का जो भी है, खजाना जिसको आ नहीं taxes लाया, या क्या क्या हुआ, उसके लिए होती है, तो यहां सारे दोनों पाठ हो गए कि finance, appropriation bill जो खर्च करने के और यहां finance bill mostly जिससे government को पैसे आती है, जो नों पाठ हो जाते हैं और ये पूरा budget का process complete हो जाता है, तो मैंने जैसे कि आपको बताया था कि इस बार budget में mostly facts ही जादा होते हैं, समझने का concept कम होता है, तो इसलिए हमने आपको उतकर्ष ने, BPSC उतकर्ष के माधियम से मैंने आपको budget में fact के लिए आपके बड़े सारे diagram डाले है, जिससे आप एक बार जब revision के समय जब आपको डेखेंगे, तो आपको ज़रूरी नहीं कि इतना पु अवेलेबल हो जाएगी, एप पे, हमारा जो BPSC उतकर्ष का एप है, उस पे अवेलेबल हो जाएगी, तो देखिए, जैसे मैंने आपको step बताया, तो देखिए, ये total step है, यहाँ पे 5 and 6 combined है, ठीक है, 5 and 6, 6 step बताया, तो है, कि budget को present हुआ, general discussion हुआ, standing committee discussion नहीं करेगी, फिर detailed discussion होगा और voting होगा, उसके बाल appropriation bill और finance bill को pass कर दिया जागा, तो ये 6 step मैंने आपको इसमें clear कर दिये है, ठीक है, तो इसी के लिए मैं बता रहा था, कि हमने काफी हद तक इसको diagram और इससे बनाने के लिए आपको पढ़ने मसानी हो, revision में भी असानी हो, थोड़ा आपको facts याद करने मसान हो, इसलिए हमने ये सारे include कर दिये, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो चलिए 2 minute आप इसको बस देख लिए, समझे जो मैंने बजट का process बनाया, वो क्या होता है, तो चलिए जैसा कि देखा कि आपने हमने इसको बना ही दिया है, अब हम आगे बढ़ते और budget को फिर discuss करते हैं, चलिए, अब आजाता हमारा budget highlight जो कि इस बार का main budget है, अभी तक तो मैंने आपको बस introduction दिया था, कि budget कौन बनाता है, कैसे बनता है, process क्या होता है, अब आता है, इस साल के budget में, आप लोगों के लिए क्या है, पूरे देश के लिए क्या है, सारे fact base है कि किसको कितना पैसा मिला, या कौन सी scheme government ने launch की है, अगर government ने GDP की कितनी percentage physical deficit होगी, तो ये सारा fact base होता है, तो उस fact base को बड़े असानी से हम एक बार में ही clear कर सकते हैं, तो चलिए देखिए, जैसा मैंने आपको पहली बताया था, ये budget हमारा पहला budget है, अमरित काल का, तो अमरित काल मैंने आपको बताई था, जो कि 75 से 100 साल का, हमारा 75 साल जो हमारा जादी का हो गया, उसके बाद 100 साल, जो 25 साल का जो period हुआ, उसी को अमरित काल गया, तो ये पहला budget अमरित काल में हुआ है, तो इस budget में बोला गया है कि vision, अमरित का vision मतलब क्या goal होना चाहिए हमारे अमरित काल में हम अपने देश को कहा, किस direction में ले जाना चाहते है, उस चीजों के लिए 3 vision बोला गया है, और उसके लिए 4 opportunities, मतलब मुख्यता उस 3 vision, ठीक है, अमरित काल में 3 vision और इस vision को पूरा करने के लिए, जो होता है कि इस vision को अगर आप दिशा में ले जाने चा चार परिवर्तनकारी क्या हो सकता, चार परिवर्तनकारी अफसर क्या हो सकता आपके पास, तो 4 opportunities, ठीक है, यह याद रखेगा कि vision 3 है और opportunities 4 है, ठीक है, तो अमरित काल का, यहाँ पे आपको मैंने बना दिया है, यह अमरित काल का हमारा 3 vision है, तीन विजन क्या होगा, सबसे देखिए, युवाओ के लिए तो यह सबसे असान है, क्योंकि युवाओ का हर बर हमारे देश में बात होता और हमारा देश सबसे आगे, युवाओ में भी हमारे देश में बहुत ज्यादा ही युवाओ है, और युवाओ में सबसे जारा पता है, जैसे आप हम सब सारे बिजनेस करें जो भी करें उस हिसाब से युवाओ के लिए हमेशा बजट में कुछ न कुछ अच्छा ही लाएगा था तो यही वीजन है कि जो ऑपरचिटीज फॉर सिटीजन मतलब कि जो भी हमारे सिटीजन है नागरिक है उनको अफसर दिया जाएगा कि वह और अच्छा अपने लाइफ में करें एकनॉमिक अफसर या कोई भी तरह के अफसर वह और अच्छा जिसमें स्पेशल फोकस रहेगा यूथ ठीक है दूसरा है ग्रोथ है जॉब क्रियेशन ए कि एकनॉमिक ग्रोथ नहीं होगा तो कुछ नहीं होगा एकनॉमिक का ग्रोथ ही सबसे जरूर ही जिससे पूरे देश में महंगाई भी कम रहेगी गड़ी भी दूड होते रहेगी और इसके साथ साथ हम लोग भी अपना देश को एक उचाईयों पहले जाएंगे जो कि हमार ग्लोबल वर्ल्ड में भी मतलब कि विश्व में भी हमारा काफी नाम होगा जॉब क्रेशन पता ही कि रोजगार मिलना चाहिए तीसरा है स्ट्रॉंग अनिस्टेबल मैक्रो एकनॉमिक इन्वार्डमेंट जो मैक्रो एकनॉमिक मैंने आपको बताया था कि इंफ्लेशन अनि गिर जाए तो वह सब लखने के लिए भी हमारा है तो यह तीन हमारा अम्रित कावे विजन है मतलब कि हम अपने देश को इस डिरेक्शन मेंले जाना चाहते है तो यह सारे गोल winter में चीफ करना चाहते है अब इसके लिए 4 अपरचुनिते ने 4 अफसर होना चाहिए तो 4 अफ एक scheme है जो government ने launch की है यह scheme जो होती है आप लोग सब को पता है कि विश्व कर्मा भगवान जो है विश्व कर्मा क्या है वो है गौड ओफ क्राफ्ट्स आप देखते ही हैं कि जो भी क्राफ्ट्स और आर्टिसंद लोग है जैसे कि कोई भी लोहार हो गए या कोई घारियां को मरमत करते हैं या पhr कोई टेडिशनल आईटम जैसे कि हैंलूम बनाते हैं या शौल बनाते हैं तो वो विश्कर्भा मगवान का पूजा करते हैं क्योंकि हमारे गौड्ड और सफ非 क्राफ्ट्स पूजना है विए यही है आंट्स और क्राफ्स जो आपशनना है उनके योज चीज का अगर आया है तो उसका basic basic पता होना चाहिए बहुत ज़दा detail में आपको नहीं जाना है जैसे PM कौसल सम्मान है तो आपको basic पता है कि कौसल सम्मान है क्या यह नहीं कि आपको पूरा detail में बहुत जाने कर जोतने हैं क्योंकि budget में बहुत चीजे लिखी होती है बहुत बड़ा होता है budget भी तो उस exam में इतना आता नहीं है तो आप हमाय और आपको basic basic चीजे भी पता रहती है तो exam में उतना ही पूछता है जितना हमें जानना चाहिए उससे जादा हमें जानकर क्या करेंगे ठीक है तो कौसल सम्मान जो है वो arts artisans and craftsman के लिए है ठीक है दावा इनको क्या दिया जाएगा कि जो new technology है उसकी ट्रेणिंग दी जाएगी न्यू टेक्नोलोजी की ट्रेणिंग दी जाएगी ठीक है उसके बाद इनको जो पेपर लेस मोड़ पेमेंट है मतलब पेपर लेस पेमेंट जो यूपी आई वगेरा हो गई कार्ट पेमेंट ह हो गई वह सब ठीक है पेपर लेस पेमेंट जो है जैसे कि समझ आप लोग भी जानते है यूपी वगेरा हो गई एक सेक्टरा ठीक है उसके बारे में भी दिया जाएगा प्लस इनको सपोर्ट करने के लिए लोन भी सस्ते दिये जाएंगे तो इस तरह किसे होते है ठीक है औ तो मोस्टली यह आपकी दिमांग में रहना चाहिए कि यह इसकी कार्फ सब्सक्राइब करने के लिए है ठीक है तो चलिए तीसरा है कि टूरिजम का पोटेंशल करना मतलब कि जो हमारा तूरिजम में उसको बढ़ावा देना है अब भी देख रहे हैं हमारे बिहार में टू टीए ये वह जान की भी धढ़ती है वह ब्रस उसके अलावा कितना सारे पास है हमारे पास कितने सारे waterfalls भी हमारे पास है और हमारे पास ये je जंगल भी है जिनको हम तूलीजम के लिए developing कर सकते तो ये टूरिजम को टाप करना है ठीक है उसके बाद green growth करना है मारे देश में green growth मैंने आपको बताया ही था ही पहले कि economic growth होते रहे लेकिन population pollution और population जो population के वज़े से pollution होता है जो population इतना जादा बढ़ जाती जिसके वज़े से अभी आप देखी रहे हैं कि इतनी population बढ़ गई है जिसके वज़े से सारा तूड़ गया तो जो growth होना चाहिए वो green growth होना चाहिए जो भी है pollution कम करना चाहिए प्राकृति की कोई तरह की नुकसान नहीं होनी चाहिए ठीक है तो यह चार तरह के आपके opportunities हो गए अब बढ़ते आगे अब देखते हैं कि बज़ेट जो हमारा इस बार का प्रपोसल है वह उसके साथ पिलर है समझ रहे है उसके साथ मार्ग दर्सक स्थम है वह स्थम जो है जो हमारा इंडियन ट्रिशं में जो सब्त रिशी थे न जिनको हम जानते कि जो हमारे साथ रिशी मुंशी रिशी मुनी गांत यह वेदाज में भी पढ़ते हैं कि जो उन्ही के बेसिस पर उन्हीं के अधार पर यहां पर भी साथ मार्च दर्सक स्थम को किया गया तो अलग अलग सिदूं में बहुत साहरे स्कींस dai leaves Na तो एक-एक स्थम को हम डीटेल में आपको बताते हैं उर देखते हैं क्या क्या है तो सबसे पहले देख लिए कि overall साथ क्या है inclusive development मतलब सबका साथ सबका सबका development होना चाहिए सारे लोगों का नीचे जो lower middle class उनका भी upper middle class का भी जो poverty में रहने वाले गड़ीब लोग उनका भी सारे लोग का plus सारे region का होना चाहिए जैसे यह नहीं की जो पीछे पर जैसे जो north east state है या बिहार है जो economic development में देश से पीछे है उनका भी होना चाहिए दूसरा reaching the last mind मतलब जो infrastructure वगेरा है हमारा जो road है जो dam है यह सब हमें बनाना चाहिए youth power तो आपको पता ही है हम लोग जो है आप लोग है youth power और क्या आप ही लोग तो देश को आगे ले जाने में सबसे ज़्यादा participate करें और सबसे ज़्यार अपना भागिदारी को निभाएंगे फिनांशल सेक्टर मतलब बैंक बैंक हो गया है फिनांशल इस्ट्यूशन हो गया है या जो भी उसके बार infrastructure investment कहां कहां infrastructure में हमें इंवेस्ट करना चाहिए क्या के तरह के infrastructure हम और बना सकते हैं ठीक है तो यह सब अब हम एक एक करके देखते हैं तो यह अमरित काल के साथ priorities होते हैं इसी को बोलते है सब तरिसी मतलब साथ साथ priority है government की ठीक है चलिए पहला priority जो था वो है inclusive development म अब का भी कास ठीक है तो इसके तहत agriculture में बोला गया कि digital public infrastructure बनेगा digital public infrastructure बनेगा जो की agriculture में open source open standard इसका आपको meaning समझना चाहिए open source मतलब होता है कि जहां पे कोई भी developer उसको आकर अपना अपना जो भी है उसमें modifications कर सके जैसे कि आप इसका example ले लिजे dg locker यह open source है कि जैसे कि ह हम dg locker में अपना document store करते हैं और हमारा dg locker के क्या pass अब खोलिएगा तो आप देखीएगा बहुत सारे government के जैसे cbsc हो गया या महरास्ट government या बिहार government बहुत सारे government के महां पे institution listed है जिसकी आप document download करके store कर सकते है तो यह open source है सारे लोग उस platform को use कर रहे है ठीक है और open standard मतलब के standard set कर दिया जाएगा कि ऐसे ही use करना है इसी हिसाब से use करना इनके यह feature से यह है ठीक है तो एक agriculture के लिए ऐसा बनाया जाएगा जैसा app type समझ लिए या digital public infrastructure आप नहीं होता है basically आप तो नहीं आप छोटी चीज़े यह काफी बड़ा होता उससे भी जादा तो digital public infrastructure बनाया जा जो भी उनको आती है दिक्कते ठीक है इससे क्या हो जाएगा जो भी है वो अपना उस digital public infrastructure पर जाएंगे मतलब उस app पे या website या इस टैप का कुछ पर भी जाएंगे वो और वहां पर अराम से जाके यह देख पाएंगे कि farm को input के लिए क्या कहा कहा से लेना चाहिए credit कहा कहा ठीक है यह growth support भी देगा जो start-up या जो industry agriculture sector में है जैसे की food processing industries है जो क्या करती है मान लीजे मकाली या धान लिया और उसको जैसे यह हो गई आशिरवाद आटा क्या होता है गहुंखरेदा उन्होंने process किया आटा बनाया packet में डाला और market में बेच रहे तो वह industry उसको भी growth में यह फाइदा देगी उसके बाद उनको information देगी किसको farmers को कि cropping pattern या health मलब crop में क्या क्या disease हो सकते हैं कैसे control करो soil का health कैसे मटी की health कैसे अच्छी करो यह सारी information देने के लिए यह सारी चीज़े देने के लिए digital public infrastructure को scheme लाई गी है ठीक है अब दूसके बाद यह agriculture का पहला दूस किसी का भी आप देख लीजिए कि आजकर हर जगाँ चलता है कि हम लोग क्या करेंगे वाओ में तो सबसे जाद आई है youth में कि हम लोग start-up खोलेंगे किसी भी छोटी से business को खोलेंगे उसको बहुत बड़ा तक ले जाएंगे तो यह तो बहुत चलावा है तो वैसे ही कुछ एक start-up agriculture sector में भी होगी ठीक है उस agriculture sector में जो start-up काम कर रही है उनको funding मतलब उनको और पैसा मिले loan मिले क्योंकि पैसा ही से वो आगे अपना business कर सकते तो उनको funding के लिए एक वो fund setup किया गया जिसको बोलते है agriculture exclator fund तो आप experience यह याद रख लिए जितने भी नाम में लिख रहा है तो यह है नहीं कि आप fact से भाग सकते हैं fact आपको याद करना ही होगा और question आते भी हैं आपको भी पता previous से उठा के देख लिए आते हैं even figures की question पूछते की इस बार का GDP rate क्या रहा है या क्या तो यह जितने भी agriculture exclator fund digital public infrastructure यह सारे आपको याद होने चाहिए और किस चीज के लिए है वो भी basic याद होना चाहिए कभी आप question solve कर पाएंगे ठीक है आप देख रहे अगरिकल्चर क्रेडिट मुलब जो भी agriculture sector में क्रेड़ है या तो farmer को मिले या फिर जो माली ट्राक्टर हो farmer को जो जो कंपनिया ट्राक्टर देती है या बड़ी बड़ी equipment देती है वो भ जो की दूद का काम करते हैं जैसे की गाय से दूद निकाला भैस से दूद निकाला उसको डेडी बोलते फिश्रीज तो पता ही है मचलियों का करोबार और animal husband जो भी animal जैसे गाय हो गया गोट हो गया बकड़े हो गया भैस हो गया उस ताइप के ठीक तो इसी के तहत अगरिक small and medium enterprises जो छोटे enterprises जो छोटे उधियोग होते हैं बड़े नहीं micro मतलब छोटे small medium यह छोटे उधियोग होते हैं उनके लिए 6000 करोड यहां भी डाला गया अब एक और scheme का नाम है यह scheme का नाम याद रखिए का horticulture मतलब जो फल या जो vegetables उगाते हैं farmers उनके लिए horticulture के लिए एक पोग्रम किया गए आत्म निरभर clean plant program ठीक है यह याद रख लिए खील प्लांट program आत्म बर आगे तो ठीक है अत्म निरभर तो पता ही रहत आजकर आत्म बढात चल रहा है तो आत्म निरभर clean plant program हौटी कल्चर के लिए किसके लिए अगर यह पूछा जाएगा तो हौटी कल्चर सेक्टर के लिए लांच किया जाएगा अगर यह कुश्चन आए तो ठीक है इसके तहत क्या होगा कि डिजीज फ्री और जो प्लांटिंग का मतेरियल है मतलब जैसे अगर आपको सीड्स हो गया या फिर जो होता है कि आपको पौधे लगाने के लिए छोटे पौधा दिया जाएंगे कि आप लगाईए अपने खेतों में और उसे बहुत जादा फल फुल जो भी उगाईए तो उसके लिए है clean plant program जिसमें disease free दिया जाएगा और इसका है by 200 करोड तो थोड़े थोड़े figure याद कर नहीं होंगे क्या करेंगे जैसे होटी कल्चर के लिए प्रोग्राम आया clean plant program और उसका कितना है तो बाइसो करोड ठीक है ऐसी है अग्रिकल्चर के लिए इस बार कितना credit देना है बीस लाग करोड तक का हम उसको लोन दे सकते यह याद रखिएगा और छे साजार करोड जो दिया गया है वो एक PM मतस्य संपो nutrition बहुत ही जादा nutrition का यह स्रोथ है क्योंकि यह बहुत महेंगी नहीं होती है इसकी cost बहुत कम है और यह काफी कम है आपको बहुत अच्छा nutrition दे सकती है तो मिलेट्स के लिए government ने बोला गया है कि जो श्री अन है मिलेट्स को क्या बोलते है श्री अन यह नाम याद रखिए श्री अन ने क्या है तो मिलेट्स के लिए बोला गया कि श्री अन जो मिलेट्स है उसके लिए center of excellence बनाया जाएगा center of excellence के लिए मतलब है कि एक ऐसी संस्था बनाई जाएगी जो कि उसके लिए जो भी research है जो भी उसका marketing की चीज़े है कि मिलेट्स क्यों नहीं कैसे सस्ते में मिलना चाहिए कैसे अच्छे हुगाना चाहिए कहां कहां मिलना चाहिए कितने amount में खाना चाहिए सारे चीज़े मिलेट्स के लिए वो center of excellence बनाई जाएगी यह हैदराबाद में बनेगा और इसका है इंडिया इंसिटूट ऑफ मिलेट्रिसर्च यह देखिए हैदराबाद याद अगेगा श्री अन्य क्या है और agriculture का cooperative जैसे आपको पता ही है कि जो cooperative क्या होते मैंने आपको पहले भी बता तो cooperative बहुत है कि आप 10 लोग मिलके एक कोई संस्था खोले और उस संस्था का यह नहीं हो कि profit कमाना मोटिव हो में उसका हो कि यह दसों लोग के लिए जो भी उनकी interest जो भी उनकी काम है उनको सर्फ करना मतलब उनको काम के असान करना जैसे आपको मैंने बताया था कि अगर 10 किसान एक साथ मिलकर आ जाए और उन्होंने एक संस्था खोला कि हम अब छोटे जो किसान है हम अपने खुद वह 10 लोग और भी जो किसान है उनको सस्ते दाम आप मोटर मोटर की के पंप जो भी होता न पानी निकाधने मोटर पामम देंगá उस टाइप को कोबरेटिव कहते है वह मैंने अल्यडी बता दिए तो चली को फिर से य Zug हो गया तो जो सहकार से समरीची मतलब की को परेटिव सहकार से समरीची आने वाली है उसके लिए डली है ठीक है तो अब क्या बोल दी गव्मिन ने बोली कि हम एफसी आई ने बोला कि हम धान लेंगे हर जगह से मलब राइस भीट लेंगे और सब को लाके स्टोर करेंगे यहीं पर डली तो यह क्या हो गया centralized मतलब centralized हो गया एक ही जगा पर store हो रही है centralized हो गया एक ही जगा पर store हो रही है इसके यह बहुत दिक्कत había अगर centralized हो जाएगा तो इसका cost किटना आएगा अगर समझिए कि कोई भिहार से दिल्ली लाने का कितना ज़ाँ cost हैगा और फिर भिहार से लोगों को देना है तो फिर दिल्ली से बिहार में ले जाए जाएगा लोगों को राशन के दुकान पर देने के लिए ये इसकी कौस बहुत आती तो इसलिए गवर्मेंट ने बोला कि अभी भी गवर्मेंट डी सेंट्रलाइज्ट ही करती है लेकिन इसको और बढ़ावा देन अब बहुत जगा नहीं है अब बहुत जगा गवर्मेंट ने स्टोर करने के लिए स्कीम का बढ़ावा दिया अभी भी गवर्मेंट डी सेंट्रलाइजी स्टोर करती है लेकिन इसको और बढ़ावा देने के लिए स्टोरेज कैपसिटी जो भी अगरिकल्चर प्रड्यूस होगी मलब क्रॉप्स हो गए राइस होगी वीट होगी उसके लिए बनाया है सो डाट क्या होगा कि जो अंकवर्ड विलेज है जहां पर विलेज में स्टोरेज कैपसिटी नहीं है मलब वहां की लोग क्या कर रहे है धान तुगार है लेकिन उनको कहीं और ले जाना पड़ रहा है कि खराब नहीं हो storage करने में जो पता है warehouse में आप लोग तो बहुत लोग ऐसे हैं बिहार में हमारे मैं भी और आप लोग भी बहुत लोग ऐसे हैं जिनके घर में खुद आप लोगों ने देखा होगा कि खेती एक होती ही है हमने भी देखा है खेती होते हैं हमारे घर में भी पहले होती थी तो य इसके लिए ही uncovered विले जहां पर नहीं है उसको cover करने के लिए किया गया तो साकार से सम्विधी जो है वो storage capacity के लिए है ठीक है चलिए decentralized centralized बता दिया देखिए मैंने आपको बताया था कि मैंने हर चीज को जितना समझा रहा है उसको मैंने एक figure या flow chart डाल दिया कि जब आप revision करिएगा तो बस flow flow chart भी देख लिएगा तो आपको काफी जादा हद तक आपको चीजे clear हो जाएगी तो देखिए यह जो है agriculture and cooperative देखिए digital public infrastructure मैंने बता दिया होटी कल्चर का कीन पोगराम हो गया श्रीयन ने बता दिया अग्रिकल्चर एक्सलेटर फंज जो अग्रिकल्चर स्टाट अप के लिए होगी टार्गेटिक फंडिंग मतलब 20 लाग करोड का जो लोन दिया जाएगा और यह हो गया वाइडली अवेलेबर स्टोरेज कैपसिटी जो अब इस अकार से समझे जो स्टोरेज कैपसिटी की बात हो रही थी चलिए अब क्या होगा अब हमने अग्रिकल्चर सेक्टर का बात कर सेक्टर के लिए हैं अब हम बात करते हैं कि एजुक strengthened टेसर की ट्रेनिंग के लिए एक हैं सेकेंड्री में वृष्ight हो रखालरच में की अच्छी होनी चाहिए हैं तो इस्टूदेंटेंग मेज्चर को बहुत जरूड है कही बारे यहas कारी स्कूल में ऐसी होती है कि वीडियो जो यूट्यूब वेगर आपे कहीं भी कि उनको बहुत बेसिक चीजे भी नहीं आती तो टीचर्स की ट्रेणिंग काफी जरूर है क्योंकि इजुकेशन ही ऐसा है जो आपको SDM भी बना सकता है जो आपको DSP भी बना सकता है और जो आपको बड़ी बड़ी उचाहियों तक पहुचा सकता है तो उसके लिए गर्मेंट ने बोला कि जो टीचर्स ट्रेणिंग के लिए जो डिस्टिक पर इंसिट्यूट है इसको बनाया जागा डिजिटल लैब्लेडी मतलब क्या हुई जो ऐसी लैब्लेडी जैसे यह सब आप क्या है मैं आपको क्या बोल रहा हूं भी कि आप जाईएगा PDF डाउनलोड कर लिजेगा इस PPT का या PPT डाउनलोड करेगा तो यह डिजिटल फॉर्म में है आप बुक नहीं तो नाशनल डिजिटल लैब्लेडी एक डाउनल जो लैब्लेडी है लैब्लेडी तो आपको पता है यह पुस्तकाले जो हम पहले देखते थे कि गये बहुत सरी बुक्स रखी विए अब यह डिजिटल फॉर्म में हो जाई है उसके बाद यह एजूकेशन में मैंने बता द गया टीचर ट्रेणिंग हो गया नाशनल डिजिटल हो गया हाँ एक और है कि फिजिकल लैब्लेडी मतलब कि जो नॉर्मल लैब्लेडी आप देखते हैं जहां पर फिजिकल लैब्लेडी मतलब कि रूम में जैसे आप गए एक बिल्दिंग में गए बहुत सारी देखी तो देखी तो वह फिजिकल लैब्लेडी पंचायत और वार्ड लेबल पर भी अब स्टेट को बोला गया है कि इंकरेज किया गया है कि आप इसको बनाने के लिए बढ़ावा दे ठीक है तो एजूकेशन में देख लिए अच्छी स्कीम सी अब एजूकेशन हो गया और इसके प पहले से हैं 157 उन्हीं उसी के उसी लोकेशन पर सपोस्पोस करिए अगर बिहार में पत्ना में मेडिकल तो वहीं पर पत्ना में एक और नर्सिंग कॉलेज बनाया जाएगा यह बस एक्जामपल के तौर पर बोलाओं कि को लोकेशन का मतलब क्या हो कि मतलब दोनों जहां प अंब को बता दता हूं यह एक ब्लड डीजीज है ठीक है ब्लड डीजीज ब्लड डीजीज जो की रेट ब्लड सेल्स्पों डिस्ट्वाइ उसका शेप चेंज कर देती है ठीक उसके वजह से पेन, और डिसफेलियर यह सब होता है तो यह सिकल सेल लेने में के लिए मिशन ए जो है मालब 100 साल जब हम रितकाल का पूरा कर लेंगे तो यह eliminate हो जाएगा ठीक है eliminate करना है तो इसका basically जो है कि इसका focus क्या होना चाहिए इसका awareness creation मालब लोगों को बताया जाए कि जनजाए लोगों को कि इसकी awareness इसकी बारे में बताया जाए कि यह कैसे हो सकती है इससे बचे कैसे क्या क्या और चीज हो सकती है इससे इसकी में अगर हो गई है तो दवा क्या लेना मालब evidence create करना उनको बताया ना उनको जानकारी देनी है ठीक है universal screening of seven crore people in age group of zero से 40 मतलब की जो भी tribal area में zero से 40 साल के universal सारे लोगों को स्क्रीन किया जाएगा सारे लोगों की जाच की जाएगी test की जाएगी कि अगर उनको से लेना है या नहीं है और है तो फिर क्या है ठीक है pharmaceutical innovation के लिए मतलब आपको पता है research and research and development मतलब और अधियन करना और अनुसासन करना जो भी pharmaceuticals क्या करती है जो की हमारा बढ़ाती है drugs मतलब medicine ठीक है drugs medicine या कोई device जैसे होता है कोई को hearing impaired होते तो उनके लिए devices बनती तो वो सब pharmaceuticals में आता है ठीक है machines for scene जो भी आप देखते है एक स्रे का machine वगरा वो सब pharmaceuticals में तो उसमें बुला गया है कि center of excellence वही मैंने आपको जैसे श्री अन्ने के लिए center of excellence बनाया जो की research करती है जो बताती है और कई क्याने ने ट्रिक्नोलजी होनी चाहिए सस्ते में बनाना तो कैसे बनाना है इसको इंडिया में कहां कहां ले जाना वही उसी टाइप की center of excellence वही होती है उसके लिए pharma sector के लिए भी बोलागे कि pharma sector में इसली बोलागे कि इन्नोवेशन लाना बहुत जोगी है क्योंकि आपको पता ही है जब कोविड हुआ तो हमारे पास इतना था हम इतने जाड़ा हमारी भारत जाड़ा जाड़ा इन्नोवेशिव थी मतलब कि हमारे भारत में इतना जाड़ा नई चीजों को लाने की शमता थी कि हमने तुरंती कोविड की वैक्सिन बना ली खुद भारत की और सब लोगों को वैक्सिन कर भी सब लोगों को वैक्सिन मिल भी गई जल्दी से जल्दी तो देखिए यह हो गया आपका फिर से देखिए बोला ना कि एक ब पॉलिक और प्राइवेट मेडिकल रिरिसेर्च जो भी लाब्लेट्री उसको ला के बोला गया है कि रिसेर्च के लिए क्लेश के जड़का से उसके व् railroad के वज़े से उनके माधियम से उस में जो यह मुझे इंपॉर्टेंट जो लगता है एक तो सिकल से रिमिया याद रख लीजेगा और नर्सिंग कॉलेज वारा याद रगए क्योंकि इसमें प्रोग्राम का कोई ऐसा नाम नहीं तो मुश्किल है कि पूछे लेकिन आप एक बर पढ़ लीजेगा आपके जनकारी के लिए मै पहुंच सकी है चाहे रोड है चाहे एजूकेशन है चाहे पानी है बिजली है जो भी जो निगलेट हो गई है जहाँ पर डवलपमेंट के नहीं पहुंचे कई बारे आप लोग बहुत जरूरी है कि आप पढ़ाई भी करें तो आज कर इंटरनेट पे हो गई है उस चीज के के लिए leaching the last mile second pillar में देखते हैं क्या है तो एक आपको पता था aspirational districts program ठीक है तो जो aspirational district program था aspirational district program मैं यहां लिख देता हूं aspirational aspirational district program district program 2018 में लॉंच किया था ठीक है अब 2018 में इसे लॉंच किया गया था कि जो district जिसमें development कम है जैसे कि education की development कम है वहाँ schools नहीं हो सकते हैं होंगी भी खराब quality केंगे health वहाँ पर हो सकता है जो भी होती है social sector में उनकी progress वह कम है ठीक है social economic progress low लिख देता हूं मैं social economic progress low इन district को बोला गया था aspirational district कि इसमें social economic progress जो है जो है जितने में तरह कि आपको बताई वह कम है उसके लिए की scheme launch किया 2018 में aspirational district scheme उसके तहत कुछ district को select किया गया और बोला गया कि इन district पे हम government ने बोला कि ऐसी नीतिया बनाएंगे जिसके कारण इन में भी उतनी progress है जो हमारे देश में सारे लोग के पास है जैसे कि इन में schools बना दिये जाएंगे सौच का बना दिये जाएंगे कोई खुले में सौच ना जाए दिफेक्शन फ्री कर दिया जाएं मलब एक खुले में सौच ना जाएं उसके बाद वहाँ पानी करेंगे डिंकिंग वॉटर का अगरिकल्चर के लिए पाइप लाइन बिचा देंगे कि पाइप से पानी आएंगे उनको बिजली देंगे उनको गया सिलिंडर देंगे इस आएं और जो थी पॉजिटिव बदलाव आएं ठीक है इसी के बेसिस पर अब एक स्कीम लेकर आई गवर्मिन ने एस्पिरेशनल ब्लॉक प्रोग्राम जो कि 2022 में यह भी लॉंच हुआ था ठीक है अब इसी के ब्लॉक्रोग्राम कि इस बार बोला गया है कि 500 ब्लॉक को स्ल ब्लॉक लिवल होता है फिर अपका इस्टेट आजाता है ठीक है तो इसी के तहर जब हुआ तो बोलागे कि district सुर्ट तो इसमें दा अगल पूरे ट्राइवल ग्रूप सु taking बेड़ा या अगल पूरी ट्राइवल नहिसा सुमें और यू उसमें कुछ ट्राइवल क्रूप आग्रूप ऐसे होंगे पीवी टीजी पूरी ट्राइवल गृप उसमें कुछ ट्राइवल गृप ऐसे होंगे जो जादा वलने बोलो जादा पिछड़े होंगे उनको जादा एकनोमिक डेलप्मेंट कम होगा उनकी सोचल डेलप्मेंट कम होगी उनमें health की nutrition condition health financial inclusion जहतने तो financial inclusion मतलब कि जो banking की सुविधाय या फिर जो insurance की सुविधाय आप लोग के पास आप लोग आज कर सब लोग हम लोग insurance लेते हैं अपनी health किया किसी भी चीज गिया हमारे पास यह ना एक bank account है जिसे हम पैसा भेशते हैं या लेते हैं वो सब चीजह इनके पास कम है तो जो ट्राइबल क्रूप में कुछ ट्राइबल ऐसे होंगे जो मोल मतलब more vulnerable हैं मतलब उनमें development और कम है वो और जयादा ही पिछड़े हैं ठीक है उसी को more vulnerable बोलते हैं तो विश में विश्वरूप से कमझोर जन जाती हैं ठीक है उसी को बोलते हैं कि यह जादा vulnerable जादा कमझोर है ठीक है स्थूतियों की समाजिक आर्थिक स्थूतियों में सुधार के लिए इन्हीं के लिए जो PVTG ये 75 है अभी के हिसाब से 75 है और ज्यादा बढ़ सकते है अभी के हिसाब से 75 हो लग 75 ट्राइबल ग्रूप्स को PVTG में रखा गया है ठीक है जिसमें उडिशा सबसे हाइस्ट है उ तो यह 75 अभी बढ़ते घटते रहते रहते हैं यह आप लोग कर लेंगा अभी के हिसाब देटा बढ़ जाता है इन्हीं के लिए गवर्मेंट ने बोला गया है कि प्रधाल मंत्री प्रिविटीजी डिवलप्मेंट मिश्यों मेलब यह जो उन चीजों के लिए है जो ट्रैब अगले तीन साल में ठीक है नेक्स तीन अगले तीन साल में 15000 कोरों से इनकी लिए डवलप्मेंट के इनिशियेटिफ लिए जाएंगे अब एक और स्की में एकलब वे मॉडल रिशिदेंशल इस्कूल इस्कूल वह होता है जो ट्राइबल एडियास में मनाया जाता है ट्रा ट्राइबल स्टूडेंट्स एकलब वे मॉडल पबलीकिज श्कूल मतलब ये रेशिदेंशल इस्कूल होता है जाना है और वहीं पे स्कूल में आप रह जाएंए और उस्ट्राइब से हमारे लिए उसके लिए रहाता था मॉलाब कि आप जैसे कैसे नवोदे विद्यावल या आर्मी पब्लिक स्कूल या आर्मी स्कूल जोती है मिलब कि आप पढ़े भी वहीं और रहते भी वहीं तो इसे डिंशल स्कूल से यह इसमें बोला गया कि कि 3800 टीचर को रिक्रूट करना है जो 707 एकलवे मॉडल स्कूल है जिस पर 3.5 ट्राइबल स्टूडेंट है तो इसमें आप बस यह देख लिएगा कि इकलवे मॉडल स्कूल में कितने टीचर का रिक्रूट में तो 3800 ठीक चलिए अब देखते हैं कि वॉटर जो ड्रॉट प्रेनरिया है जहां पर सुखाग्रस्थेरिया है जहां पर सुखाग्रस्थेरिया में जो है करनाटका का रीजन उसमें तिरिपन सो करोड दिया गया अपर भद्रा के लिए जिसमें माइक्रो इरिगेशन किया देगा ठीक है एंड फिलिंग अब दी सर्फेस टैंक फॉर डिंकिंग वॉटर जो भी सर्फेस पर टैंक बना गया है जिसमें पानी डाल दिया जागा कि आप लोग उसमें से लोग ल हाई है कि जिसके तहट घर मिलते हैं जो लोवर इंकमें ग्रूप हैं जिनके पास प्रेसे कम हैं दिया में सब Abraham के लिए प्रोवाइड कर आएगी ठीक है तो जो पियम अवास योजना है उसके तहत उसका जो उसका फंड होती है उसके लिए जतना गवर्मेंट ने राशी रखी थी उसको 66% से बढ़ा दिया है 66% से बढ़ा कर 79,000 करोड कर दिया है ठीक है यह याद रखियेगा अब देखिए एक और आपको एसके में भारत श्री यह याद रखियेगा भारत श्री किसलिय के लिए तो आपने इसक्रिप्शन देखा होगा हिस्ट्री में पढ़ा होगा लिए या पिलर अशोका का पिलर बहुत इसल फिमस अपने पढ़ा है हमें सबने हिस्ची में पढ़ा है कि अशोका का पिलर पर उस अपने पिलर लिखता था ट्रावर धर लिखता था ऐंगे pillars पे ठीक है तो वो हमें साह देखते थे जब आप कभी जाएंगे राजगीरी में भी जाएंगे या कहीं भी जाएंगे तो पत्थर पे देखते हैं कुछ-कुछ-कुछ-कुछ उस जमाने में लिखे होते हैं उस जमाना का जो भी language होता ना वो लिखे तो उसको वह भंधाय यह जो भी बूल लीजिए जैसे अप कैसा है किि इन वीर में उसके पास आरभी को कर बैंक को का भाधा है उसके प्ता कि कि उसके पात कितने के पास कितने पैसे हैं, कौन कितना लोन दे सकता है, सर है, तो वो एक तरह का बैंकों का रेपरोजेटरी, उसी हिसाब से भारत श्री जो है, जो यह इन्सक्रिप्टिंस है, जो मैंने आपको बता है, उसके लिए एक रेपरोजेटरी है, वह ही है, भारत श मतलब कि आप online website पर या आप जाए और वहां पर आप इंस्क्रिप्शन को जो भी epigraphy को देख सकते हैं कि कौन अशोका की क्या है या किसी की भी और और को देख सकते हैं उस वहीं उसी में digital epigraphy की museum में यह भारत सी launch किया गया और इसका है कि एक लाख ancient description को पहला साल में हम digitalize कर देंगे मतलब जो भी inscription है पत्थर पे बुक पे जो भी उसको digital form में convert करने के लिए एक लाख first stage में एक लाख और भारत श्री तो यह नाम सब लोग याद रखिएगा भारत सी इंस्क्रिप्शन एक लाख ठीक है जैसे श्री अन्ना मिलेट्स के लिए है इसी सबसे नाम याद रखिएगा चलिए आगे बढ़ते हैं तो देखिए यह भी हो गया बाकी ट्राइबल पॉपुलेशन से ठीक है फिनांशल इंस्क्रिप्शन बोल दिया करनाटका का परभद्रा रीजन हो गया साथ सो चालिस एक रेजिदेंशल एक लववे के लिए 3800 टीचर्स आएंगे और भारत श्री जो एंसे डिस्क्रप्शन को डिजिटलाइज करेगा डिजिटल फॉर्म में चेंज कर देगा चलिए अब दो पिलर हो गया अब तीसला पिलर पर आते जो की इंफास्ट्रॉक्चर एं इंवेस्ट्मेंट है तो इस तरह का जो भी इंफास्ट्रॉक्चर है इसमें पहला बार आप लोग इन्यूस में बड़े सुना है कि इवन प कह रहा हूँ मैं यह वित्तमंत्री के स्पीच में भी यह था कि इस बाद 10 लग करोड का हमने कैपिटल एक्सपेंडिचर बनाए कैपिटल एक्सपेंडिचर मैं आपको बताई था वो एक्सपेंडिचर जो हमारे हां कोई एसेट बनाए यह हमारी लाइबिलिटी को कम कर दे तो जो भी हमारे हां कोई भी एसेट जो सरक निर्मान एसेट बनेगा ना माना सरक एसेट है ठीक है हमारा संपति बनेगी सरकार की तो कैपिटल एक्सपेंडिचर मैं आपको ऑलड़ी ही वन शॉट में पूर्य अच्छे सेक्सपेंड कर दिया है तो उसी के लिए उसी कैपि 4.3 परसंट होगा जीडीपी पे और अफेक्टिव कैपिटल एक्सपेंडिचर मतलब यह कैपिटल एक्सपेंडिचर उसके लाबा कोई रेफेंडिव एक्सपेंडिचर भी ऐसी होती जिससे कोई एसेट बन जाए जो मेरे आपको मनरेगा वाला बता है था कि हम मनरेगा तो गाव में किसी लोग ने रोड बना दे तो वह संपत्ती बन गई रोड बन गया या बांध बना दिया तो संपत्ती बन गई तो उसको भी जोड़के जो एक्टिव कैपिटल एक्सपेंडिचर होती है वह सारे 4 परसंट होगी तो बजट में आपको इतना कॉंसेप्ट नहीं और डीटेल में क्लियर है पीपीटी में भी गिवन है ठीक है उसके बाद हाँ स्टेट गवर्मेंट को भी सेंट्रल गवर्मेंट सपोर्ट करती है तो पता ही है लोन भी देती है प्लस ग्रांट भी देती है हमेशा हम देखते भी है कि हम हमेशा बोलते कि स्पेशल स्टेट स्टेट को राचे को पैसे देती है कोई कोई स्कीम के लिए डेवलप्मेंट वर्ग के लिए तो बोला गया कि government ने बोला कि 50 साल का interest free loan मतलब जिस पर कोई आपको यह नहीं लगता है interest नहीं लगता है ठीक है जो भी government पचास साल का लोन देती जिस पर कोई ब्याज नी लगता है इसी स्कीम को प्लस वन यर मतलब एक साल और के लिए इसी स्कीम को चलाया जा रहा है ठीक है जिससे क्या होगा इंवेस्टमेंट होगा इंफास्ट्रचर सक्टर में मैंने बता है इंफास्ट्रचर बुनियाली धाचे ठीक है उस होगा और इसके लिए जो इन्हांस्ट आउटले है मदलब इसके लिए जो आउट जो गवर्मेंट बोली की कितना का लोन देगी वह है एक लाख तीन करूग का लोन देगी ठीक है यहां पर यही है सेम चीज आपको यहां पर भी लिखावा है ठीक है पचास साल का ब्याज मुक्त मलब इंट्रेस्ट फी लोन है एक और वर्स के लिए जारी रखनी कंडिन नहीं लिया गया है ठीक है बुन्यादी धाचे मलब यह इंफरस्रेक्चर के ल लाक करोड दिया गया है और यह आज तक का सबसे हाइस्ट है तो यह बहुत इंपॉर्टन फैक्ट हो जाता है हाइस्ट एवर आउटलेट यहां पर लिखावा है हाइस्ट यहां देख लीजी यह हाइस्ट यह हाइस्ट लिखावा है आज तक का यह सबसे हाइस्ट है क्योंकि आज तक सबसे highest है तो 2.4 लाग करोड है अब देखते है अवियेशन सेक्टर में मतलब कि जो भी हवाई जाज के सेक्टर है अवियेशन मतलब जो भी अधर देखा होगा न्यूस में कि नर्मदा रिवर्ड पे एक अईसा था जिस पर प्लेण पानी उतर गिया और वो पानी से ही यूपर नर्मदा में most important, इसके बिना बहुत दिक्कत हो जाएगा, most important, ठीक, most important, कैसे most important है, देखे कि अगर railway मालनीजे, अगर एक दिन चलना बंद हो गई, अगर आपका उसी दिन एकजाम हो, आपका उसी दिन कहीं जाना हो, आपका उसी दिन कोई बहुत important काम है, तो वो छूट जाएगा, कितने ल और in first transportation के sector से, जो critical है, बहुत ही जादा, महत्पून है, जिनके लिए, देखे, यहाँ पर लिगा है, महत्पून पड़े बन, जिनके लिए महत्पून है, जैसे कि जैसे कोल industry, अब कोईला को जहां से ख़दान से ले जाना, क्योंकि कोईला क्या है, जब तक हम हमारा कोईला से कोईला इतने कम हो गए, कि हमारी जो electricity production है, वो बस 3-4 दिन की बची थी, बहुत जगा ऐसा news आ रहा था, तो वो बहुत ज़्यादा critical है, क्योंकि अगर लाइन एक मिनिट के लिए भी करता है, तो बहुत ज़रा हमें दिक्कत होती है, तो सोच लीजे, अगर कोईला ही नही oil basis प्रमें इसको सबसे ऊपर सबसे जादा महश्न दिया जाएगा और इसके लिए, जो है, वो 75,000 क्रोड दिया गया है, जिस 75,000 क्रोड में, 75,000 क्रोड टिक है, इसमें क्या है, जो 15,000 है, इसमें से जो 15,000 है, वो प्राइवेट सेक्टर से आएगा, पब्लिक क्रोर प्राइट से लिया जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं अब एक फंड किया गया है अरुबन इंफास्ट्रेक्टर डिवलप्मेंट यह याद रखिएगा जो भी शहरी जगा है वहां पर डिवलप्मेंट मतलब वहां की सडके अच्छी बनाना वहां पर पानी ना लगे बने उसके लिए ड्रेनेज सिस्टेम अच्छा करना वहां पे ड्रिंकिंग वॉटर की अच्छा करना वहां स्थोचाले बनाना जो घुले में कोई वहां भी सोच ना जाएं वहाँ पर ट्रांस्पोर्ट सिस्टम अच्छा बनाना जैसे कि सेवाएं अच्छा करना ठीक है यॉस के लिए एक अर्बबन इंस्फर्स्रुक्र्टर्टर्टर्ट hé यह, जो नैशनल हाॉसिंग यही इस फबन को मैनेजकि मतलब इस fund का पूरा देख भाल कितने पैसे आने चाहिए कहां खर्चे यह सब यह करेगा ठीक है और यह जो फंड पब्लिक एजनसी यूज़ करेगी मतलब अब अब इस सरकारी कंपनियां यूज़ करें कोई राज्जी की सरकारी कंपनियां वह यूज़ करेंगी तो क्रियेट अर्बन इंफरस्ट्रक्चर मतलब अर्बन इंफरस्ट्रक्चर जो मैंने आपको अभी बता है सरक निर्मान ट्रांस्पोर्ट सेक्टर इन टायर 2 तो मेट्रोपॉलिटन हो गई और टायर 2 उसके बाद जैसे कि आहमदाबाद हो गई चडडिगर हो गई और टायर 3 याद रखेगा अर्बन इंफरस्ट्रक्चर डेवलप्मेंट फंड किस ने लाया है तो नेच बी ने लाया है नैशनल हाउसिंग बोर्ड इसको मैनेज करें ठीक है चलिए देखे ये भी हो गया इंफरस्ट्रक्चर में आपको पता चलेगा तो मैंने बताया था कि कैसे कैस इंफरस्ट्रक्चर में करें ओग नौमी ग्रोथ होगा में में मैं ही बताधिया था मैंने इंफ्मव्मेंट क्योंकि छलक nước निर्मान ही से आधी जितने लोग काम करते हैं कितने लोग उसमें काम प्रोम हो गया ओग और तो असिकश्क में और ज्याद्धा होगा नोमी ग्रोथ हो भी ठीक है तो देखिए कैप्टेल इंवेस्टिन में इंक्रीज हुआ था 33 परसेंट से 10 ला करोड हो गया 50 साल वाला भी मैंने बताया आपको को धायला करो सबसे रहा मिला है सो इंफास्ट्रक्चर यह याद रखेगा वह सो सो प्रोजेक्ट को इडिनिटिफाई किया सो ऐसे प्रोजेक्ट होगा क्रिटिकल इंफास्ट्रक्चर को में जिसमें अभी गवर्मेंट पैसा डालेगी 75,000 करोड ठीक है और UIDF मैंने बता ही लिए टायर 2 और टायर 3 ठीटिस के लिए नैसल हाउसिंग बैंक वाला ठीक है चलिए अब आगे बढ़ता है अब आगे जो है वह है अनलीशिंग दी ठीक है इसमें है कि reduce compliance and जन विश्वास बिल मतलब की अनुपालन जितने भी अनुपालन करनी होती है अनुपालन का मतलब तो आपको पता यह ना कि जैसे एक एक आदमी को कितनी तरह के अनुपालन करती है उसकी यह है कि अगर वह उसकी आया है तो इसको income tax भढ़ना होता है अगर कोई एक factory खुलती है तो उसकी बहुत तरह की नुपालन है उसको environment का environment regulations का certificate लेना पड़ता है डीम के orders लेने पड़ते हैं उसको company का भी रेजिस्टार का compliance में लेना पड़ता है उसको सारे documents को register करना पड़ता तो इस तरह की बहुत सरी compliance है तो क्या किया है government ने बोला कि इतनी सारी compliance में फालतु कि बहुत जाला time waste होता है कुछ-कुछ compliance में इस सरी है कि हर जग आप देखते कि जाते तो आपका time भी waste होता और वहाँ पे generally लोग भी वहाँ पे जो भी बैठे रहते हैं वो बोलते हैं कि नहीं अभी नहीं पास करेंगे कुछ पैसा दे जीजिए कर किया गया देखिए का मतलब यह होता है सबसे मतलब दो चीज समझिएगा कि अपने income tax कम भड़ा ठीक है income tax less paid मला आपको जितना पे करना चाहिए था उससे कम आपने income tax पे कि आपने या कोई company ने तो सरकार क्या बोलीगी सरकार बोलीगी कि आप जितनी कम पे क्यों पे कर दो दो पे the remaining ठीक है आपने जितना कम पे किया है आप उतना paid कर दो तो यहाँ पे कोई criminal नहीं लगा आप पे कोई अपरादी no criminal act लगा मंदो आपको जेल में डाला गया आपको कुछ नहीं किया गया ठीक है no criminal act कोई भी criminal act नहीं लेगा आपको आपको अपरादीम नहीं को बोलते हैं civil law मैं बहुत civil है और criminal क्या होगा कि मालीजे किसी ने murder कर दिया ठीक है murder कर दिया तो government क्या बोलीगी कि इसको 15 साल का jail दे दो 15 year jail दे दो या फिर मालीजे compliances को government दे रिड्यूस किया 39,000 49,000 compliances को reduce किया ठीक है और more than जो legal provision थे जिसके तहांत पहले अपराद हो जाता था अपराद गुशी था कि आपको jail हो जाए उसको ड्रीक करना है जोगा अब उस पर jail नहीं होगी आपको लेकिन इसका यह भी मतलब नहीं है कि आप उसको करेगा त सकती है government action लेगी लेकिन government यहीं कहेगी कि आपको jail नहीं करेंगे आप पर fine लगा देगी penalty लगा देगी या आपकी कुछ fees ले लेगी आप से इस टाइप का कुछ होगा ठीक है इसी को बोलते है तो नहीं लाते हैं नहीं रहेगा विश्वास तो आप हम सारे वोट दूसरे पार्टी को दे देते हैं दूसरे सरकार को ले आते हैं तो यह जो trust-based governance मतलब कि विश्वास के साथ जो गवर्मेंट को काम करना चाहिए उसके लिए गवर्मेंट ने जन विश्वास bill लाया है ज जन विश्वास bill लाया गया है ठीक है चलिए हाँ सेंटर फॉल एक्सिलेंस फॉल ए आई आई आटिफिशल इंटलिजेंस आप लोगों को पता हिए क्या होता है तो बेसिकली मैं आपको समझा दू जो भी मशीन कोई भी मशीन जैसे कंप्यूटर हो गया या कोई भी और लै चीलिजेंट जो में भी येटियम ऐसे कोई हम शोवान समन्य हाँ कोई है और पिछुट्र कोन्य बिल आए तो ब्रिच वे अगय उटाया्तों लेकिन अगया है या इंदी तτι własन बनाया जाया है ठीक है डो मेक कुल जैय कि में ही अइंडिया नेकम आइं जेस्के आपलर ऑं लिया मतलब कि ऐसये अंडिया में मंपरम और ये एइंडिया में बनेगा वह इंडिया के लिए वी काम करे इसके लिए तीन थरी के आज सेल्च व्हमारे का डेटा की डेटा का बड़ा चल रहा है जैसे कि देटा क्या है अब आप जब लिए खोलते हैं तो आपके पास या पेटीम है कोई भी आप वह आप देखते हैं सारी data वो data उसके पास है ठीक है क्योंकि आप जब भी टूच्ट री खोलते तो बोलता ना कि आपकी जो भी कहीं से call आता तो कि अधार की सारी ट्रीटे गर्मेंट के पास हैं तो हो सकता है कि government के पास कुछ नीजी कंपनिया ने भी जैसे पेटियम न भी हमारी बहुत सारी डेटा रख लखी जो आप बोलता है कि आप पहले नाम भड़ो ये डालो फोटो डालो या आप लोग कई सारे लोग तो Facebook और Instagram चलाते हैं तो उसमें भी है आपने फोटो लगा रखी है या Instagram जो फोटो डालते हैं या आप बोलते ना कि अलाव दिस प्रमिशन मोबाइल ने पूछता ना कि इन मोबाइल को अलाव कर दिजिए अलाव दे प्रमिशन टू व्यू दी गैल्ली विडियो तो उसके पास भी सारी डेटा है वह गलत यूज ना हो उसके लिए नाशनल डेटा गवर्नेस पॉलिशी लाई गी है इसमें क्य की यह इनुवेशन इनिसर्च बाइ स्टार्ट अप्स और इन्वेशन और सब्सक्राइब देटा दखाने मतलब जैसे कि यह करें इंडिया में जैसे बोलेगी कि देर्डिया में जैसे बोलेगी डिघ्टा इसे समझेड ही दोस्हों प्रस ईया ब्स बॉलेगी कि इंडिया में फंद्रा करोर यह देर्स जो भी करें ऑसे जो लोग है वो उन्होंने एकोनोमिक्स पर रका है एकोनोमिक्स कि अहीं परसनल डेतर नहीं बस पहला कि इंडियामे 17 साद केंदें 15 को रखा है कि वह 15ża के वह क क्या है तो यह बता है कि ऐसा यह फिर से 15 को रही लोग जड़ेता हैं ऐसा प्रस्टनल और कोई है कि कुषित उस सो iced कि परछा ड़। सिर्फ आपको जो बाहरी चीज़े हैं जिससे आपको ज़रा फर्कने पड़े वो बताया जाएगा तो इस data के तहत क्या होगा कि यह जितनी भी data है और आपको पता कि कोई पॉलिची बनाने के पहले जो मैंने आपको पहली एक्स्प्रेंड किया था उस class में भी कि अगर आपके पास data रहेगा तो आप और बहतर नीतिया बना सकेंगे कैसे मैंने आपको किया था कि अगर आप previous year के आपके पास data रहेगा कि previous year में कौन से question आ रहे हैं कहां से आ रहे हैं कितने subject से आ रहे हैं किसकी कम है किसकी ज्यादा है तो उस data रहेगी तो आप अपने strategy जादा अच्छा से बनाईएगा और ज्यादा अच्छा से बनेगा तुरंत exam निकालीजेगा तो वैसी government को भी data चाहिए होता है तो government ने बोला कि data policy बना देता है जिसके के पास है हमारे और आपके पास है जो हमारी आपकी जैसे driving license अधार कार्ड हमाई 10-12 की माक्षित रखता वैसी एक dg entity dg locker बना रहे है मतलब कोई business entity का मतलब business ठीक है उसको बनाया जा रहा है वो जो की medium micro smaller medium छोटे उधियोग के लिए large business के लिए और charitable trust की जो की उसकी मतलब की जो business है उसका registration number क्या है उसका document क्या है उसने अगर last year income tax file की है तो उसकी income file fact की जो details है वो या फिर उसने जो company का जो balance sheet हो जिससे हमे profit loss पता रहता है वो उस सारी documents को online secure किया जाएगा और जब दी किसी भी जैसे bank को चाहिए या कोई government को चाहिए कि मुझे यह देखना है तो is unsere future की ना कि मत्लब business यह होता है business की store की जाएगी ठीक है और जब business की store की जाएगे तो तुरन दिखा देंगे का अब resolving disputes है मैंदल कि हमें disputes को resolve कर ना है तो disputes को जो resolve कर ना है या हमारा ऐसे होता है कि भिवाद से विष्वाद मतलра पहले dispute को बोलते हैं क्या विवाद हमारे बीच किसी के भिवाद चलला है जो कम्पनी और कोई customer के बीच विवाद चललाहै या company और सरकार की बीच कुछ विवाद चलला तो अब विश्वास में बतला जाएगा तो भी जो MSME है, जिसका जो मतलब छोटे उधियोग है, जिनका ज़्यादा बड़ा उधियोग नहीं है, वो MSME जो है, उनके पास जितनी भी conditions दी गए थी, वालो अगर उन्होंने government के साथ कोई contract किया तो तुस पर इतनी सारी conditions थी कि आपको इस समय अगर आपको इन सारे चीज का है, तो बहुत सारे conditions होते थे, उस conditions के वज़े से बहुत सारी dispute मतलब विवाद उठ जाते थे तो उसके लिए जो conditions है उसको कम किया गया है, less extended contract जीज़के, मतलब की विवाद से विश्वास के लिए के लिए कम कठोर अनुबंधन निश्पठान, मतलब अब कम कठोर है, ज हाँ, easier in standard settlement scheme, ठीक है, easier अब असान बना दिया गया है, यह नहीं कि अलग अलग है, सारे लोग के लिए कि आप यहाँ जाएए, आप अपना अपना बताइए, कि मुझे ये problem है, मुझे ये problem है, मुझे ये problem है, मुझे ये problem है, उस हिसाब से जो भी होगा, standard के हिसाब से, वो आपको बता दिया जाएगा, तो इससे क्या होगा है, कि जो भी dispute होता था, जो भी विवाद होता था वो जल्दी solve हो जाएगा, क्योंकि conditions भी ने, सरकार ने कम कर दी, ठीक है, तो ये, तो विवाद से विश्वास याद रखिएगा, जो विवाद से विश्वास से, वो MSME के के लिए ठीक है और MSME का जो भी डिस्प्यूट रहता था गवर्मेंट से किसी और से उसके लिए है कि फास्टर मतलब कि जल्दी उनकी विवात को सौर्फ कर दिया जाए अब है इकूर्स तो फेस्ट्री ओफ इकूर्स विल भी लॉंच्ट इकूर्स तो पता हिए कि जो एलेक साइपेस को डाट दिए है सबसे लाज करेंध करती जींटीब पर आप लोग सब लोग सब लोग देखतें एंदें कमेंट करते रहतें यह कोर्ट की तरहत थे कि अबकूड की जतनी प्रोसीडिंग से वह हम जी यूट्यूइब पर देख सकते हैं और आइसे बार आपने बह पहार आऊं इस YouTube के माध्यम ते तो वैसी यह को भी लॉंच कर दिया गया है इसका पहला तीसरा फेस थर्ड है थर्ड क्योंकि यह पहले से लॉंच्ट है अब 5G टेक्नोलजी जो है 5G टेक्नोलजी पता है जो आपके मुबाइल में 5G जिस इंटरेट और फास्ट हो जागा प्लस यह बहुत तरह की टेक्नोलजी और करती है क्योंकि AI जो आटेफिशिल इंटेलिजन्स भी इसी से चलेगी ज्यादा हेल्प होगा ठीक है प्लस इंटर हां हंडेड लैप्स को 5G टेक्नोलजी में सेटप किया जाएगा जो कि क्या करेगी एप्लिकेशन जो 5G जो 5G सर्विसे जाए उसको यूज करके नहीं नहीं एप्लिकेशन बनाएगी हो सकता आने वाली दिनों में कुछ ऐसी एप्लिकेशन और बना दिया जाए कि जैसे बना सके तो उस 5G सर्विसेश को यूज करके और एप्लिकेशन बनाया जाएगा जैसे की दुरोण सिस्टम के लिए भी 5G जाएफ्लिकेशन बहुत जरूरी है कि जो एसी दुरोण के लिए और सिस्टम बनाएगा जो एरी कल्चर में ज़्यादा आसान हो जाएगा कि हम opportunities मिलेगा employment मिलेगा और विक्सित होगा technology improvement होगा हमारा ठीक है हां के साथ क्या क्या होगा smart classroom बनेगा precision farming होगा जो मैंने बताया था कि drone से या किसी से एकदम precision farming होगा जैसे कि अगर किसी को 10 ग्राम fertilizer fertilizer जरूरी है कि plant के root में परे तो बहुत असान हो जाएगा कि आप machine को बोलिए वह एकदम दसी ग्राम और रूट के ही पास जाके वहां पे हैं देगा जिससे मतलब वह जो वेस्टेज होता है वह कम हो जाएगा ठीक है intelligent transport ट्रांसपोर्ट सिस्टम healthcare apps आपको पता ही जैसे आजकल तो बहुत चलता है कि आप अपना heartbeat नाप सकते हैं कोई आप से या फिर अपने आप से यह भी देख सकते कि आप कि इतना running कर रहे हैं और उस टाइप का बनाया जाएगा ठीक है और intelligent transportation system जो जैसे कि Metro की दरव अपने आप आपको देख के खुले अपने आप बंध हो में ड्राइवर्लेस से Metro में कोई चले ही नहीं होता अभी भी आही रही है और आजाएगे कि ड्राइवर का जोगती नहीं Metro खुद भी खुद चल रही है ठीक है इस हिसाब से हैं अब एक important चीज यहां पे और है lab-grown diamonds म हमारा ना innovation और technology and innovation driven किया जागा ठीक है तो इसके लिए हमने क्या किया है R&D मतलब research and development के लिए हमने IT को grant दिया है ठीक है मतलब 5 IT को top 5 IT जो है उसको हमने कुछ पैसे दिये कि आप lab-grown diamond मतलब diamond को lab में अब हीरा आपको सबको पता कि हीरा कैसे होता है वो कोईला के ख़जान से निकलता है क्यूंकि वह बहुत सालों के बाद जब अंदर चला जाता अर्थ के तो heat और precious से बनता ह lab-grown diamond में क्या होगा lab में कि जो diamond है उसको lab में बना जाएगा artificial diamond in lab तो artificial बनाया जाएगा ठीक है natural diamond तो नहीं है यह artificial diamond बनाया जाएगा अब यह lab में बनाया जाएगा कैसे तो क्या किया जाएगा कि इसकी जो chemical और physical properties है chemical और physical properties वो एकदम similar होगी chemical and similar properties physical properties वो एकदम similar होगी to natural जो हीरा natural है उसके natural diamond लेकिन यह lab में बनाया जाएगा तो यह सस्ता होगा ठीक है तो यह lab में बनाया जाएगा समझ गए कि laboratory में जाके diamond जाएगी natural diamond नहीं या हीरे भी आप artificial बना सकते हैं जिसकी physical chemical और physical properties बिल्कुल similar similar same होगी ठीक है similar या same लिख लीजिए क्योंकि दोनों की property same ही होने वाली है same होगी ठीक है तो चलिए यहाँ पर भी आपको मैंने यह भी part हो गया तीसरा वाला यह भी pillar हो गया ठीक है AI India हो गया national हो गया विवाद से विस्वास phase one phase two जो पहला था कि less single मतलब की जो MSME में contract execution के जो भी conditions होंगे कि आपको इतने इतने date को यह सारे माल को deliver करना है या फिर आपको इतने आपको यह quality check करनी है या फिर आपको पहले समान देना यह उसके बाद पैसे लिए वो सब कम हो जाएंगे एजियर ने standard settlement scheme मलब अब standard settlement scheme हो जाएगा यह नहीं की कोई MSME आ रहा है small हो गर तो उसके लिए कोई और वह बढ़ा है थोड़ा सा कोई उससे हो बीशोटा ही हो दियो होगे को लाब ग्रोट की लिए ठीक अब हम आते हैं प्राइटी नंबर 5 साथ थे 4 हो गए अब हम आते हैं पाँचमा जो कीजी है जो है कि green growth अब green growth में क्या होता है Green growth मतलब आपको मैंने पहली बताया था कि green growth मतलब एक ऐसा growth green growth मतलब की जो एक ऐसा पर कोई फर्क नहीं पड़े के लिए हमने सरकार ने इंडिया में बजट में सरकारने इन्वानमल्र reliable क्या चलिए लाया है तो इन्वानमें करें के यूजछन चाहते हैं आपको देखते हैं और कि ऌन पस been gold inReаз के सोलर का यूजि करें या फिर मिन इनर्जी का यूज करें ऐसे सब को यूज करके हम ग्रिन हाइड्रोजं मतलब पानी सा hight죠 अग्रीन हाईड्रोजं क्या है कि हाइड्रोज बहुत कम पॉल्यूशन करती है ठीक है तो जो ग्रीन हाइड्रोजन है वो लो पॉल्यूशन करती है बहुत कब बहुत पॉल्यूशन अल्मॉस्ट नो पॉल्यूशन ठीक है अल्मॉस्ट नो ही है समझे लो पॉल्यूशन नो पॉल्यूशन करती है ठीक है उसके बाद जब पॉल्यूश जो carbon dioxide होती न निकलेगी carbon usage लो हो जाएगा ठीक है यह green hydrogen mission के लिए government ने 1700 क्रोर रुपिया इस बार रखा है कि green hydrogen mission तो जिससे हम low carbon intensity मैंने और अल्रेडी बदा दिया reduced dependence on fossil fuel imports मतलब कि जो हम fossil fuel जो कच्छा तेल हम बाहर मंगाते हैं उस पर हमारी जो dependency है मलब उस पर जो हम निर्भर हैं वह हमारा कम होंगे इससे हमारे पैसे भी बचेंगे देखते हैं आप कि हमेसा सुनते की तेल महंगा क्यों क्योंकि बहुत पैसा खर्च करते हैं 85% हम तेल आल्मोस्ट आल्मोस्ट हम अब ऐल्मोस्ट यह डेटा मलब ले लेके हैं अल्मोस्ट यह एक एक अल्मोस्ट में बता रहा हूँ आपको है ठीक हैं तो अब इसके वज़र से टेक्नॉलोजी भी हम टेक्नॉलोजी में भी हम आगे हो और कम दाम में बना सकेंगे ठीक है टार्गेट हमारा ये देख लीजे फाइव मेट्रिक मिलियन टन है 2030 तक हम कर ले ठीक है अब देखिए दूसरा जो स्कीम है इन्वार्मेंट के लिए वह गोबर्धन इस्कीम आप लोगो समझ में आए गोबर्धन की गोबर से कुछ धन का बात है तो को गोबर से धन का बात होता है वो हो गया मतलब बायो गैस ठीक है बायो गैस अब को पता है कि जो भी बायो डिग्रेडबल सब्टान जैसे कि गोबर हो गए छिलके हो गए फल के सबजी हो गई पुरानिया पुरानी सबजी हो गई कोई बी ऐसी तरह के बायो डि system बाइक Till Shortly कर देढिक धिसको क्या करते कि इसको बाइयो गैस बोलते और यह बहुत clean होता है क्योंकि यह by días कीण होता है ज्यादा नहीं होताよね क्योंकि दो पॉलुश्चं करता है क्योंकि यह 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 करता है क्योंकि यह या फ rolling आ तो वेस्ट को हमने यूटिलाइस कर लिया ठीक है वेस्ट को भी हमने यूज कर लिया तो जो हमारा पैसा था वो भी बचेगा अब हमारा गैस बन गया तो यह गोबर्धन इस स्कीम में बोला गया है कि 500 ऐसा waste to wealth plant मतलब कचडे से पैसा wealth मतलब पैसा आपका आंधनिया आए तो waste to wealth plant मैं जिसमें 500 में से 200 compressed बायो गैस और 300 community या cluster based बायो गैस मतलब बायो गैस को जो की बहुत छोटे जिर में बहुत ही ज्यादा compress कर दिया जाएगा बहुत ही छोटे जगह में store कर दिया जाएगा ने तो गैस तो हल्की होती ना पुरी रूम में भड़ जाती है तो compress कर दिया जाएगा तो compressed बायो गैस बहुत है और 300 cluster based और इसका दस जार करोर टोटल इसकी यह है दस जार करोर तो दस जार करोर इसकी टोटल आपकी value है ठीक है अब तीसरा है भारत प्राक्रितिक खेती bio input resource center जो organic farming मतलब प्राक्रितिक खेती हमें farming करना है लेकिन natural farming organic farming जो भी बोलिए ठीक है तो जो भी farming करना है उसमें हमको fertilizers विगरा कम यूज करना है और ज्यादा तर natural fertilizer use करना है ठीक है natural fertilizers जो भी खाद है वो natural होना चाहिए natural fertilizers manure जो natural fertilizers यह सब खाद बाद नेचुरल खादवाद यूज करके हमको करना तो प्राक्रिक्रिक खेति करना यह कुछ भी मिलावत नहीं करना है अब हमेशा बोलते हैं कि खाने के समान में भी कि अब तो फल भी और सबजीया भी यह आ रही है उसमें खाद डाल दिया जाता है पहले पका दिया जाता है खेत रहने पना बना लें गोबर्स बना लेए और किसी तरीके से बना ले तो ठीक है उसके लिए व्लीए क्या है कि अगली तीन साल में सेंटर एक करोर फार्मर्स को बोलेगा कि एक करोर फार्मर को गड़े इसके लिए दस हजार जो बायो इंपूट रिसोर्स सेंटर बनाया जागा जो इनको बताएगे कि जो इनको पेस्टिसाइड मतलब जो होता है वो जो भी किटानू मानने कीट मानने वाली जो भी दवा होती है ठीक है कीट नाषक दवा्स और म मैक्रो फटिलडेर का छोटा मतलब जैसे माइपा पडिलाइजर को मातरा में के जाएगे जिसको नो ही काम करें जर्दार जादा खाथ fertilizer देने से अपने health को ही खराब होती है ठीक है तो वह बोला जागा कि national level distribution ठीक है दस जार बायो रिसोर्स सेंटर बाया जाएगा जो कि किसके लिए बना जा रहा है natural farming के लिए एक crore farmer के लिए बना जा रहा है ठीक है जो कि fertilizer अब दो और देख लेते हैं क्या है other investment in green economy ठीक है तो 35,000 crore बस यह याद रखिएगा इसमें जाला कुछ नहीं 35,000 crore capital investment किया जाएगा कि energy transition मतलब कि अभी हमारा energy क्या है अभी हम energy क्या use करते है coal, petrol जो कि सब जाड़ा pollution देता है coal, petrol, diesel सब जाड़ा pollution देता है ठीक है इस से transition करना है अब हम कहाँ shift होना चाहता है आप लोग भी निवे परते हैं बहुत common चीज है कहाँ चीज solar energy wind energy ठीक है और इसके बाद क्या green hydrogen type क मैं जो भी लिखावा था है हमारा देश यही चाहरा तो इसके लिए 35,000 क्रोड का capital investment लगेगा जो की capital expenditure होता है investment जो मैं आपको बताया था कि capital investment की ऐसी बनाए जाएगी इसके लिए technology बना जाएगा infrastructure बना जाएगा factory बनाए जाएगी यह technology monument किया जाएगा ठीक है यह ministry of petroleum and gas करे इसकीम को चलाएगी और 20,700 करोड का एक important fact है यह याद रखीजेगा 20,700 करोड में center का support बस 8,300 करोड है बाती state लाएगी ठीक है उसमें क्या है कि interstate transmission होगा ठीक है जो कि लदाक में renewable energy बहुत ज्यादा बन रही है लदाक ऐसा जगा है कि वहाँ पे renewable energy हम produce करें लदाक में ठीक अब प्रड्यूस तो लदाक में उसकी population कम है लेकिन लदाक से कहां कहां चाहिए other states में चाहिए हमें ठीक है manufacture तो हमने renewable energy लदाक में कर दी अब उस energy को use करने के लिए ज्यादा लोग का है अगर माली सपोज कीज़े मारी renewable energy electricity हमने प्रड्यूस किया तो वह other states में चाहिए तो उसके लिए grid बनाना पड़ता है जो देखते हैं grid बनाया जाता है electricity पास करती है तो उस energy को ट्रांसपोर्ट करने के लिए 20,700 करोड का है जिसमें center 8,300 करोड देगी और इससे integrate किया जाएगा और interstate transmission किया जाएगा मैं एक state से दूसरी state ले जाए जाए जाएगा इसको अब त आधा मतलब कि जो भी wetland है जो भी जील जो भी लेक और जील होती है जो वेटलेंड होती है और भी तरह का वैटलेंड तो आप लोग को पता ही environment में पढ़ है तो जो भी wetland होई है उसका अमरिक धरोवर तो वहां की जो लोकल कम्मुनिटी उसको unique style में conserve करती है कि जैसे है न आपका यहां पर राजस्थान में विश्णुई कम्यूटीज है वो भी क्या करती है वो जैसे विश्णुई कम्यूटी क्या है राजस्थान में वो जो भी प्लांट है और अनिमल है उसको पूझती है और वहां के झील विल को भी नेचर को पूझती है तो उसको वो बड़े अच्छे से conservation करती है मतलब उसका धेखभाल करती है और उसके लिए संरक्षन करती है ठीक है तो अमरित धरवर उसी के लिए कि जो local communities है उनका जो यूनी जो उनका संरक्षन करने का unique style है उसको promote करेगी वेट लैंड के लिए ठीक है तो दो चीज़ याद रखिए का एक तो वेट लैंड हो गया प्लस लोकल कॉम्यूटी हो गया बस यह आपको याद रहेगा तो हो जागा कि लोकल कम्यूटी ठीक है करती है अब दूसरा है प्रणाम प्रधार मनती है प्रणाम फर रिस्टोरेशन अवेर्नेश नरिश्मेंट एंड एमलरेशन ऑफ मदर अर्थ तो यतना बड़ा नाम तो आप बस देख लिए जनरली नाम का फुल फॉर्म कम आता है ठीक है यह क्या बोलती है यह जो प्रणाम है यह बोलती है कि स्टेट और यूनियन ट्रेट्स को बढ़ावा देगे मतलब कि वो उसको बढ़ावा देने का काम करती है तू प्रमोट अल्टेनेटिव फटिलाजर अंड बैलेंस यूज ऑफ केमिकल देखिए वही सेम बात मैंने जो आपको बोला था कि प्रमोट अल्टेनेटिव अल्टेनेटिव फटिलाजर क्या हुआ मतलब कि हमें जो फैक्टरी में उगती है जिसको सिंथेटिक फटिलाजर केमिकल वो नहीं मतलब हो गया मैनियोर हो खुद की खाद ठीक है गोबर से ज जाधा नहीं करना बैलेंस में करके लिए करना है तो प्रनाम इसलिए है यह अग्रिकल्चर रिलेटेड़ है और यह फटिलाइजर रिलेटेड़ याद रगे अब मिष्ठी बहुत इंपॉर्टेंट है न्यूज में बहुत बार आया है बहुत कुश्टिंस भी सा है बहुत ठीक है तो उसके लिए यह लाए गया मैंग्रूव इनिशेटिव और सोल लाइन हैबिटेज अंट टैंजिबल इंकम मनब शोड़ लाइन वही मैं आपको बताया जो भी हमारा कोस्टल लैंड के बगल में जो लाइन है शोल लाइन टैंजिबल इंकम मैंग्रूव प्लैंट जी लाइन है उसको भी बढ़ावा देने के लिए लाएना गया है तो अब मैंग्रूव की प्लैंटेशन मेंड़ जादा जादा पीड लगाया जाएगा मैंग्रूव की मैंग्रूव एक एरिया को करतें जहां पे बहुत सारे ऐसे पेड होते हैं जो पानी और इसमें रहते पानी मेरते सुंदर बनकाईरी आपने देखा होगा लगाया जाएगा ठीक है और इसका fund है वो दो जगह से लगा camper fund और मन्रेगा fund और भी other sources तो मन्रेगा तो आपको पता है camper fund वो होता है जो हम Environment Act में हमारे दियागा है जो कि हम Climate Afforestation Act में जो होता है कि कहीं भी के लिए afforestation मतलब कहीं की plant लगाने के लिए जो भी fund देती है government दे या फिर और भी कोई संस्था दे उसको camper funds करते है तो मन्रेगा camper other के लिए misty से लाए दाएगा और misty मतलब mangrove के लिए है चलिए अब green वाला मैं आपको बता दिया कि मिस्टी स्कीम हो गया अमरीक दरोवर हो गया दस हजार बायो वाला भी बता दिया मैंने ठीक है promotion of coastal shipping for energy efficient transportation efficient transportation मतलब coastal shipping coastal shipping मतलब कि जो ship से जाता है ठीक है जो ship जो होती है वो energy transport कर सकती है जो जो truck से भेजिये कोई भी कोई ला या अब उसकी जगा पर ship से भेजिये तो truck कहा कि उसमें कम आएंगे और truck diesel से चलती है यह और ज्यादा देती है लेकिन जो ships है वो less वो क्या है तो कि वो समान भी जादा दे सकती है और वो less pollution करती है ठीक है यह promotion of battery energy storage system है यह कुछ नहीं है कि जो भी battery है हम अभी देखते हैं कि हम जो हम कभी कभी आप देखते हैं 10 रुपया वाला जो हमारा चलता है वो इरिक्सा दस रुपया यहां से वहां चले गए तो उसमें battery लगी होती है तो उसी battery के लिए और battery को बढ़ावा देने के लिए क्लिए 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 बैटरी जारा चाहिए उसके बढ़ावा देने के लिए government schemes लाई है old or polluting vehicles के लिए government ने funds locate किया कि जो old polluting vehicles उसको replace कर देंगे यह सब कम important है ठीक है less important लिख देता हूँ मैं कि यह सब less important है ठीक है अब देखिए premium प्रणाम मैंने कर दिया और 500 ways to wealth कर दिया तो गोबर्धन scheme था तो मैं गोबर्धन था प्रणाम था अमरी ध्रवर था और जो मैंने पढ़ाया ठीक है green credit program यह भी एकी sustainable actions के लिए जो भी की मिलब कोई भी संस्था या कोई भी चीज जो कोई भी ऐसा कोई भी ऐसा initiative लेना चाहती जो environment के लिए अच्छा है तो उसको green credit program के तहत किया जागा लेकिन यह उतना important नहीं है क्योंकि इसमें खास ज़दर है नहीं कुछ ठीक है तो लोग भग लग भग green credit गुत का म यह आपको यह बता दिया ठीक है चलिए अब हमारा छठा वाला है क्योंकि पहले तो पांच green credit हो गए तो देख रहे हैं हम लोग कि यह थोरा सा session बढ़ा जाएगा इसमें facts जादा है समझने की चीज़े जाए थोरा सा boarding भी लगेगा मैं जानता हूं लेकिन क्या कर सकते है budget क है ही कि वो उसमें facts ही होती है और खासकर schemes government बहुत launch करती है जो हमें देखना होता है तो आप एक बार ही इसको देख लीजिए उसके और मैंने PPT करी दिये जो आपको मिल जाएगे अगर आप उसको एक बार और देख लीजिए तो तो तुरंत महीं आपका सारा कुछ बहुत अच्छे सी revise हो जाएगा थोड़ा आप मैं आपको बड़ा यह आपके इसके डात देता हूं कि काफी देर तक आप हमारे साथ बने रहे हैं इसी ही आगे इस पूरे session में बने रहिए हम आपको सारे budget और economic survey की सारे detailed concept समझा के और उसको पूरा-पूरा complete कर देंगे तो चलिए फिर हम लोग देखते हैं कि हमारा priority वाला 6 क्या youth power हमारा क्या कहता है तो अब हम लोग priority 6 पे पहुंच चुके हैं जो की youth power है youth का power तो अब लोग समझते ही हैं आप लोग से बेतर कौन समझते हैं आप लोग सबसे इसके लिए एकदम fit हैं कि आप और हम जैसे नौ जवान देखते हमारे लिए क्या लाया गया है youth power के लिए तो सबसे पहला जो चीज है वह है प्रधान मंत्री कौशल विकास योजना 4.0 मलब कि इसका चौथा फेज या चौथा ऐसा कर लीजे कि चौथा जो इसका रूप होता या चौथा फेज जो भी समझ लीजे आप तो प्रध का skill development करता जिसे अगर हमारे अंदर skills आ रहा है तो हमें अच्छे jobs मिल जाए so that हमें jobs मिल जाए क्योंकि आपको अभी भी पता है कि जैसे आपके पास अगर आपने education ली प्लस उसके साथ skills भी लेने पड़ती है जैसे कि आप समझ लिए कि अगर हमने मैंने कोई भी economist का course कर लि इसी वज़े से मुझे यह as a faculty की job मिली तो इस skills को develop करने के लिए government ने बोला है कि 30 इंडिया international center बनाया जागा across different steps क्योंकि जो skills दिया जागा वो इंडिया लेवल पर तो दिया ही जागा लेकिन वो international लेवल पर भी जो skills चाहती है वो भी यहाँ पर provide करा जागा आजकल की use को तो international skills जैसे की AI की skills हो गए computer की skills हो गए और भी तरह के बहुत सारे skills को दिया जागा अब एक और है यहाँ पर unified skill india digital platform अब यह क्या किया जागा unified skill india digital platforms होगा जिससे समझ लीजिए कि यह एक ऐसा platform है कोई भी website समझ लीजिए या कोई बेयाप या कुछ भी एक platform समझ लीजिए बस platform है जिसमें क्या होगा कि skilling की जो है skilling की programs होगी ठीक है skilling की programs होगी employer भी होगे employer मतलब जो job देते हैं plus employees भी होगे ठीक है जिनको job लेना है तो यह एक ऐसा platform है जिसमें employees और employers को दोनों को लाया जाएगा plus जो demand-based formal skills अब जिस चीज का demand ऐसे है अचकल computer का बहुत ज़ड़ demand या faculty का demand बहुत जगा तो teaching का भी जो skills है कि आप बच्चों को कैसे teachers बनाया जाए या फिर जो भी experience है तो skill एक platform बनाया जाता है उसी को बोलते है unitar skill इंडिया digital platform बनाया जा रहा है तो दो चीज हो गया एक causal विकास उजना और एक unified digital skill program और national apprentice program भी है ठीक है promotion scheme लाए गया है जिसके तहट 47 लाक यूथ को तीन साल में ठीक है three years में three years में 47 लाक यूथ को direct benefit transfer दिया जाए गा मतलब उसको in count में direct पैसे जिये जाएंगे अब apprentice अब क्या समझते मतलब कि कोई भी ऐसा व्यक्ति या कोई भी ऐसा aspirant जैसे हम लोग है जो की जो की क्या करते हैं वहां पर factory में जाएंगी या फिर कहीं भी किसी के पास जाएंगी जो की उनको देखकर उनकी काम सिखेगी अब समझ लीजे कि माल लीजे कोई इंडिया में गए कुछ लो student या student या apprenticeship और वहां पर जाके वो वो सिखे कि कैसे कोई की mining होती है रिफाइनिंग होती है basic skills बेसिक skills सिखाते हैं इसी को जो सीखते हैं इसी को हम apprenticeship यहां पर आपको जाएगा एक मैंने example के तौर पर आपको जाएगा इसके लिए स्कीम लाए जिससे 47 लाक लोगों को फाइदा होगा अब बूस्टिंग टूरिजम में एक ही चीज़ है बस 50 destination को हम लोग ने एक बहुत अच्छा scheme है जो है कि unity mall unity mall क्या है in state capital या जो भी prominent tourist center या जो भी financial capital कोई भी state का प्रमुख शहर आप ले लीजे ठीक है जैसे कि पत्ना capital हो गया राजगी tourism capital हो गया बिहार का यूपी का जैसे financial capital समझ लिए आप noida हो गया होगी सारी कंपनियां वहीं है तो ठीक है उसको promote करने के लिए unity mall खोला जाएगा जहां पे क्या होगा ओडियोपी वन डिस्टिक वन प्रोडक्ट जी आई प्रोडक्स और अधर हैंडी क्राफ प्रोडक्स को sell किया जाएगा ठीक है तो इससे क्या आप समझते इससे मतलब यह जैसे कि आप समझ यह अड़रिया का कोई भी डिस्टिक का एक प्रोडक्त बहुत फेमस होता है तो कि अदिश्टिक से मखाना लेकिन इसको हम प्रमोट करते कि यहां का यह फेमस है वन डिस्टिक वन प्रोड़क्ट ठीक है अब इसके बाइज दूसरा क्या है जैसे सपोस कर लीजिए बेगु सराय का जर्दालू आम है ठीक है बेगु सराय का जर्दालू आम है तो इसको प्रमोट के लिए तो अब यह जब इनों इनको प्रमोट करना है तो यहां पर क्या है कि बेगु सरय का जर्दालू आम नहीं है यह भागलपुर का है बेगु सरय का तो चिली है ठीक है तो भागलपुर का जर्दालू आम है और अर्रय का यह है तो इसका जो वाट डिस्टिक है ठीक घाख़़फूर का जर्दालू आम है डेगु upphe चिली था ठीक है ठीक है यह भागलपुर का जल्दारू आम है तो अब इसको प्रमोट करना है तो इसको कहां पर पहले तो कहा था कि मार्केट में ज जिसमें स्टेट के प्रमुख शहरो में जिसमें 나왔いきय़ दिस्टिक फॉर्ड उसके लिए किया जायोग अब आगे बरते हैं आमोरित पी में यह खतम होगया प्रधानमंत्री केवाई होगा, देखिए, कोडिंग, AI, रोबोटिक्स में लिए बोले ना, कोडिंग, जो सौफवेर कोडिंग करते हैं, सौफवेर का लोग कोड करके बनाते हैं, जैसे कि अगर आप ये यूट्यूब पे दिए देख रहे तो किसी ने इसके लिए कोड बना है कि तूरिजम में 50 जैशन इंडियन बजट में बात की थी भारत के बजट में, और स्टेट्स विल बी अंक्रेज्ट तो यूनिटी मॉल, जो मैंने आपको अभी एक्स्प्लेइन कर दिया, चलिए, अब हमारा आखरी पर आ चुके हम, और आप लोग बने रहें, ये आखर हमारा सब्त रिशी का साथमा जो है फिनांशल सेक्टर, अब हमको देखना कि हमारा फिनांशल सेक्टर में उसमें हमारे बजट में क्या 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 है, पैसा सही लेटेड है, कहां से पैसा आएगा, कहां जाएगा और कैसे पैसे से पैसे बनेगा, कि सेक्टर में डाले, जहा देखते हैं कि अब क्या होगा इसके लिए budget ने क्या लाया है तो जो MSME है उसको credit guarantee दी जाएगी ठीक है तो 2022 में जो credit guarantee scheme start की गई थी ठीक है उसको अब से बदलाव लाकर उसको फिर से एक अप्रिल 2023 से होगा जिसमे 9000 क्रोड की डालने का है अब credit guarantee scheme क्या होता है कि बोला जाता ह कि आप loan ले लो loan ले लो MSME को बला जाता है MSME loan लेगी बैंकों से और जो bank loan देगी जो bank loan देगी वो हमेशा guarantee मांगती है आपको पता न अगर आप भी loan लेने जाएगा कि 20 लाका तो लैंग बुरी guarantee दो तो हता है कि आप कई बार अपने घर वाले में किसी को पापा को guarantee बनाए एट में या किसी को या आपने कोई papers जमा करेंगे कि मेरे जमीन की कागत रख लीजीए यह मेरी guarantee है अगर loan तो इसकी guarantee government ले लेती है ठीक है गरव्मेंट इसको बोलते है kredit guarantee ठीक है, इसी को बोलता है credit guarantee, guarantee credit, ठीक है, इसकी guarantee government ले ले लेती कि भाई, आपको, आप MSME को दे दो, कोई दिक्कत नहीं, guarantee है, मतलब कि collateral fee load ले सकते है, मतलब कि अब उनको किसी भी चीज को गिर्वी रखने की जरूरत नहीं है, ठीक है, दो लाग करोर तक का वो capital करोड देने क इस छेतर को, मतलब MSME को दो लाग करोर तक का collateral करो, मतलब यह, एक MSME को नहीं, पूरे sector को मिला क्यों होता, budget हमें सा sector की बात करती है, क्योंकि national budget है, पूरे nation की बात थोड़ी है, ठीक है, तो यह याद रखिएगा, cost of credit will be reduced by 1%, मतलब जो cost of credit है ऐसा, अगर, पहले MSME को 8% लग दो लाग करोर तक का, ठीक है, वो लोल ले सकते, अब आईए, एक ज्यादा हो गया क्या हाँ, financial information registry, अब क्या होगा कि financial information registry क्या है कि मैंने आपको क्या बढ़ता था, RBI के पास सारा खाता है, RBI के पास सारे बैंकों का है, इसके पास all details, details, ठीक है, of banks, अब RBI के पास क्या है, कि सारे बैंकों का लग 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 detail रहता है, कि किसकी deposit कितनी है, किसकी loan कितनी दिया है, कौन-कौन, अगर कोई बहुत बढ़ा transaction किसी bank से हो रहा है, तो RBI उसको भी monitor करता है, अगर बहुत हजारों क्रोड का transaction कोई bank कर रहा है, तो इसको भी details RBI के इस ही को बोलागे कि RBI समझ लिजी इस हिसाब से example के तौर पे आपको समझा रहा हूं, कि यहां पर RBI क्या है, financial registry हो गया bank का, ठीक है, क्योंकि उनके पास सारा पैसा है, सारा records है, ठीक है, तो यहां पर RBI financial registry हो के सारा बैंकों का, क्योंकि उसके पास सारे details है, तो उसी तरह उसी अधार पे, मैं आपको जैसे यह example दिया, तो इससे आप समझ जाएए कि financial information registry बनाया जाएगा, मतलब एक ऐसा institute बनाया जाएगा, एक ऐसा चीज गर्वर्मेंट लाएगी, जिसके तहत national information registry बनेगा, national financial information registry उसका नाम उस institute को बनाया जाएगा, जो की central repository, मतलब वो central government का repository हो registry स्टापत की जाएगी, ठीक है, जो की वित्य और सहायक जानकारी, मतलब वित्य, financial जानकारी और उसके सहायक जानकारी, जैसे अगर financial जानकारी हो गई कि आपको लोन है, financial जानकारी क्या हो गई, कि आपने लोन लिया है 10, ठीक है, financial जानकारी हो गई कि आपने लोन लिया है 10 तो इसके सहायक जानकारी हो गई कि आपका अधार काड क्या है किस अधार काड पर पैन पर आपने लोन लिया है यह आपकी सहायक जानकारी हो गई तो यह पूरी information के लिए institute setup किया जाए रहा national financial information repository जिसके तहट सारी जितनी भी financial information है सारे लोगों का कंपनियों का बैंकों का सब का maintain करेगी तो इसको बनाने के लिए एक legislative framework लाए जाएगा मतलब कि एक वो आप समझ लीजे कि legislative framework मतलब एक act type का एक rule type का government लाएगी जो कि किसके साथ consultation से मनेगी किसको किसको consult करना पड़ेगा RBI को consult करना पड़ेगा ठीक है और यही legislative framework जो बनेगी मतलब यह जो act बनेगा या जो भी legislative का rule government लाएगी वही rule इसको जो भी financial national financial person उसको govern करेगी मतलब वही बताएगी कि तुम काम कैसे करो क्या क्या information लो और कैसे कैसे इसको और governance का issue वो देखेगी ठीक है चलिए अब है यह बहुत important है बहुत mcq में आता है ध्यान से देखिएगा बहुत महिलाओं के लिए women empowerment के लिए बहुत बड़ा scheme आया है यह महिला सम्मान बचत पत्र जिसको इंगलीज में बोलते है महिला सम्मान सेविंग सर्टिफिकेट महिला सम्मान सेविंग सर्टिफिकेट या महिला सम्मान बचत पत्र इसके तरहत क्या बोला गया है कि यह दो साल के लिए इसमें देखिए इसको याद करने का बहुत ही इजी तरीका में बता देता हूं यह दो साल के पिरिएड के लिए है ठीक है मयानि 2 साल के है? यह 23 है. अब 2 साल के लिए लाय गया तो मतलब 25 तक के लिए हो गया. ठीक है. इसमें कितना पैसा accept कर सकते हैं? तो up to 2 L lots तक हम deposit कर सकते हैं. छीख है? deposit. ये बचस पत्र है मतलब की लोग जो पैसा इसमें diver जो महिला इसमें पैसा डालेंगे, बचत करना अपना पैसा बचा के इसको इस scheme में इस deposit करेंगे, इस scheme में पैसा लगाएंगे, मतलब आप deposit किजिएगा, ठीक है, ठीक है, in the name of woman of girl, यह तो पता ही है, इसका tenure भी होगा 2 साल, ठीक है, और इसका rate of interest, अगर आपने, आपको पता ह आप बैंक में पैसा रखते हैं, हुडी में या कहीं भी, तो आपको कुछ ब्याज मिलता है, वो होगा 7.5% और इसमें से पूरा पैसा नहीं, आपने जितना debauch it दिया, वो नहीं, कुछ पैसा withdraw कर सकते हैं, पार्शियर, इसी को बोलते हैं कुछ पैसा, पार्शियर, मतलब कुछ पुरा नहीं, ठीक है, तो इसको याद करने का असान है कि 2,2,2 याद कर लिजिए, 2 साल तक के लिए scheme आई है, कि 2 साल तक आप कर सकते है, 2 year period, 25 तक, 2 साल के लिए जमा होगा, tenure 2 साल होगा इसका, मतलब आप इसमें जो भी महिला या जो भी गल पैसा लगे कि 2 साल के ल और कुछ पैसर भी ड्रॉ कर सकते है, पूरा नहीं कर सकते है, ठीक है, अब benefits देखिए कि जैसे अगर उनके movement के लाएव ऐसे senior citizen के लिए भी benefits देती है, बजट, अब budget में senior citizen के लिए क्लिए क्या दिया है, इस पर budget में दिया गया है कि जो senior citizen, senior citizen saving scheme जैसे महिला वाला saving scheme था भी same to same senior citizen के लिए saving schemes होती है, कि आप government बोलती है कि आप हमाने में पैसे लगाओ, हाँ आपको rate of interest देंगे, तो उसके लिए बोला गया था कि पहले senior citizen 15,00,000 तक ही लगा सकते थे, अब बढ़ा दिया गया, अब 15 से बढ़ा कर 30 कर दिया गया, बढ़ा दिया गया, ठीक है, कि अब थोड़े दर पहले आपको बताया था, कि वो एक साल के और के लिए किया गया है, तो government ने बोला गया कि जो भी 50 साल का interest fee loan जो दिया है, वो capital expenditure में ही खर्च करना है, और 2023-2023 में खर्च करके खतम कर देना है, जो loan government लेगा, जो राजय सरकार लेगी, केंज सरकार से, वो capital expenditure पे जो बताया था, कि जब जब government की, राजय सरकार की क्या हो जाती, states की, किसी भी सरकार की, जब खर्च जा रहा हो जाता है, और income कम रहती, तो वो borrow करती है, तो जो वो borrow करती है, जो रिन लेती है, जो मांगती उधार, वो उधार मांगने को यह physical deficit कहते है, यह मैंने one shot में बहु सारे 3% तक मन सकता हो, सारे 3% तक हो सकता है, क्योंकि, जो FRBM Act है, यहां देख लिजी, FRBM Act जो है, वो बोलती है, 3% होना चाहिए, फिस्कल डेफिसिट, ठीक है, फिस्कल रिस्पोंसिबिलिटी और Management Act है, जो FRBM Act है, वो बोलती है, 3% होना चाहिए, जो Act मेरे आपको एक्स्प्लेइन किया है, लेकिन यहां बोला गया है, कि इस बजेट में कि से स्टेट सारे तीन तक जा सकती, मतलब थोड़ा 0.5% और बढ़ सकता है, जा सकती, लेकिन यह जो 0.5% बढ़ेगा ना, यह 0.5% गवर्मेंट कहां खर्च करेगी, मतलब गवर्मेंट के खर्च जादा होगा, तभी फिजिकल डेफिसिट आ रही, तो यह जो 0.5% है, यह ज 0.5% गवर्मेंट, अपना टार्गेट 3% जो होता है, आक्ट के जगह पर सारे तीन तक जा सकती, लेकिन 0.5% पावर सेक्टर में ही होना चाहिए, ठीक, यह, अब आईए, आगे बढ़ते हैं, तो फिनांसल सेक्टर का भी देखिए, हो गया, खत्म, नाशनल फिनांसल इंफ को उसके लिए एक सेंट्रल डेटा प्रोसेसिंग, अब एक ही जगह पर सारे को बोला गया कि तुम सारे इंफॉर्मेशन और वही प्रोसेस कर दो, समझी है, हेड़क्वाटर टाइप कैसे होता है, कि जैसे गूगल का एक ही हेड़क्वाटर है, जितना भी कंसर्न होता है, जितना भी का सारा मही पर हो जाता है, ठीक है, क्रेड़िट गारंटी स्कीम में आपको बता दिया, 2,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000, फुला है उसको प्रमोट करने के लिए बिजनेस बिजनेस लाने के लिए बोला गया है इसका इतना लेस इंपोर्टेंट है क्यूंकि इसमें कोई ऐसे स्कीम का नाम नहीं है ठीक है हाँ more professionals चाहिए trained professional securities market वाया educational certificates मतलब कि जैसे कभी-कभी आप कोई कोर्स करते हैं तो उसका certificate मिलता है जैसे कई बारी आप कोई computer का course करते हैं खासकर bank वाले लोग जो त्यारी करते हैं आप लोग कई लोग सारे bank का exam भी दे रहे होंगे देते हैं या दिये होंगे कभी भी आ जानते है किसी को जो जिन्होंने दिया है तो bank वाले में क्या होता है क एक computer का certificate बोलते हैं लाने के लिए कि आप एक computer का course होना चाहिए हमालीज आपने Excel ही सिखाओ लेकिन होना चाहिए basic तो वही बोला गया कि जैसे कोई भी educational certificate मतलब कोई भी course करके education का certificate मिल जागा उससे वो जो course होना चाहिए वो होना चाहिए financial sector में लिए security market या बैंकिंग trained professional मतलब ज्यादा तर जो सीखें लोग हैं जो जादा पढ़े लिखें लोग हैं उनका मात्रा बरहाने के लिए की गई है एक scheme scheme नहीं है वैसे के लिए promote करने के लिए बोला गया budget में ठीक है चलिए physical management में आपको बता दिया कि interest fee loan का capital expenditure में ही खर्च करना है ठीक है हो गया चल चाहिए physical deficit बता दिया कि 3.5 तक है लेकिन जो आधा percent बढ़ाया गया है वो power sector में होना चाहिए और physical consideration मतलब कि physical deficit को कम किया जाना है इसी को physical consideration बोलते कि physical deficit को कम करना है तो physical deficit को कम करने के लिए बोला गया है कि 4.5% से कम हो जाना चाहिए 2526 में क्योंकि अभी हमारा जो देश का physical deficit है वो लगबग लगबग 5.96 के राउंड चल रहा है ठीक है लगबग लगबग यह data मैंने आपको पहले भी बताया है लगबग लगबग current जो है 5.9 या ऐसा ही कुछ चल रहा है लगबग लगबग ठीक है लगबग तो इसको बोला गया सारे 4 के नीचे ले आना है ठीक है अब part A जो था शार पिलर का कि government को कितना scheme लाना है कहां खर्च करना है कि sector को कितना देना वो हो गया अब हम part B पे आते हैं जो हमारा बोलता था कि taxation का है ठीक है जो part B मैंने आपको पहले बताया था तो taxation में क्या है तो सबसे बड़ा news आया था जो सबसे रहा government ने परचार किय वो था कि government ने 7 लग तक tax माफ कर दिया, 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 अब इसका मतलब क्या है कि government ने tax में rebate limit increase कर दिये, ठीक है, अब इसका मतलब है कि government में 3 लाग तक पहले 5 लाग तक tax नहीं लगता था, 3 लाग तक tax नहीं ठीक है उस पर rebate limit increase कर दिया है मतलब कि अगर 0 से 7 लाग वाले में अलग-अलग slab होता है ठीक है वो slab में जाने का आप लोग को detail नहीं क्योंकि budget है budget में slab कभी नहीं पहुचता और income tax आपकर syllabus का पाठी नहीं तो अब slab में क्यों जाएगा तो different different slab होता है 0 से 3 lakhs ऐसे से करके slaps होते है ठीक है तो अब बोलेगा जिरो से 7 लाग इंकम में अगर कुछ भी tax माल लीजे बना क्यूंकि कुछ भी अगर माल लीजे 100 रुपय या किसी को 1000 रुपय टाक्स मिला तो यह government बोलेगी कि हम rebate देंगे नहीं लगेगा that is rebate हो जाएगा ठीक तो अब क्या होगा कि 7 लाग तक जो भी tax लगा government बोलेगी हम नहीं देंगे rebate देंगे rebate तो आपको पता कि कुछ भी साथ लाग तक का income किसी के लिए भी उसको कोई tax भणने की जरूरत नहीं है सिंपल सा यही मतलब है कि 7 लाग तक अब tax नहीं लगे आप ऐसे यहाद किजे इंकम टेक्स वाला जो मैंने भी वह बता है वह आपके बस समझ के लिए बताया था आप उसको याद करने की खाजवत नहीं और जादा उस पर ध्यान भी नहीं देना है क्योंकि income tax levels का पाथी नहीं है तो 7 लग तक आप सिंबल समझ लिए कोई tax नहीं देना है दूसरा है कि standard deduction होता है salary employees के लिए कि जिसको salary employees होती taxable income मालीजे उनका salary employees का taxable income सपोस कर लिजे साड़े चार लाग है ठीक है तो यह taxable income होती है taxable income TI कि साड़े चार लाग मालीजे यह साड़े आठ लाग है ठीक है साड़े आठ लाग किसी भी salary कोई भी salary से साड़े आठ लाग कमा रहा तो इस पर government बोलेगी कि 50,000 तो तुम सिधरी लेलो कम कर लो और तुम्हारा जो income अब हम मानेंगे वो यह मानेंगे इसको taxable income मानेंगे मतलब वो बोलता कि standard deduction यही हो गई as the standard deduction यही हो गई पचास लग तक हजाजार तक तुम सिधे इसको कम कर लो तो यही याद रखना है कि standard deduction पचास जार तक salary deploy इसके लिए 25,000 तक के लिए deduction है family pension यह यह और भी कोई यह जो family pension में लोग contribute करते हैं उसके लिए 25,000 है 15,000 है इसके लिए ठीक है 15,000 इसके लिए पचास जार उसके लिए चलिए अब आगे बढ़ते हैं cooperative तो जो new manufacturing cooperative जिन्होंने मलब जो नई नई cooperative बनी है cooperative का meaning आपको समझाई दिया था कि कुछ लोग आके एक company को बनाते हैं और उसमें profit motive generally नहीं होता तो जो new cooperative motive बनी है जो अपना manufacturing 31,000 दो हजार 24,000 के पहले कर दे जो अब ही साल चल रहा है उसके पहले कर दे तो उनको एक lower tax ल लगेगा ही कम tax लगेगा ठीक नई और जो आपको पता है कि जो cash deposit और प्राइमरी agriculture Cooperative Society Comedy Bridal रूरेранड डव्लप्मेट बैंक्स मतलब यह इसको जो समूधा है ऍेग्रिक चर्टे और यह ऊद्धी यह वो बैंक होती है जो सव्लेज लेवल पर यह इफी जय आयई और यह Спट्छ बैग्रिद कम ऑंप यह व्लेज यंया उना भी और जो पूलेज में हें तो ठीक है यह जरनली village level पर होती है ठीक है and smalls loan देती है ठीक है small loans किसको जो farmer से या villager से उनको क्योंकि यह financial inclusion का part है financial inclusion यही बोलता है कि जो भी banking की service loan की deposit की वो देश में हर जगा जाना चाहिए यह नहीं कि बस शहरी को मिला चाहिए village level पर भी मिलना चाहिए तो यह लोग जो है village level पर देती है तो इनका limit increase कर दिया गया है दो लाख पर member कर दिया गया है जो भी इस bank यह सब cooperative bank है तो इसकी member होंगे क्योंकि member ही यह bank बनाए होंगे अब carry forward of losses मतलब की income tax benefit क्या बोलती है कोई भी startup जिसका income tax benefit को extend किया गया एक साल और के लिए ठीक है date for startup to receive benefit यह तो जो भी date है जो startup का जो income tax benefit ले सकती है वो उसका startup का date extend करके 31 दिन 2024 किया गया है इसमें बोला गया है कि देखिए income tax आपके किसके profit पर लगेगा अब loss पर तो लग नहीं सकता है आपने पैसे ही नहीं कमाई तो आपको इस income tax क्या लगेगा अब income tax क्या बोलेगा कि आपने जो आपका business का मैंने बता था profit ही उसकी income है तो suppose किजिए कि उसका 2020 में एक लाग का loss हो गया ठीक है लेकिन 2021 में उसका 4 लाग का profit हो गया तो जब तो जब tax 2021 का tax लेनी government आएगी तो start-up बोलेगा कि 2021 पर जब tax लगेगा तो start-up या government नहीं बोला है कि हम 4 लाग पर नहीं लेंगे आप loss अपना इसमें से कम कर लो जो previous loss हुआ वो कम कर लो तो बोलेग tax लेंगे चार में से एक गया तो तीन ही लाग पर tax लेंगे क्योंकि एक साल पहले उस business को loss भी हुआ था इस यह profit है तो बोलेगा कि जो profit loss हुआ उसको इस profit से minus करेंगे पहले के साल का और तीन लाग पर ही government बोलीगी कि तुम tax दे दो ठीक है तो फाइदा है ना आपका कि जगा पर आपक्या खेया है कि दस साल तक का आप loss अपना ले सकते हैं ठीक है ठीक है प्एदे तक इस loss को 10-7 साल तक आप carry कर सकते हैं मलब 2020 मुआ तो 2027 तक carry कर सकते हैं 2030 तक कर सकते हैं एक्जामपल दे रहा हूँ तो 10 साल तक तो कर सकते हैं ठीक है अब income tax से exempt कर दिया गया कुछ कुछ लोग को कि उस पर टैक्सी नहीं लगी वोट है कि जो भी ऑथरिटी या बोर्ड या कमिशन यूनियन या स्टेट लौ के अंदर बना है मलब ऑथरिटी कमिशन या फिर बोर्ड बना है जो कि हाउसिंग टाउन और विलेज डिवलप्मेंट करी ठीक है तीन चीज क तो हाउसिंग टाउन और विलेज जो भी सरकारी है या यूनियन या स्टेट सरकार के अंदर कोई भी ऑथरिटी बोर्ड बनी है उस पर टैक्स नहीं लेगा जैसे हाउसिंग बोर्ड है पत्ना में भी जो कि लैंड बनाता है प्लाउड बनाता है कुछ घर भी बनाके देता तो उस पर टैक्स नहीं लेगे गाई ठीक है यह गवर्मेंट ने कर दिया है अब अगनी वीर फंड तो आप लोग को पता यह वाई कितना चल रहा है अगनी वीर पे तो कितने सारे प्रोटेस्ट हुए थे कि अगनी वीर का जो चार साल का उनका था कि बनेंगे और उनको ब मदलब income tax का return form ठीक है IT return form तो common IT return form लाय गया है ठीक है ऐसा government ने proposal अभी लाया नहीं गया है यह rolled out a proposal common ठीक है अभी के case में का कि company का जो income tax का form में वो अलग है individual का अलग है और जो individual business करता है उसका अलग है ठीक है जो individual joint में business करता है अब पापा के साथ या घरवालों के साथ करत तुम सब को बोला जा रहा है कि एक common form लाने का government त्यारी कर रहा है, जिससे क्या होगा कि कोई problem हो customer को मलब हमारे जैसे जो income taxpayers को problem वो जल्दी solve होने के लिए के लिए तो यह proposal है ठीक है, देखिए यह भी हो गया, start-up का मैंने बता दिया आपको और यह यह भी बता दिया कि बोर्ड बोर्ड का भी जो होगी है, वह हो जाएगा, हाँ, जो अभी gift city का tax benefits जो है, gift city, IFC city का भी extend कर दिया गया, यह लेकिन बहुत less important है budget की साब से नहीं है, आपको नहीं आना चाहिए, अब direct taxation मैंने बता दिया, direct taxation वही होती है, जो मैंने आपको explain किया था कि आप अपना आप पे लगेगा और देना भी आपको पड़ेगा, आप इसका liability कहीं और shift नहीं कर सकते, किसी और को नहीं बोल सकते मेंने बड़ा बढ़ा हो, indirect taxation की लगता है, आप पर लेकिन आप shift कर सकते हो कि किसी और को दे सकते हो कि वह आप उससे collect कर लो और फिर आप जमा कर दो, जो मैंने आपको GST, custom CSM, indirect मे बता था, income tax मैंने direct में आपको, already main वाले economics में बताया था, तो direct taxation में हम तो जो custom duty है, custom duty क्या होती है, कि जो या तो हम export करते हैं, import करते हैं, तो उस पर जो duties लगती है, उसको custom duties कहा दाता है, जो गुड इंडिया से बाहर जाए आए तो उस पर जो भी duties लगती है, उसको customs duty कहती है, तो जो custom duty है, उसको घटा दिया गया है, ठीक है, तो जो जितने प duty कम लगेगी तो फाइद है न अगर हम बाहर से भी समान मंगे तो सस्ता में हमें मिलेगा टाक्स नहीं है सस्ता मिलेगा और कुछ समान ऐसा है कि जिसको हम यूज करके और चीज बना सकते हैं ठीक है तो यह हुआ है तो यह कस्टम ड्यूटी हुआ है लेकिन अगर दन टेक्स्टाइल और अगरी कल्चर पर कस्टम ड्यूटी को नहीं घटाया गया ठीक है अब सिग्रेट पर एक ड्यूटी लगती जिसका नाम है NCCD नाशनल क्लामिटिक कंजिडेंट ड्यूटी उसको बढ़ा के सल्व बाएट परो का प्लऩी तुम कांट का लाता है इसका सीपस्य जाए कि फंद में गया तो յह एक फंड की तो इस फंड का नाम है यह इसपे इक फंड में गया उस fund का नाम है ये national calamity duty मतलब कि कभी भी देश में आपदा की आये तो उस आपदा से निपटने के लिए जो पैसा है वो यहां से आता ठीक है उसको इस fund में डाल दिया जाता है क्योंकि ये तो पदार से जो tax आ रहा है उसको इस fund में डाल जाए कि इससे जो भी tax है जो भी आप इससे निपटने के लिए हम यूज कर लेंगे ठीक है आपदा राश्टी आपद्या आकस्मिक्तिक सुल्क मतलब कभी भी आ जाए पता नहीं है ठीक अब देखना है कि किस-किस में government ने tax बढ़ाया ये देख लीजेगा क्योंकि generally budget में हमें से अच्छा चीज देख जाते है क हमेशा अच्छा क्या हुआ है हमारे साथ कि income tax कम हो गई है standard deduction बढ़ा दिया गया है महिलाओ के लिए budget का saving certificate लाया गया है लेकिन हमेशा देख लीजे कभी-कभी ये भी देख लिए कि किस पर बढ़ाया गया कौन-कौन चीजे महंगी होगी कभी-कभी उल्टा भी exam पूछता है तो gold or platinum से जो भी चीज बनाई जाए कि sonor platinum से उस पर बढ़ाया गया है, silver पर भी बढ़ाया गया तो gold, silver, platinum, जो चीज महंगी होती जिससे जो एलनी बनती है platinum सब से महंग होता है तो उन सब पे import duty बढ़ाई गया है ठीक है बाहर से लाइंगे तो बढ़ाया गया है अब GST law में कुछ change किया गया है GST को आपको जैसे मैंने बराया था पहले भी कि विवाद से विश्वास या फिर reduce compliance मतलब कि जो भी compliance करना GST law में जतना भी चीजों को आपको compliance करना कि आपको वो चीजों follow करना तो इसको कम किया गया तो GST में भी मैंने जैसे decriminalization का meaning बताया गया था कि अभी भी fine wine government ले सकते लेकिन अब अपराध की रूप में उसको नहीं माना जाएगा तो GST में कुछ-कुछ offense को decriminalize कर दिया गया कि और easy हो जाए लोगों को कि आप जो भी उद्योग है या जो भी business करते हैं लोग या जो भी business firm है उसको GST को उनको GST का जो भी conditions है मानने में और उनको समझ के अपने business करने में और easy हो जाए क्योंकि business जितना जादा अच्छा होगा अतना जादा economic growth होता इसलिए business की laws को हम कम करना चाहते हैं असान बनाना चाहते हैं तो जैसे obstruction of prevention any or preventing any officer in discharge को भी GST का officer कि आपने ये अपराद कर दिया आपको जेल कर दें तो उसको decriminalize कर दिया गया ठीक है delegate tempering of material कोई भी लोग अगर जबरदस्तिस को छुपा रहे हैं कोई भी evidence को ठीक है उसको भी decriminalize किया गया है और कोई भी information अगर GST ने मांगा और वो नहीं दे पाए किसी भी लोग ने कोई बिजनेस में तो उसको भी decriminalize कियागा अपराद नहीं माना जाएगा अब है कि जो जो भी है कि GST के तहत अभियोगन शुरू करने के लिए मतलब अभियोजन, prosecution कोई भी अभियोजन कि आपको prosecute किया जाएगा आपको आपके against case जो भी दिया जाएगा पहले एक करोड होसी हुआ अब उसको बढहाद भी हैा कि एक करोडनी दो करोड अब करोडन करोग तो आप का start नहीं किया जाएगा prosecution अभियोजन नहीं start किया जाएगा और GST एकको कर दिया है कि आप filing return कर सकते हो कि तीन साल तक ही due date अभी है तो उसके तीन साल के अंदर ही कर सकते हो उससे जारा नहीं कर सकते हो यह रिस्टिक किया गया है ठीक है यह याद रखिएगा चलिए इंडारेक्ट प्रपोजन देखिए जो मैंने आपको बता ही दिया था कि क्या-क्या है तो देखिए ग्रीन मोर्बिलिटी में भी कम किया गया है ठीक ग्रीन मॉर्बिलिटी मतलब कीजिए बाइव गैसिक बाइव गैसिक आपको पता ना CNG compressed natural gas या और भी कोई बायो गयास जो भी चलती है वो गाणिया वाणिया उसमें जो भी exercise duty लगता था उसको कम किया गया है जो भी उतपादन पर लगता था exercise duty उसको कम किया गया है ठीक है custom duty certain parts of mobile phone यह पता कि mobile phone जैसे उसके अंदर चिप लगती है उसके अंदर silicon की चिप लगीगा उसके अंदर बैटरी बाहर से मंगा जाए उस पे अब custom की duty कम लगीगी tax government कम लगाईगी ठीक है duty का generally मुझे लगता नहीं है कि यह आएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा एक उस पे नहीं पूछती है और ब्रॉट पर पूछती है एक्जाम BPSC भी ठीक है तो यह है अब देखिए जैसे petrochemicals पर basic custom duties को कम किया गया है exempt किया गया chemicals and petrochemicals पर ठीक है तो यह चली अब आगे देखते हैं हाँ यह important है यह देख यह ही मैं बता रहा था कि वह सब इतनी duties की budget तो बहुत बढ़ा होता है उस पर हर के कितनी duty होते ही वह होता है वह इतना details में कोई नहीं पूछता कि TV का panel का आप बता दो बहुत मुश्क को मिला है मतलब हम अपनी security पे army पे forces पे सबसेरा खर्चे 5.94 lakh करोड़ लगबग लगबग 6 lakh करोड़ के बढ़ावर ठीक है और उसके बाद हमारा हुआ है ministry of road transport जो road बनाती ही जो नितिन गटगडी जी के अंदर है 2.7 और 2.41 है railways के लिए ठीक है यह याद रखिए को सबसे बजट railway को मिला है ठीक है अब देखिए इसमें रूरल development का याद रखिएगा यह important है 1.6 ठीक है agriculture का भी याद रखिएगा 1.25 यह पूछता-पूछता है यह सब sectors है जिसपे हमेशा BPSC पूछती है क्योंकि यह सब बहुत important sector आ जाती है तो यह आपके लिए मैंने लग दिया ह हाँ अब है कि रूपी कहा से आता है कहा जाता है कितना रूपी आता है कितना है तो मैंने बताते कि government receipt करती है जो उसका income है तो आप देख रहे हैं सबसे ज़्यादा छेत्र किसका है इसका borrowing मालब government को सबसे ज़्यादा उधार लेना परता है जितना भी government का आयकम है तो government को expenditure करनी है तो 34% मालब 100 अगर 100 government को 100 रुपया लाना है उसमें सब्सक्राइब को उधार लेना पड़ता है और दो चीज सेम है income tax और corporate tax मालब income tax और corporate पे जो business पे टाक्स थी वह सेम है एक size duty कम है और 17% GST है ठीक है तो टैक्सों में सबसे ज़्यादा हो गया GST 17% GST and other taxes उसके बाद borrowing सबसे ज़्यादा है तो बस आप यह याद रखिए कि अगर सबसे ज़्यादा पूछा जाए कि सबसे ज़्यादा क्या है तो वह borrowing है टैक्स में कौन है जो GST है उसके बाद income और corporation tax अती है ठीक है अब रूपिया जाता कहा कहा है तो जैसे ही आपने बताए कि उधार सबसे ज़्यादा है तो अधार पर ब्याज देना परता है इंट्रेस्ट तो आप देखिए यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो है वह हमारा interest payment जा रहा है मतलब हम सबसे ज़्यादा पै उसके बाद pensions पर जा रहा है 4% जादा नहीं है ठीक है और schemes पर 9% 8% defense पर जो मैंने बताया था और center का 17% है center sector scheme मतलब जो center scheme चलाती है जो के इंदर सलकार scheme चलाती है ठीक है management देख लीजिए defense देख लीजिए यह और यह देख लीजिए आवाँ उसके बाद आपको याद करना तो कर लीजिए कि सितना याद करना मुश्किल होता है इसलिए मैंने आपको यह diagram के form में बताया कि आप जल्दी से जल्दी देखे और exam को समय जैसी आप PPT device करते जाएंग 45 लाग करोर का budget 45 लाग करोर का budget 45 लाग करोर का budget क्या है 45 लाग करोर का budget आखिरी यह तो यह वही budget कि what 4200 क्रोर government खरच करेंगी परसंस इंक्रीज हुआ है यह सारे जो चीज में बता रहा हूँ ना यह गव्मेंट की PIB वेबसाइट से हैं PIB वेबसाइट से हैं क्योंकि PIB वेबसाइट की ज़्यादा तर सरकारी वेबसाइट की जो भी होते ना उससे ज़्यादा तर question आते हैं और effective capital expenditure पहली बता दिया था, सारे 4%, ये जो था, ये 3% के आसपास था, 3.3, देख लीजिएगा, slide में पहली ही है, physical deficit मैंने पहले भी आपको लिखाया है, कि physical deficit का target किया गया है कि 5.9 हो, और लेकिन जब कि act के according 3% होता है, far beyond का act के according 3% होता है, इस budget में बोला गया है, कि हम 23 में 5.9 तक इसको घटाने का कोशिश करेंगे, और 5.9 तक लाएंगे, ठीक है, तो ये आपका यहाँ पे Indian budget लगभग लगभग पूड़ा हो गया, और इसमें मैंने आपको सारे points अचार से सब्सक्राइब, थोड़ा fact-based हो गया, मैं भी मानता हूँ, लेकिन क्या करेंगे, budget factory-based होता है, तिसमें मैंने जितने schemes बताएं, वो एकदम याद रखिएगा, जिसके भी schemes के नाम है, क्योंकि वो पूछता है, जो भी मैंने आपको figures बताएं, कि किस schemes के कितने figures, से जो important है, वो याद रखिएगा, 3-4 ministry का, जो कितने पैसे गए हैं, वो याद रखिएगा, और इसके अलावा, मुझे नहीं लगता है, कि बहुत ज़्यादा tax का duties, TV panels का जो tax का duties लगावा है, या कि किसी और का tax का duties, वो बहुत नहीं है, एक बाड़ी बस देख लीजेगा PPT में, तो हो जाएगा, ठीक है, तो ये आपका India budget हो गया, I hope आप लोग कोई इसमें कोई clarity नहीं, कोई दिक्रत नहीं हो, सारी clarity आ गई हो, कोई भी दिक्रत होगा, तो आप comment section में बता सकते हैं, हम लोग उसका पूरा answer करेंगे, तो चलिए जैसे कि आप लोग ने देखा ही, और अभी हम लोग ने complete करी लिया India budget, और आप लोग को बड़ा अच्छा लगा कि आप लोग इतना दिर काफी दिर बने रहें, तो चलिए अब हम लोग इसी के आगे बज़े, जैसे हमने इंडिया budget की बात की, वैसी BPS exam में बिहार budget की भी questions जरूर आते हैं, यह आप लोग ने भी देखा ही, यह प्रिवियस यह से भी देख लीजेगा, तो इंडिया budget के साथ साथ बिहार budget की भी हमें, जो भी highlights है, यानि मुख्य पहलू हैं, वो हमें पढ़ने होंगे, तो चलिए अब हम बढ़ते हैं, अपने तरफ बिहार budget की ओर, तो बिहार budget भी सेम है, बज़ेट जैसे मैंने बताया था, एक साल आगे के लिए आता, 23 और 24 के लिए आया है, तो इस साल का बिहार budget का जो presentation है, वो किस ने किया था? तो बिहार budget का presentation बिहार के finance minister ने किया होगा, जो विजय कुमार चौधरी, उन्होंने 28 फड़वडी को 2023 को बिहार budget को present किया था, ठीक है, तो इस बिहार budget के बाद में बताया गया, बिहार budget में कि उन्होंने कहा, कि जो हमारा gross state domestic product, जैसे जब GDP हम national level मापते हैं, वैसे ही state level पे हम GDP मापते हैं, जिसको gross state domestic product है, वो जो current prices, current prices मैंने बताया था, जो कि base year के price, current prices मतलब nominal prices, जो कि इसमें inflation included होगी, जो कि मैंने economics में आपको बता चुका है, बता चुका हूँ, वो है 8.5 lakh crore, जिसका growth है 8.9% over 2023, 22 और 2023, मतलब कि हमारा जो GDP का growth है, ठीक है, जो GDP का growth rate है, वो 8.9% है, तो ये याद रखिएगा, कि growth 8.9% है, और ये याद रखने का तरीका बहुत असान है, growth भी 8.9% है, और GDP का value भी 8.59 है, तो देख रहें, ये value कितनी सेम है, लाग करोड, तो ये याद करना असान होगा आपको, क्योंकि value सेम है, अब बोला जाएगा कि, जैसे 45 लाग करोड का budget हमने देखा था, कि केंद्र का था, तो हमारा budget कितना है, तो बिहार का जो हमारा budget है, वो है total outlay, मतलब जो expenditure हम करेंगे, वो है 2,61,000 करोड, यहाँ पर देखिए 2,61,000 करोड है, और ये 24,000 करोड का इसमें वृद्धी हुई है, मतलब 10% का वृद्धी हुआ है, ठीक है, तो दो चीज़ याद रखना है, कि वृद्धी कितनी कुई है, तो 24,000 करोड का हमारे में वृद्धी हुई है, 24,000 करोड का increase है, तो ये याद रखना, और 2,61,000 करोड का अभी का हमारा budget है, 2023-2024 का, ठीक है, जब budget में हम खर्च करेंगे, तो receipt की भी बात करेंगे, कि भाई बिहार सरकार की आयर देखे कितनी है, तो बिहार की जो receipt है, जो receipt जितने पैसे सरकार को मिलेंगे, वो estimate किया गया है, 2,12,000 करोड, बाकी government borrowing ले लिएग, इसलिए excluding लिखा गया है, borrowing को छोड़के, उधार को छोड़के, ठीक है, तो 2,12,000 है, बाकी government borrowing से करेगी, ठीक है, अब जो physical deficit है, जो मैंने बताया था कि, खर्चे जादा है, और सरकार की आए कम है, जो आपने यहाँ देखा भी, वो physical deficit, फिर से estimate किया गया है, कि GDP का 2.98% रहेगा, जो कि, हमारा, ओलेडी जो हमारा, FRBM Central Government का Act है, कि 3% होना चाहिए, जो मैंने बताया था, physical deficit budget management act, 3% बोलती ही, तो बिहार का उलेडी 2.98 है, मतलब हमने अचीफ कर लिया है, बिहार ने इस चीज को अचीफ कर लिया है, ये केंदर सरकार भी नहीं अचीफ कर पाई थी, लेकिन बिहार सरकार ने अचीफ कर लिया है, तो ये याद रखिएगा आप लोग, अब आएए debt and other liability, जो भी debt and other liability, जो सरकार रिन लेती है, लोन लेती है, ठीक है, वो 3,44,000,00 करोर का हमारे उपर, करजा या उधार जो भी रखिए, रिन है, ठीक है, जो GDP का 37.8% है, तो दोन फिगर्स याद करनी होगी, देखिए, मैं मानता हूँ, बिहार बजट में ज़्यादा facts है, और यहां समझाने को भी बहुत कम कुछ है, लेकिन ये fact आप लोग को याद करना ही होगा, इसलिए मैंने आपके लिए PPT लाई हैं, और important topics को एकदम point-wise form में रख दिया है, कि आप यहां एक बार सुन ले, तो आजी चीजे सुनने से ही भी आप होता न, कई बारी मैं जब आपको बोलता हूँ, तो आजी चीजे सुनने से भी याद देगी, कि अच्छा सर ने ये figure बोला था, तो exam time में न, कुछ-कुछ figure आपको सुनने से भी याद होगी, उसके एक बार PPT याप पढ़ लीजिएगा, तो आपको एकदम clear हो जाएगा, ठीक है, तो 37.8% है, डेट का GDP का percentage, और उसका value है 3,24, 1762 करो, अब revenue surplus बोला था है, revenue surplus उसको बोलते है, यह मनलाब revenue receipt और revenue borrowings, मनलाब जो receipt है, revenue receipts, receipts जादा है borrowing से, तभी surplus है, expenditure से, ठीक है, receipt जो है, वो जादा है expenditure से, तभी होगा, revenue surplus इसका यह मतलब होता है, कि जो receipt है, वो आपका expenditure से जादा होगा, ठीक है, इसी को revenue surplus करते हैं, अब revenue surplus है, 4479 करोड का जो की GDP का लगबग 0.5% है तो यह figures थोड़ी सी देख के चलनी पड़ी है अब बहुत अच्छा आ गया अब आपको चीजे जल्दी याद होगी क्योंकि यह जो स्कीम से बिहार की वो आप हमेशा सुनते हैं जो चीफ मिनिस्टर से या डिपटी चीफ मिनिस्टर से वह सुनते हैं इसकी कि बिहार में 10 लग नौकरिया दिये जाएंगे तो बिहार के बजट मेही बोला गया कि 2025 तक 10 लाक युवाओं को नौकरिया दी जाएंगी ठीक है और यह कहां-कहां से दी जाएंगी यह दी जाएंगी BPSC में इससे भरती की जाएंगी बिहार टेक्निक बिभागों से 10 लाख नौकडिया युगाओं को दी जाएंगी इसके साथ साथ नौकरी के साथ साथ से इंप्लॉइम्मेंट मतलब बिजनेस करना का भी उनको दिया जाएगा जिससे उनके अंदर आतनिरबर और आतनिरबरता और आतमिश्वास जगाया जाएगा उनके अंदर राजगीर में एक स्पोर्च उनिवर्स्टी की स्थापना करेगी बिहार सरकार तो स्पोर्च उनिवर्स्टी विल बी स्टैबलीज इन राजगीर और आपको पताएगे कि जो हमारे हां बच्चे जो मैक्टिक पास करते हैं बीहार स्कूल एजूकेशन बोर्ट से जो बिहार बोर्ट से पास करते हैं और फर्स डिवीजिन लाते तो उनके लिए उनको इनको प्राफदाने की बिहार सरकार उनको रिवार्ट देती है तो उसके लिए बढ़ 94.5 करोड रुपया बजेट में अलाउ किया जो students है 10th के, ठीक है, students 10th के हैं जो, लिखी दिया मैंने यहां, और बिहार बजेट में जो bypass का construction करना है, bypass तो आप लोग जानते highway का, जो bypass construct हो जाता है, जो भी highway हम लोग construct करते है, state government पर जो भी, और भी bypass जहां भी construct होना है, urban area मतलब की शहरी जगों में, energy sector तो पता ही है, जो भ energy power, जो energy sector देती है, उसके, मतलब उर्जा का जो भी sector, उसमें लगबग लगबग, bypass और energy sector मिला कर, bypass और energy sector मिला कर, 3,323 करोर का है, 3,323 करोर, तो यह facts सब थोड़ा सा, आप देख लीजेगा एक बार, ठीक है, चलिए, आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हैं, तो इसम environment की बात होती है, तो इसको environment को हमेशा promote किया रहता है, बियार सरकार भी करती है promote, center करती है, और हर राजी करती, तो environment को promote करने के लिए ही, यह environment को promote करने के लिए ही, बियार सरकार के budget में बोला गया है, कि जो solar energy को promote करना है, ठीक है, उसके साथ साथ एक और चीज को promote करना है, कि जो भी water harvesting का लगता है जो पता है कि water harvesting क्या होती जो भी छत पर आप लगा ले जिसके अंदर water का मतलब आप समझ लीजिए जो वो होता है क्या करते जो बारिश में पानी होता है उसको एकटा करके आप फिर से use करते उस चीज को ठीक है तो जो भी water harvesting की भी system हम लोग अपने घर पर लगाएंगे जो भी लोग लगाएंगे तो उस पर holding tax होती प्रॉपर्टी टैक्स टैक्स होती है कि यह tax होती है जो सरकार लेती है उस पर 5% का exemption मिलेगा आपको 5% कम लगेगा आपको ठीक है अब देखिए बिहार सरकार भी innovation को support कर रहे है तो start-up बिहार में भी बहुत सा करेगी मतलब कि जो नई नई चीजों को बोलेगी कि नई नई चीजों को promote कीजिए नई नई technology को बढ़ावा देगी ठीक है और girls college को भी बहुत के लिए budget में प्राद्धान किया गया कि girls के लिए college लाएंगे इसे women empowerment होगा education मिलेगा ठीक है तो यह सब चीज़ याद रख लि क्योंकि girls का जब education में drop होने लगा था कि जब girls schools में कम drop out होने लगी थी, schools में कम भड़ती होने लगी थी, कम school जाने लगी थी तब girls का cycle scheme होता है कि इनको cycle दिया गया था कि वो cycle से अपना school या college जाना जाना कर सके तो उस cycle अभी तक चल ली इस साल के लिए उसका 50 crore दिया गय और 400 crore और रखा गया है कि girls, child जो भी बाली का है उनको appointment उनका एक appointment हो, चाहे वो appointment उत्थान हो, उनका उत्थान किसी भी sense में, education हो, health हो, nutrition हो, या आर्थिक रूप से हो, तो देखिए girls के लिए बयार बजट में कभी भी बात किया जागा, तो देखिएगा women department का हर जगा बात लेकिन बिहार में काफी जड़ा फूकस किया गया, girls को colleges भी बनाए जाएंगे, 50 crore उनके साइकीर वाले के लिए भी है, 100 crore dresses के लिए और 400 crore अपलिप्मेंट के लिए भी है, तो ये थोड़ा आपको याद रहेगा, अब देखिए, देखिए, आगया ना, क्या था, डेपुटी चीफ मिनिस्टर ने बिहार के बोला था ना, बिहार का महाबर्य दस लग युवाफ को रोजगार, आप लोगे लिए सब के लिए अच्छा ही बात है, क्योंकि रोजगार तो सबसे में चीज यही है कि युवाव को रोजगार मिले, जब तक युवावी को रहाने में participation कम रही है उनकी, तो यही है, यह अब हमारे वित्र मंतरी हैं तीसरे वाले, चलिए, अब देखिए, education sector में, तो जो education, अब हम क्या करते हैं, बिहार बजट को, मैं आपको clear कर दो, तो कि हम हर sector वाइस देखते चल जाएंगे, कि इस sector में कितना बिहार बजट ने दिया है, इससे क्या होगा कि जैसे मैंने आपको central budget में भी बताया था कि कि सेक्टर में कितना खर्च हुआ, उससे आपको पता चल जाएगा, तो बिहार बजट में जो education sector पे खर्च हुआ है, वो 40,000 करोड है, यह सबसर का highest है, सबसरा है, इस ही में खर्च हुआ है, 40,000 जो भी girls, ठीक है, girls in government, school and college, government, school, ठीक है, government, school and college में पढ़ती है, उनको कुछ-कुछ सरकार पैसा देती है, उनके nutrition के लिए, ठीक है, तो उनके nutrition के लिए क्या है, कि अलग-अलग पैसा देती है, जो छोटी बचिया है, 1 और 2 class के लिए उनको तो 600 ही देते है, 3 से 5 के लिए 700 दे दिया, ठीक है, 6 से 9 के लिए, 6 से 8 के लिए 1000 होती है, और लगववववववववववववववववववववववववववव चुक्रण के लिए 100 करों रुप्या इस साल डाला गया है, कि जो बचियां kring school में रती है, government school और government college मेरी, एक मैं आपको बहुत अच्छा बता त converting vosraar के कोई-श्कीम सखर हैं, अगर उसी scheme के बारे मैं आपको ज़्यादा knowledge नहीं तो उसी scheme को Google पर search करके आप अपक लिज़ Hai तो Google पर सर्च क्लिये और last में Bihar जो दीजे, तो Bihar Government की खुद की सबसे पहली साइट आ जाती है, तो Bihar Government की वो साइट है, मैं आपको बता गता हूं शी वीडियो में, क्योंकि Bihar Government की वेब साइट है, और वो साइट बढ़े अच्छा से एक पेज में बड़े अच्छे से स्कीम को समझा देती है, आपका बहुत कम टाइम लगेगा, 5-6 मिनिट में आप पूरी स्कीम को समझ सकते हैं, और मुझे लगता है कि कुछ स्कीम को ये आपकी प्री में भी और मेंस में भी काफी ज्यादा सहायता देगी, काफी हल्प में लिगी आपको तो आप देख सकते हैं यहां से नहीं, ठीक, चली, Education Department होगे, अब आजाता है स्वास्त मिभाव, देखते हैं स्वास्त के लिए विहार ने क्या किया है, तो स्वास्त में इस बार बोलागे है कि हम 16,966 करोर खर्च करेंगे, ठीक है, 966 करोर, और इसके साथ साथ बोलागे, क सदर अस्पताल, जो पता आपको सदर अस्पताल होते हैं, उसको मॉडल ऑस्पिटल में चेंज किया जाएगा, मतलब उसको इतना अच्छा बनाया जागा, कि वो एक मॉडल बने, कि ऐसा अस्पताल होना चाहिए, इसमें सारे अच्छी सुविधाय डाला जाएगा, कि उसक किया है क्यूंकि हमारी जादातर जंजाती जो है बिहार में भी शहर से जादा लोग गाऊं में रहते तो रूलर देवलप्मेंट के लिए सब्से जार इंपोर्टेंट ही कि वहां डेवलप्मेंट बने सरके या रोड या जो भी उनके पास आएं तो उसके क्या है समाजी कल्यान के लिए जो खर्च करेगी social security and welfare तो उसके लिए है 70, 7396 करोड रुपी लाया गया है और इसमें दो चीज का एक scheme याद है कि जो आप से जो आप खुद आप इसके कई सारी गल्स जो candidates से वो इनका फाइदा खुद उठाती उठाया भी होगा या उठा भी सकती है इस बार हमारे साथ अगर आप पहला बार VPSC clear कर ले तो जो सिविल सेवा प्रोस्थाहन राशी है मलब जो भी female लड़किया जो मुख मंति नारी शक्ति योजना है मुख मंति नारी शक्ति नारी को शक्ति देने के लिए जो भी योजना है तो उसमें क्या है कि जो भी female candidate है जो भी female candidate देखिया है लिखावा भी है मैं कि उनको मेंज और इंटर्व्यू में सहयता मिले यह नहीं कि आप पूरा क्लियर कर लिजेगा तो जब आपने पूरा क्लियर कर लिजेगा तो आपको क्या सहयता की ज़ए तो आप खुद शशक्त हो गए आप तो SDM आपको दूसरों की सहयता करना चाहिए या आप UPSC से का उमीद है कि हमारे साथ जो भी female candidates है वह इस बार अच्छे मात्रा में अच्छे नंबर से clear करेंगी BPSC तो उनको जो BPSC कर तो उनको 50,000 मिलेगी यह है तो इसके लिए 60 क्रोड का इस बजट में प्राबधान कर दिया गया है ठीक है चलिए अब है कि मुख्यमांत्री महिला उदमी योजना जो भी women entrepreneurs है मतलब जो भी women business खोलना चाती है ठीक है उनको क्या करती है बिहार सरकार बोलती है कि ठीक है खोलिए 10,00,000 तक का finance करती है मतलब 10,00,000 तक का finance का assistance देती है अब 10,00,000 तक में क्या देती है कि 5,00,000 ग्रांट देती है उनको मतलब कि चुकाना नहीं और लोन का मैंने आपको बता दिया और पांच लाग का लोन दे रहती है कम इंट्रेस्ट पर ठीक है यह मुख्यमंत्री यह मुख्यमंत्री महिला उद्यमी योजना की वुमेन जो बिजनस करना चाहिए उसको बरहावा देने के लिए क्योंकि देखिए वुमेन आपको भी पता कि जैसे कोई भी बिजनस अगर पता है कि जरूरी ने कि हर जगह के पर मेल्स कही पहले से अगर मेल्स बिजनस करते तो तो women नहीं कर सकते और women's का business में बहुत ज़्यादा importance देने से ये भी है कि उनका खुद का तो empowerment होगा ही होगा प्लस वो बहुत ज़्यादा job जिंडिट करेंगी दूसरे और लोगों के लिए तो उसके लिए government ने महिला उध्यमी योजना है मुख्यमंत्री महिला उध्यमी योजना ठीक है इसको launch किया गया है जिसके तहट 2500 करोर रुपिया बजट में डाल दिया गया है चलिए तो social वाला हो गया social security अब आते nutrition पे portion पे कितना खर्च करेगी जैसे महिलाओं की portion बालिकाओं की portion या in general जो हमारा और भी पूरा population का portion जैसे मैंने बताता है मिलेट से portion मिलता है तो nutrition पे हमारा वन नाइन एट सेवन करोड़ खर्च होगा इस साल ठीक है चलिए देखिए रुपिया कहां से आएगा और रुपिया कहां जाता है ठीक है अब देखिए यह रुपिया कहां से जाता है और रुपिया कहां से आता है तो आता कहां से सरकार को मिलती कहां सो तो देखिए सबसे ज केंदर करो में राजय का अंस मतलब Central Tax में जो भी Central Tax collect करती है वो राजय को क्या करती है? Central GST करती है, यह GST ले लेती है Central Tax और भी बहुत रहकर tax करती है वो उसके लिए राजय को बाठती है तो जो राजय को बाठती है उसमें से 39.2% हमारा महा से आता है ठीक है? उसके बाद आप देख लिए 20% केंदर जो हमें grant देती है, अनुदान मतलब grant, grant का मैंने आपको भी बता दिया था जो भी support के लिए अनुदान देती है वो और फिर यह जो state tax का, जो state का खुद का revenue है, जो बिहारी state का खुद का revenue आ रहा है, tax से या जहां से भी, जो भी revenue आ रहा है, वो है कि आपका यह पैसा आतो गया, अब खर्च कहा करेगी बिहार सरकार, तो सबसे जादा समाजिक सेवा उपर, ठीक है, social services पर सबसे जादा खर्च करेगी, उसके बाद आर्थिक सेवा उपर, economic services पर खर्च करेगी, ठीक है, उसके बाद समानने सेवा पर लगवग- खर्च करेगी, ठीक है, अब देखिए यह आपको कहा साएगा, कहा चलेगा, कुछ important facts और जो बचते हैं, वो मैं आपको बता देता हूं, कि देखिए, बिहार budget में एक हमने target set किया है, हमने बोला है कि बिहार budget का GDP अबहरा हम कितना वाला था, increase हुआ चो मैंने पहली बताया वो था 8.9%, ठीक है, अब इस बार हमने बोला है कि हम इस बार GDP का target set करते है कि growth rate हमारा 15.2 हमने लगबग, लगबग लगबग दुगना ने set किया, 8.9 का दुगना लगबग 18 होता तो उससे थोड़ा कम, 7.5 times हमने set किया लगबग लगबग, और बोला गया कि जो metal load है, मतलब की जो पक्की सरके बनाने की है, वो हम इस बिहार में target रखा है हमने की 7408 km की पक्की सरक बनाएंगे, और Chief Minister का जो entrepreneur scheme है, जो भी उधमई योजना, महिला उधमई योजना, या और भी उधमई योजना, खुद की भी चलती, उसके लिए भी 800 क्रोर रखा गया है, और organic farming मैंने आपको वहाँ भी बताया था कि जो natural farming होती है, जिसमें fertilizer का use कम होता है, या नहीं के बराबर होता, chemical fertilizer का नहीं use होता है, chemical fertilizer हम वहाँ use बहुत नहीं ही करते है, और हम natural fertilizer, natural seeds, हर कुछ प्राकृतिक करते हैं, तो वो प्राकृतिक चीजों के लिए 92,000, 92,000 करोड एकर में organic farming और अच्छा आप लोगों के लिए health के लिए और अच्छा बिहार में आप लोगों के लिए फल और सब्जी और अच्छा हैंगी जिसमें कोई खाद्रपदार बाहर के factory के नहीं मिले होंगे, ठीक है, तो बिहार के धर्ति पर और अब आप लोगों को सुध फल सब्जिया मि अच्छा आप लामीन उसी के similar similar बिहार सरकार ने भी एक scheme लांच की लिए है जो है लोहिया, लोहिया सवक्ष्था अभियान, ठीक है, अब लोहिया सवक्ष्था अभियान के और सवक्ष्था भारत मिशन, दोनों के मिलतने से क्या होगा, कि रूलर एरिया में जो विलेज है जो रूलर एरिया है, ठीक है, रूलर, रूलर एरिया में open defection free बनाया जाएगा, ODF, मतलब खुले में सौच को किसी को नहीं जाना होगा, सब के लिए toilet बनाया जाएगा, इसे ही बोलते ODF, तो यहाँ देखिए रहे हैं कि aim to provide 3.5 लाग, मतलब 3.65, मतलब 3 लाग पैसे है, toilet बनाया जाएगा, नया family को दिया जाएगा, लोहिया अभियान के थुरू, और सारा विलेज को बनाया जाएगा, ODF प्लस, मतलब ODF मलब खुले में सौच नहीं जाना है, और प्लस का मतलब यह होता है, कि जो सौच के बाद waste material बचा, उसको भी ऐसा नहीं कि उसको हम कहीं नदी में, जील में गिरा दे, ऐसा नहीं, उससे गंदगी नहीं फिलानी है, तो जो भी toilet बनेगा, उसमें प्रॉपर पानी का इंति होता है, उसके बाद उसको treat करके उसको पानी को कहीं निकाला जाता है, तो ऐसा करके ODF प्लस सारे village को बनाया जाएगा लोही अभियान के थुरू, और दो एक आखरी है, fact कि खादी mall, जो खादी के कपड़ा के लिए mall बहन जाएगा, जहापे मतलब आप जाके दुकान में खादी का mall बना जाएगा दो डिस्टिक्ट में, जो कि मुझपरपुर है और पुर्णिया है, तो इस हिसाब से आपने देख लिया कि बिहार बजट भी काफी अच्छा है, युवाओ को काफी नौकरी देने का, वुमेंस के लिए काफी किया गया है, एजुकेशन में बहु मैं मानता हूँ, आप इसको एक बार हम मैंने पढ़ाया, वो सुलने, तो आधी चीजे ऐसी ही आपको याद हो जाएगी, उसके बाद आधी चीजे का PPT देख लेना, और कुछ MCQs तो हम आपको सॉल्व कराने के लिए ही, तो आपकी पूरी बिहार और इंडिया बजट की सा ही है, फिर हम आपको नए टॉपिक के साथ एक नए सुक्यास साथ स्टार्ट करते हैं, ठीक, तो जैसे कि अभी बिहार बजट का आप लोग को सारे लोगों को मैंने अच्छा से एक स्प्लेन कर दिया और ऐसे हम लोग बढ़ते हैं, तो बजट के साथ साथ एक और चीज की बात होती है, जो डॉक्यमेंट एक सरवे से हम लोग देखते हैं क्या होता है तो देखिए यह जो एकनॉमिक सरवे इस बार 22 और 23 का देखिए तो एकनॉमिक सरवे जो होती है वो हमेशा 22 और 23 की होती है मतलब कि यह कहा गया है कि एकनॉमिक सरवे में जैसे मैंने बजट क्या बज़ाता है एक साल आगे का आता है 23 से 24 का है लेकि economic survey 22 से 23 कियाएगी क्योंकि जो साल बीता है जिसे 22 से 23 हमारा बीत कभी हम आ गए है उस पे हमारे economy में क्या-क्या growth हुए है क्या-क्या economics में क्या policies लाए है government ने कितना हमने हर sector में growth किया हर छेत का क्या है तुम सारे चीज को analyze करते है दो पिछले हम पिछले साल के सारे economic growth के सारे indicators को और ये predict भी करता है कि आगे हमारा medium term या long term economic growth क्या होगा तो चलिए हम बढ़ते है अपना इसकी introduction से economic survey तो economic survey जो है वो मैंने जैसे कि आपको बताया था कि comprehensive analysis of India's growth trajectory मतलब ये संपून analysis आपको देता है कि इंडिया का जो economic growth है वो आगे कैसा होगा ये मैंने आपको भी बताया ही है हाँ एक important point fact यहाँ note करने के लिए ये पार्लेमें में पेस होता है तो budget के एक दीन पहले इसको पेस किया जाता है a day before the union budget तो ये याद रखिएगा आम तोर पे एक दिन पहले ठीक है one day before one day before इसको present किया जाता है किसके budget के one day before इसको present किया जाता है ठीक है चलिए और इसको भी बनाने का जिम्मा उसी को दिया उन्हीं department को है जो की department of affairs लेकिन इसका economic division को दिया गया है ठीक है जो लेकिन ये जो बनती है ये किसके देखरेक में बनती वो जो chief economic advisor हमारे जो पूरी हमारी अर्शास की जितनी भी विवस्था को देखते हैं और बताते हैं जो सरकार को advise करते कि हमारी economy में क्या-क्या नीतियां हमें अपनानी चाहिए उनके देखरे में जो chief economic advisor है उनके देखरेक में इसे मनाया जाता है तो जो पहला economic survey हमारा आया था वो हमारा 1950 से 1950 का पहला economic survey आया था जब हमने constitution को 1950 में adopt किया था उसके बाद हमारा सबसे पहला economic survey 1950 से 54 वाला हमारा economic survey आया था तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं हाँ, अब economic survey को देखिए इसमें भी मैंने आपको जैसे बज़ा था कि budget में भी fact थी, economic survey में भी fact होंगे तो ये fact तो आपको कुछ याद कर नहीं होंगे क्योंकि prelims में fact पूछता ही है और मेंस में भी अगर आपको लिखना है BPSC में तो ये आपको कुछ ऐसा data दे सकता है जिसको आप quote करेंगे तो आपका answer बहुत ही सुन्दर और बहुत लाजवाब एकदम examiner को ऐसा लगता है कि आपने काफी मेहनत करके पढ़ी और हर पहलू को इसको हम chapter वाइस करेंगे क्योंकि government भी जो economic survey निकालती है वो अलग-अलग chapters निकालती है तो इस chapter के जो important points है वो मैं आपके सामने लाया हूँ जो exam related हमारा है क्योंकि economic survey तो बहुत बड़ा होता है पूरा पढ़कने का कोई फाइदा नी exam में तो दो-तीन question या hardly एक-दो question आते है और means में इसका थोड़ा जादा है कि आप answer writing में use कर सकते है तो चलिए पहला chapter से start करते है कि economy survey का पहला chapter क्या करता है economy survey का पहला chapter बोलता है state of the economy recovery complete मतलब जो हमारा state of the economy जो करोना काल में जब COVID आया था तो हमारा economy क्या हुआ था हमारा economy को negative चला गया था क्योंकि हमारा economy में कोई growth नहीं हुई थी आप देखे थे हर कुछ बंद हो गए थे तो ये वही पहला chapter बात कर रहा है कि हमारा economy जो है वो recovery complete हो चुका है अब कैसे कैसे हुआ है ये देखते है जो भी economic growth का तो इसमें बताया गया है ये कुछ-कुछ fact होंगे जो GDP की figures बता दूँगा आप याद रखेगा इसने economic survey में project किया है कि हमारा जो 23-24 वाला साल है जो physical year 24 जिसको बोलते है मतलब जो 23-24 वाला हमारा साल है उसमें हमारा GDP 6-6.8% रहेगा ठीक है ये बताया गया है तो आपको बस इतना याद रखना है कि जो economic survey में बताया गया है वो यही बताया गया है कि जो हमारा GDP है आने वाले साल के लिए 24 के लिए वो 6-6.8 के बीच में कहीं न कहीं रहेगा ये forecast किया गया है ठीक है दूसरा बोला गया कि आपको पता था कि न्यूस में भी बहुत आथा कि हमारा इंडिया जो है वो 5th largest economy हो गया पूरे विश्व में काफी न्यूस में आया था और काफी जगा कोट भी किया गया था हमारे प्रधार मंत्री के भी जवारा और काफी न्यूस में भी ये चर्चा में था तो ये सही है इसने भी यही सेम बाती बताई है कि 5th largest हुआ है एक्सचेंज रेट की हिसाब से और PPP model की हिसाब से 3rd हुआ है तो इसका आपको मैं basic दे रहता हूँ कि एक्सचेंज रेट और PPP model क्या होता है तो देखिए एक्सचेंज रेट तो simple होता है एक्सचेंज रेट की मतलब कि अगर एक डॉलर 80 रुप्या के बराबर है ठीक है ये एक्सचेंज रेट होता है डॉलर की हिसाब से रुप्या का क्या वैल्यू है यह रुपिया का डॉलर का दोनों के बीच में एक्सचेंज करने का क्या वैलियू यह तो आप सब लोग जानती है तो जो हमारा एक नौमी है जितना रुपीज का माल लीजे हमारा GDP सपोर्ज कीजे एक्जामपल दे रहा हूं है ठीक है एक्जामपल हमारे जैसे GDP तीन लाख करोड 3.18 लाख करोड डॉलर का है ठीक है तो इसको आप असी से गुना करके रुपी में निकाल सकते है यह रुपी में दिया है तो आप उसको असी से खड़के डॉलर में निकाल सकते है तो इस हिसाब से जो GDP का value हुआएगा और उसके बाद हम बाकी देशों से देखेंगे तो उसको exchange rate बोलते है उसके हिसाब से जो हमारा है वो 5th largest है इंडिया 5th largest ठीक है अब दूसरा आता है PPP model वो थोड़ा सा समझने लाइक है क्योंकि उसमें थोड़ा एक concept है purchasing power parity बोलते हैं उसको PPP को purchasing लिख देता हूँ मैं आपको full name purchasing power parity ठीक है अब purchasing power parity क्या बोलती है कि एक तो हो गया कि 1 रुपिया और 80 रुपिया और 1 डॉलर के बराबर लेकिन क्या वहाँ पे माल लीजिए अगर हमें यहाँ पे एक burger हमें यहाँ पे एक burger लगबग लगबग में जाएगा तो कम से कम साथ रुपिया का burger मिल जाता है example ले लीजिए ठीक है example लेकिन ऐसे साथ सत्तर रुपिय से start हो जाता है यही burger वहाँ पर USA में अगर आप जाएगा तो वो एक डॉलर से भी कम मिल जाता है लगबग लगबग समझिए आधा डॉलर में मिल जाता है तो आप यहाँ देखिए अगर आधा डॉलर को convert किया जाए रुपीज में तो मतलब 40 रुपिया आ रहा है ठीक है तो अब देखिए जब हम बात कर रहे थे कि आधा डॉलर को हमने convert किया तो 40 रुपिया में वहाँ पर बर्गर मिल ला है लेकिन हमारे हाँ 60 रुपिया में बर्गर मिल ला है तो यह equal नहीं हो पा रहा है आप समझ रहे हैं जैसे कि वहाँ तो हमने सिधे एक से किया तो यह हो जाए एक से 80 का कर लेते थे इंटू कर लेते थे हम multiply लेकिन यहाँ equal नहीं हो पा रहा है अब यहाँ पर एक और समझने की चीज़े एक और example से मैं आपको clear करता हूं कि जैसे आप देखिए वहाँ पर किसी को जो officer है यह ज़्यादा अच्छे से आप समझेंगे माल लीजे वहाँ पर कोई भी officer है police officer जैसे हमारे DSP है उनको 8-9000 महीने का dollar मिलता है 8-9000 dollar से ज़्यादा नहीं मिलता है उनको ठीक है माल लीजे 9000 dollar मिलता है ठीक है 9000 dollar मिलता है लेकिन वह वहाँ 9000 dollar लेकि भी उनकी खर्च उनकी इतनी ज़्यादा है वहाँ पर कि जैसे घर काफी महंगा है उनको rent काफी लगते है बाकी खाने का भी महंगा है transportation भी महंगा है तो 9000 dollar मिलता है उनके पास काफी कम है ठीक है काफी कम बचा तो उनकी सेविंग्स काफी कम होती है सेविंग्स कम होती है अब यही salary यहाँ में इंडिया में इंडिया लिख देता हूँ मैं ठीक है और उपर US लिख देता हूँ यही इंडिया में DSP को लगबग लगबल 70-75000 है तो 75000 में आप देखेंगे घर भी मिलता है यह भी मिलता है और यहाँ पे खाने की भी राशन देखेंगे 2-3000 में पूरे घर का आ जाता है तो यहाँ पे सेविंग्स जादा होता है ठीक है तो यह क्यों होता है क्योंकि यहाँ पे चीजों की दाम सस्ती है वहाँ पे महंगी है ठीक है तो अगर दो लोग दो country को compare करना है तो वहाँ पे चीजों के दाम को देखा जाएगा अगर माल लीजे यहाँ पे 100 रुपया भारत का 100 रुपया आपको 1 kg चावल प्लस 1 kg आप दाल लख लीजे ठीक है आधा किलो दाल माल लीजे ठीक है 0.5 दाल आधा किलो दाल और 1 kg चावल 100 रुपया में आ जाएगा यहाँ पे और यही 100 रुपया को अगर आप convert कीजेगा डॉलर में तो लगबग लगबग आपको कितना हैगा एक डॉलर आपके पास मिलेगा देखिए यहाँ पे ठीक एक डॉलर से कुछ 80 रुपया का है न तो 1.2 डॉलर आपको मिला तो 1.2 डॉलर को जब आप ले कर जाएगा न महाँ पे 1.2 डॉलर को जब ले कर जाएगा महाँ पे तो आप 1.2 डॉलर को वहाँ पे आप जादा से जादा एक किलो चावली खरीद पाईएगा बहुत जादा हो गया ठीक है तो अब आप देख रहे हैं हमारा रुपया कमजोर था लेकिन यहाँ पे तो हमारा रुपया मजबूत द चावली है 100 रुपया दिया 100 रुपया की बना द दो 1.2 डॉलर मिला वहाँ पे बस उसमें 1 किलो राईजि आ पा रहा है ठीक है डाल तो मिल लहीं नहीं है तो यहाँ दिख रहा है कि हमारा ठोप यह sourफ की एक स्प्रा मिल लह है तो निस सारा एक्शामपल में आपने यही द बहुआ कि और देखा कि वहां पे चीजों की दा महँगी है तो ये जो चीजों की दा महँगी है और ये हमारा रुपिया कितना के हमारा 100 रुपे कितनी चीजों को ख़ spool सकता है और यही 100 रुपीय का जो $ 1.2 डॉलर जो बराबर हो गया 80 रूपिया एक्चेंजेट की हिसाब से वो कितनी चीजों को खरीच सकता अगर उसको compare किया जाए तो ये concept आता है कि purchasing power parity मतलब purchasing power रूपिया का कितना रूपिया purchase कर सकता है और डॉलर कितना purchase कर साथ उस दोनों को equal करके हम देखेंगे तो क्या आता है तो उसकी हिसाब से जो आता है उसमें इंडिया third largest है ये PPP model पर है ठीक है तो PPP model का आपको बहुत ज़्यादा detailed math से जाने का जरूरत नहीं है बस है कि चीजों की दाम को जब compare करते हैं दोनों के पैसे से तो दोनों के पैसों का जब चीजों की दाम से compare करेंगे तो purchasing power parity नहीं करें उसकी इसाब से इंडिया third है और मजबूत है और ज्यादा देश में आगे आता है third number पे ठीक है ये चलिए अब आता है कि ये जो हमारा growth हमने बोला है कि recovery हमने कर लिया गोविट से 6.8 GDP growth होगा तो ये growth किस वजे से होगा इसकी drivers क्या है मनलब चालक क्या है ठीक है तो मैंने आपको पहले भी economics के one shot में बनाया था कि growth क्यूं होता है तो सबसे simple simple है ये एकदम आपको याद करने के जरूरिती नहीं अगर आपने economics ही class देखिए तो आप खुच से भी सोच सकते है और economics survey में वही चीज लिखा होगा क्योंकि economy उसी से चलती है सबसे पहला जैसे कि private consumption जो मैंने आपको बताता है हम और आपके जैसे लोग ज़्यादा से ज़्यादा चीजों की मांग करेंगी दिमांड करेंगे यह भी चाहिए हमें यह गाड़ी भी खरीदना है घर भी खरीदना राशन भी ज़्यादा खरीदना है तो ओवेसली एक economy बढ़ेगा क्योंकि हम उतना चीजे का उत्पादन उस हिसाफ से बढ़ेगा दूसरा है कि higher capital expenditure जो मैंने आपको यह भी लैप्टॉप लाइए तो उससे भी economy बढ़ता है अब तीसरा क्या है कि सारे workers को वैक्सीन मिल गया है तो वो काम पर लौट आ है तो जब भी काम पर लौट आएंगा लोग ज्यादा काम करेंगे economy में तो उसी साब से और economy हमेरे अच्छी चलेगी यह आपको पता ही कि रोज ठीक है profit रोज बिजनेस का क्या profit रोस हो रहा है मीमतलब क्या नुक्सान फाइदा हो रहा है यह बताते है। च्ज़ाट क्यों बिजनेस को बिजनेस को बता है उसका स्टैंधिन मजबूत हो गया है उसका मझबूत करनः उनकाbalance बढ़ आए मतलब क्यूंने production किया हो तभी त मेन क्लास में बताया ही है वन शॉट वाले में अब वेल कैपिटलाइज पॉब्लिक सेक्टर बैंक तो इंक्रीज दी क्रेडिस अप्लाइज मतलब कि देखिये बैंक को क्या है बैंक जो पैसा देता है वो अपना उसके लिए उसको कुछ नियम भी RBI का कि 12-13% पुझी होना चाहिए तो सारे बैंक का पुझी जो RBI के नियम है उससे भी ज्यादा अच्छा भी चल रहा है तो ज्यादा है यह पुझी ज्यादा है अगर जब कैपिटल ज्यादा है तो लोन ज्यादा देगा और जब मैंने आपको बताया था कि अगर किसी भी बिजनेस या जो मीडियम स्मॉल और माइक्रो स्मॉल और मीडियम छोटी उद्योग जो है उनको ज्यादा सारा लोन मिलेगा तो उनका क्या होगा वो बिजनेस और अच्छे से कर पाएंगे और ज्यादा प्रोडक्शन करेंगे तो इनके वज़े से भी एकनॉमिक होगा तो ये जो चीजे ये एकदम सिंपल चीजे हैं जो मैंने अल्यड़ी क्लास में एक्स्प्लेन किया है बस इसको आप देख लीजिए PPT मैं इसलिए लाया हूँ कि जबकि रिवीजन के लिए असान हो चलिए अब आगे देखते देखिए सेम चीज मैंने देखिए इसमें दो फिगर आपको याद करने के लिए एक तो आने वाले साल का 6 से 6.8 होने वाला है और एक जो 22-23 में कितना था जो हमारा एकोनोमिक सर्वे 22-23 है पिछले साल में हमारा कितना था तो पिछले साल में हमारा 7% GDP बढ़ा था ठीक है GDP का जो ग्रोथ था और अभी 6 से 6.8% का ग्रोथ होना चाहिए ठीक है अब जो मैंने बताया था कि हमारा मंदी चल रहा था recovery complete हुआ COVID तो तीन तरह के थे सिर्फ COVID नहीं था और भी थे एक तो पहला COVID था दूसरे रसिया और उक्रियन वार में आपको पता ये कि हम रसिया से रसिया और उक्रियन से sunflower और भी मंगाते हैं जो तेल की किमिते बढ़ गई थी जादा जो हम यूज करते हैं खाना बनाने में हम पिट्रोल भी लेते हैं प्लस फूड का भी बहुत बड़ा crisis हो गया था क्योंकि इस जितनी भी logistics है मतलब जितनी भी ships जाती है या transportation होता वर्ड में इसके war के वज़े से बहुत कुछ रुख गई थी तो उसके वज़े से भी क्या हुआ था कि वर्ल्ड में inflation आ गया था inflation मतलब कि supply इतनी कम आप समझ ये कि जैसे 100 लोगों के लिए 100 लोगों के लिए 10 किलो चावल चाईए अब 1 किलो बस चावल बचा है तो कितना ज्यादा लोग उसको चाहेंगे कि 100 लोग चाहेंगे में ज्यादा से जारा पैसा देके खड़ी दूसमें से कुछ लोग चाहेंगे तो इस वज़े से supply इतनी घड़ गई थी कि पैसा बहुत बढ़ गया था inflation बहुत बढ़ गया था और COVID में तो आपको पता ही है कि सारा चीज की फैक्टरी बंद हो गए थी सारा पूरा रोग दिया गया था लोग डाउन कर दिया गया था तो कुछ प्रोड़क्शन ही नहीं हुआ तो ग्लोबल आउटपूर्ट जो प्रोड़क्शन के बाद आउटपूर्ट होता वो घड़ गया था contract हो गया था रसिया के वज़े से inflation हो गया था ये याद रखेगा किसके वज़े से क्या हुआ था तो COVID में आपको simple है कि सब कुछ बंद हो गया था या reverse repo rate जो RBI वगगरा जो भी Central Banks बढ़ाती है वो क्या करती है वो करती है कि money supply करने के लिए मतलब बैंक को जिस हिसाब का loan देना चाहती है बैंक को जिस दर पर loan देना चाहती है वो बढ़ा देती है तो उससे क्या होता है कि जब repo rate बढ़ जाता तो मैंने आपको बता था कि money supply कम हो जागा क्योंकि bank के पास पैसे कम रहेंगे वो ज़्यादा महगे loan तो RBI से ले नहीं सकता है तो US वगएरा country ने क्या किया था US और और भी developed countries ने इसको बढ़ा दिया था तो इसको जब बढ़ा दिया तो क्या होगा कि money supply कम हो गई तो जैसी money supply हमारे हाँ कम होई तो क्या होगा कि ये वहाँ पे interest rate ज़्यादा मिलने लगा bank interest rate जो थी वो ज़्यादा देने लगी तो यहाँ से हमारा पैसा जो भी investors हमारे हाँ पैसा लगाते है अब आपको समझी अगर US में ब्याद ज़्यादा मिलने लगा ठीक है US में interest rate समझ लीजिए ज़्यादा हो गया interest rate ज़्यादा हो गया वहाँ ना पहले माल लीजे 3% था तो अब 5% हो गया अब US बहुत अच्छी economy भी है बहुत developed है अब उसने क्या किया लगभग माल लीजे ये 3-5% कर दिया तो जो यहाँ पैसा लगा था हमारे हाँ जो बाहर की लोगों ने पैसा लगा था यहाँ की लोगों ने भी जो इंवेस्टर्स ने यहाँ इंडिया में पैसा लगा तो वहाँ चले जाएंगे और बोलेंगे हमें डॉलर दो डॉलर दो ठीक है क्योंकि माँ तो डॉलर हम इंवेस्ट होता तो रूपी को लिदा के हम मांगेंगे कि हमें डॉलर दो तो हम क्या कर रहे हैं रूपी को sell कर रहे हैं डॉलर को purchase कर रहे हैं इसी वज़े से क्या हुआ था कि हमारा करेंसी वीक हो गया था, रूपी का घट गया था क्योंकि हम बेच रहे थे, क्योंकि लोग जो थे वो बेच रहे थे, उनको US में डॉलर खडीद रहे थे, तो इसलिए डॉलर का प्राइस बढ़ा और रूपी का प्राइस खड़ गया था, ठीक है, ये तीन चीज थे और इसके तीन चीज के ये एक्जामपल है, मलए ये है, एफेक्ट है, अब जब देखा जाए, तो अगर अब एकनॉमी की बात हो गई, तो अब देखेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगे GDP growth आई है, कुछ sectors में खराब आए होंगे, तो आप हमेशा ये देखिए का economic survey में, जब भी मैं आपको पढ़ाऊंगा, generally positive ही चीज़े होंगी, तो जो negative चीज़े वो especially आप लोग highlight कर लिए, अगर कोई sector में मैं बताऊंगा जो negative हुआ है, दर घट गई हो, या कुछ ऐसा negative हुआ हो, तो वो especially highlight कर लिए, क्योंकि exam में वो unique चीज़ पूछ सकता है, generally ऐसे, तो positive चीज़े मैं आपको बता ही रहा हूँ, तो जो economic survey में बोला गया कि जो urban unemployment है, मतलब जो शेहरी छेतर में बेरोजगारी है, वो सबसे कम आ गया था, September 2022 में 7.2, सबसे कम, lowest आ गया था, 4 साल का lowest था यह, 4 year low, लिखा मैं ना, यह लिख देता हूँ मैं फिर साब के लिए, 4 year low, 4 year low पे आ गया था, 7.2% पे आ गया था, ठीक है, और labor workforce participle, मतलब जो 15 से ज़्यादा एज के लोग है, 15 से ज़्यादा एज के लोग है, जो जॉब खोज रहे हैं या काम कर रहे हैं, ठीक है, जो जॉब में हैं, प्लस जो खोज, सीख कर रहे हैं, मतलब जो जॉब कर भी रहे हैं, एंप्लॉइड भी हैं, वो 41.6 हो गया, दोनों को मिला के, रूलर अर्वन को मिला के, पहले, एक साल पहले, मतलब, एक साल पहले जो था, 40.41 था, अब 41.6 थोड़ा सा बढ़ गया है, तो यह मैं बता न, यह पॉजिटिवी होती है जनरली चीज़े, तो 41.6 हो गया है, तो अब आप देखिएगा, कि ह बहुत हो रहा है, तो इंफ्लेशन थोड़ा बहुत रहता है, तभी मैंने बताया था, कि थोड़ा रहेगा, तभी ग्रोफ आता बहुत जादा रहा, तो वो भी बहुत दिक्कत है, बहुत कम रहा, तो वो भी दिक्कत है, तो इसलिए RBI ने बोला था कि 2.6 परसंट के भीतर हो गया थे, तो ये देखना है, कि इसके दाग कितना थे, तो सबसे पहले आप देखिए, कि जो बोला गया था, कि जो 2.6 के अंदर का था, इससे महगाई हमेशा जाद आई थी, लेकिन नवंबर 22 में 10 महीने के बाद, 10 मंस के बाद, ये इसके अंदर आ गई थी, तो इसमें आपको ये नहीं याद रखना है कि नवंबर 22 में आया था, या कितने महीने के बाद आया था, मोटा मोटी ये देख ली जागा, कि अगर पूछा गया है, तो ये जो इनफलेशन का जो टार्गेट था, वो इसके अंदर आ गई थी, इनफलेशन वापस आ गया था, ठीक है, अब बोला गया था, कि जो मैंने आपको बताया था, कि यूएस ने अपना इंट्रेस रबात है, उसने ब्याद जादा देना स्चार्ट किया था, तो हमारा करेंसी डेप्रिशेट कर था, वैल्यू कम हो गया था, क्योंकि लोग वहाँ पे जादा अपना पैसा लगाने लग ठीक है, तो ये याद रखेगा, डेप्रिशेशन हुआ ही हुआ है, लेकिन बाकी करेंसी जो है, बाकी देशों की करेंसी से हमारा रूपी बहतर परफॉर्म किया है, तो ये एक पॉजिटीव चीज है, परफॉर्म बेटर दन अधर करेंसी, ठीक है, डॉलर की साब से सब कर प्रकर्ड कUए कैए थीक है चल इए अब देखते हैं आगे का तो Shepherd ऑगे का तो पहला चैप्टर नियimmeं पर खतम हो गया कि तो सबादर भाइसागों घ्रीटि है थीडिया के लुट में आधक बात कlls किपने बात कि आगे आने वाले साल में एक तो इशोपाजagan कि medium term में हमारा growth कितना होना चाहिए तो जो हमारा growth का है वो बोला गया कि जो pre-pandemic मतलब की करोना काल के पहले ठीक है, माल लीजे ये COVID का आया COVID के इधर, before ठीक है तो जो COVID के before है और COVID के बाद जो अभी का time चल ला है after, now, मतलब COVID के बाद अभी का time चल ला है तो बोला गया है कि हमारा जो economic growth है कि मैंने economic growth करेंगे, outlook मतलब कि हमारा जो विकास की district cone है, मतलब हमारा growth कैसा होना चाहिए, तो बोला गया कि जो COVID के before था, जैसा growth का हमारा pattern चल ला था अभी और अच्छा हो गया है अभी और अच्छा हो गया है growth जो growth का outlook है, मतलब district cone हमारा growth होना चाहिए अभी और अच्छा हो गया है करोना काल के पहले से भी हमारा अच्छा हो गया तो यह मैं बता रहा हूँ, यह positive चीज़े है और बोला गया है कि economy हमारा एकदम prepared है कि medium term में बहुत अच्छे से growth करेगा ठीक है तो इसमें याद करें economic survey में देखिए, budget में data जादा होता है economic survey में data लगबग लगबग कम होता है इसमें trend पकड़ना होता है आपको trend देखिए क्या बोल रहा है कि पहले हमारा labor workforce जैसे हमारा trend क्या था कि हमारा unemployment घटा और हमारा labor workforce participant बढ़ा ठीक है तो ये trend है कि बढ़ते जा रहा है अब जैसे ये trend है कि pre pandemic covid के पहले इसके बाद से अभी का और अच्छा हो गया है और हमारा economic growth करेगा तो ये trend है आपको mostly trend पकड़ना है ये कि अचानक से medium term growth कहीं से भी आ जाएगा जरूर सरकार में हमारे economy में ऐसे स्टेप्स या initiatives लिए गए होंगे जिसके वज़े से तो हमने कुछ structure forms लिए थे 2014 से 22 के बीच में जिसके वज़े से ये आया है कि हमारा growth economy का और medium term में अच्छा होगा तो वो क्या structure से इस form लिए सबसे पहला कि ease of doing business जो मैंने आपको budget में बताया था कि बहुत सारे law में हमने compliance जो law में इतने सारे compliance ये form भरो वो form भरो इसका approval लाओ environment ministry का लाओ approval 10 जगा से registrar से ये paper लाओ वो सब कम किया गया है जिससे business करने में असानी होगी ठीक है तो ये क्या कम किया गया है approvals और जो compliance उसे वो कम किया गया है ठीक है approvals कम किया गया है approvals को कम किया गया है तो ease of doing business बढ़ गया और दूसरा चीज क्या गया है public private partnership को किया गया ये आपको पता ये PPP जिसको बोलता है public private partnership जिसमें सरकार और नीजी private company या दोनों मिलके काम करती है जैसे कि अभी आप railway में देखी रहे है कि कुछ train ऐसी भी जो private sector चला रही है ठीक है तो दोनों के बीच में trust build करके economy को ज़्यादा हो वो किया गया कि दोनों का है greater formalization of economy का मतलब होता है कि चीजों को और विवस्थित किया गया जैसे कि अभी आप देखिए कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जैसे दुकान में आप जाते हैं तो देखते हैं कि वो उनके worker हैं तो वो unorganized sector बोलते है क्योंकि उनके पास कुछ नहीं है उनको बस salary जितना भी 8000-9000 मिल गया उनके पास यह नहीं है कि हमारे जैसा आप लोग officer बनेंगे तो उनके पास इतना leave होना चाहिए उनको DA मिलना चाहिए, ग्राचूटी मिलना चाहिए इसा कुछ नहीं उनके पास तो वो unorganized sector तो जितनी ज़्यादा एक नौमी को formalize करेंगे मतलब उनको हमारे जैसा जैसा उनको proper बताएंगे कि एक नौमी में यहाँ से credit लेना चाहिए, मतलब आपको business के लिए भी और personal आदमी के लिए अगर individual है तो उनके लिए आपको ज़रा सज़रा DA मिलना चाहिए ग्राचूटी मिलना चाहिए ज़रा अच्छा पे मिलना चाहिए आपका working hours भी कम होना चाहिए और business के लिए formalization क्या हो सकता है business के लिए formalization यह हो सकता है कि आपको loan bank से मिल जागा कम दरपे आपको अगर loan चुकाने में दिक्कत हो रही है तो आप और bank को request कर सकते हैं कि आप कुछ time ज़्यादा दे दे तो यह सब ज़्यादा सब अच्छा initiatives लिया गया था ठीक है और depending of financial inclusion and digital technology यह तो simple है मतलब की financial inclusion क्या है कि हर छेतर के हर लोग को गाओ के भी लोग lower middle class भी लोग lower class भी लोग सब के लिए banking की सुविधाय लाए गई insurance की सुविधाय लाए जो भी financial services लोग की लाए गई जिससे क्या होता है कि अगर उनके पास bank account है loan की facility है तो वो अपना कुछ बेसिक बेसिक तीन चर्फ है आप overall देख लिजेगा समझ जाएगा इसके अलावा भी बहुत सारा हमने तो लियाई है जैसे हमने जंधन योजना है वो क्या है financial inclusion नहीं है क्योंकि डिजिटल हो गया अधार बेस पेमिंट सिस्टम हो गया है प्लस हमारा क्या है public-private partnership में आप देखिए हम roads की जो toll है वो private को दे दे रहे हैं तो बहुत सारा चीज है यह तो basics है इसमें बहुत सारा चीज अंदर आता है तो आप basic-basic देख लिजिए कि क्या है चलिए अब देखा गया है कि जो 14 से 22 का reforms हमने बताया पुब्लिक गूड मतलब क्या है जो गूड जो सारे सारवजिनिक हो मतलब जो सारे चीज़े से रोड वो सारे लोग यूज कर सकते है वो पुब्लिक गूड है लेकिन आपका अपना घर वो सारे लोग यूज करते है नहीं वो नीजी है आपका आप ही यूज कर सकते सारे नही है जैसे कि यह कोई डिजिटल आयुष्मान भारत है वो क्या है डिजिटल आजकल आ गया ना आपका डिजिटल यह है इंशॉरेंस है तो वो पब्लिक गूड है या फिर डिजी लॉकर पब्लिक गूड है सारे लोग यूज कर रहे हैं खीक है और भी इस इसाब से चांद तक ह हमारा वो भी पब्लिक गूड है कि हमास सैटलाइट भरिषते हैं उसके थू हम यहां पर और एकनौमी में ग्रोथ करने की नहीं नहीं टेक्नोलोजी स्खोशते तो पब्लिक गूड को क्रिएट करना था ट्रस्ट बनाना था यह तो मैंने बताए था कि पब्लिक और प्रड्रक्टिविटी मतलब अगरिकल्चर में जल्दी ज्यादा उत्पाद करने की टे 않़नीक्स और उसकी सिधानतों को लाना है अधि चलिए अब यह दखे है कि जो आने वाला है कम़ कर अंग का मतलब अने वाला क् Cape मिंग नियाल करने का मतलब आने वाला 10 सल आने वाला 10 years ठीक है जो आने वाला 10 years है उसमें क्या-क्या होना चाहिए ग्रोथ के लिए क्या-क्या फैक्टर बोला गया है कि बहुत इंपोर्टेंट है ग्रोथ का मैगनेट कैसे किसी भी चीज को खीच लेता तो ग्रोथ को कोई भी चीज की खीचने के लिए क्या देखि होगी तो आप उतने अच्छे से अपना बिजनेस कर सकते हैं ज्यादा पैसा लगा सकते हैं और ज्यादा प्रोडक्शन कर सकते एकनोमिंग में ठीक है दूसरा डिजिटल टेकनोलजी मैंने बताई आपको जन्धन योजना आज कर डिजिटल कितना चाहोगे आप देखिए ह और आप यूट्यूब के मालब डिजिटल से ही पढ़ रहे हैं आपको कहीं जाने का जोतनी पर आपके पैसे बच रहे हैं आप राम से नहीं तो हमारे भी हैं आपको हमारा आम से पढ़ा रहे हैं आपको कहीं बहार नहीं जाना पर रहा हैं आपके एकनोमी में ग्रोथ हा र मतलब कि जो शॉक्स मैंने तीन पताय थे पहले उसमें से कोवीड तो खतम हो गया है तो ये डिस्पेशन मतलब कि अब हट रहा है धीरे-धीरे कम हो रहा है ये कम हो रहा है ठीक है कम हो रहा है तो कोवीड भी अल्मुस्ट चला जा चुका उसका भी अब जो एफेक्ट था वो धीरे-धीरे कम हो रहा है और उक्रेयन वार भी अब खतम पर ही है और धीरे-धीरे खतम हो ही जाना चाहिए सब लोग यहीं चाहते भी है तो चलिए तो चैप्टर टू देखें यहाँ पर चै चैप्टर थ्री है वो बहुत important हो जाता है क्योंकि चैप्टर मंपॉर्टन इसलिये है क्योंकि दो मैंने फिजब काज़्य बताया फोल लिया गया GDP का 2023 में जो टार्गेट है यह याद रखेगा कि टार्गेट कितना था तो 6.4 था लेकिन आप याद रखिए कि यह इस एर का टार्गेट है इससे कंफ्यूज नहीं होना है FRBM में जो टार्गेट है वो 3% है FRBM आक्ट जो मैंने आपको बार-बार बता रहा है उसमें 3% फिजिकल डिफिजिकल टार्गेट लेकिन सरकार ने सोचा कि 3% वो नहीं अचीव कर सकती तो उसने बोला है कि 6.4 का ही टार्गेट वो लेके चल रही है औ और बोली कि हमारे एकनौमी एकदम ट्रैक पे एकदम सही जा रहा है और 6.4 की फिजिकल डिफिजिट टार्गेट हम अचीव कर लेंगे इससे ज्यादा नहीं होने देंगे यह बोलती है अब देखिए ग्रॉस टैक्स रेविन्यू मतलब जो हमारा टैक्स का रेविन्यू है जो हम टैक्स से सरकार पैसा कमाती है वो बढ़ रही है अब आप देखिए कि टैक्स बढ़ना चाहिए तबी तो सरकार को फायदा है आप लोग अपनी आये सोचते बढ़े है सोचते है ना सब लोग सोचते हम भी हम लोग भी सोचते कि आज यतना कमा रहे है अगला साल 10% 20% आज अगर 50,000 कमा रहे हैं तो कल कम से कम 60,000-70,000 कमा है सब लोग सोचते हैं तो सरकार की भी आये बढ़नी चाहिए क्योंकि सरकार की भी खर्चे हर सल तो बढ़ी रहे है हम हर सल क्या बोलते कि सरकार इस बार बज़र बस 45 लग करोल आई अगले सार और ज्यादा लाना चाहि इंडारेक्ट-डारेक्ट सारे टैक्स जुड़े हैं इसमें तो ये अप्रील से नवंबर के बीच में 15.5% हुआ है तो आपको प्रियर उतना याद रखने का जोतनी है 15.5 याद रखिएगा ठीक है अब ये किस वज़े से हुआ है तो आपको पताएगे कि GST लाने के क्योंकि जितने भी वपारी लोग है उनको GST में अपना जो भी गूट्स का वो समान भेशते उसका E-way बिल दिखाना पड़ता है कि गूट्स का इतना भेजा या जो सेल करते है उसका भी बिल अपलोड करना पड़ता है या जो परचेस करते उसका भी बिल डालना पड़ता तो इतना चीज government ने कर दिया कि GST की चोरी रुख गई है तो maximum लोग अब GST पे करते हैं ठीक है उसके बाद डिजिटलाइजेशन जो मैंने आपको बताया कि सब चीज डिजिटल होगी online के form में आ गई है तो online के form में आने से क्या हुआ है कि अब ज्यादा बढ़ियां से हम track कर सकते हैं government को जाके बार-बार चेक नहीं करना है वो बोलेगी सारे कुछ online upload कर दो computer पर तुरंत आ जाता और सारा कुछ अपने आप computer भी आजकल देख लेती है तो इसके वज़े से जो reform समने लिए तो वो बढ़ा है अब दो चीज देख लीजिए कि ये तो all tax का हो गया gross tax revenue लेकि जो direct tax होती है जो मैंने आपको बता था income tax और corporation tax वो बढ़ा है 26 साल year on year मतलब एक साल से दूसरे साल पर year on y यह होता year on year ठीक है यह मिलने के देता हूं year on year ठीक है तो 15.5 gross tax और direct tax 26% यह याद रखिएगा अब जब direct tax की बात होगे तो indirect tax की भी बात कर लिए जिसमें GST म बोला गया है कि GST में जो आया गया है वो GST का है 24.8% ठीक है अप्रिल से दिसमबर के भी GST एतनी बड़ी है ठीक है तो यह भी आपको data याद रखना पड़ेगा और DST tax पर double होगे मैंने बताया ना कि अब चोड़ी करना मुश्किल हो गया है तो लगबग double होके 1.4 क्रोड व्यापारी लोग जो है जो भी बिजनेस करते हैं वो अब GST भर रहे हैं चलिए यहाँ tax की बाते हो गई अब आ जाते हैं जब tax की बाते हो गई तो अब आ जाते है कि हमने बोला था कि budget में क्या होता कि income की बात तो कर ली अब expenditure की भी तो बात करेंगे कि खर्च कितना कर रह तो government का जो खर्च है वो capital expenditure जो है government का वो increase किया है जो capital expenditure सबसेरा important capital expenditure होता है जो 10 लाग करोड का इस बार था budget में क्यूं क्यूंकि उसी से ही सारा assets बनती है और सारा investment होता है हम डैम, सरके, railway और भी तरह की चीजी होती है जो संपती है वो ही हमारा या फिर कोई भी loan वोन चुक करता है हमारा capital expenditure तो हमारा capital expenditure increase हो के 0.5% हो गया है ठीक है 22 में ठीक है 1.7 से और यह किया गया है कि यह 23 में और बढ़ेगा 2.9 हो जाएगा तो आप बस 22 और 23 का याद रखिएगा यह बढ़ा है घटा नहीं है बस यह याद रखिएगा ठीक है और revenue expenditure भी है यह जो है इसको कम क संपतिया बना जाती जो एकनौमी फर्दर कोई भी संपती बनाएंगा कोई इंफार्शक्चर बने वो सर्फर्दर ग्रोथ करता है लेकिन revenue expenditure जो होती है सरकार की वह तो समाने खर्चा है वो क्या है pension है salaries है या ब्याज में जो interest देना पड़ता है तो government चाहती इसको कम से कम कर कि उससे कुछ जारा एकनौमी में क्या होता है कि growth की prospect उतना नहीं मिलती जितना capital expenditure की मिलती है तो इसको कम किया गया है तो यह positive चीज़ है यह याद रखिएगा capital expenditure बरता है तो वो positive इसलिए है क्योंकि वो infrastructure बनाता है यह घटता है इसलिए कि उसकी खर्चे कम होती तो यह भी जाता था और क्यों हुआ है कि कुछ जो subsidy देती थी सरकार उसको कम की गई है तो आपको पता है कि हमें सबको अच्छा लगता था कि सरकार subsidy क्यों कम कर रही है बिजली फ्री का हमें मिलना चाहिए किसानों को भी जो electricity उसको कम rates पर मिलना चाहिए तो subsidy कम कर गी तो बढ़ सरकार बोलती है कि इतने subsidy देने के कारण क्या होती है बहुत बार हमें बहुत जादध एक क्नाॉमी ग्रोथ नहीं मिलता है कि हमें क्या होता है कि बजली फ्री नहीं आपार लोग है जो पैसे सकते लिकिन उनको भी बिजली फ्री मिलता है तो अस एkonomi ज्यादा नहीं कर पात तो subsidy हमारी जो expenditure है वो लो हो गई उसके वज़े से हमारा revenue expenditure जो है वो घाट गया यह positive चीज़ है ठीक चलिए अब आगे बरते हैं तो जब सरकार की बात हो गई तो state government का भी देख लेते हैं तो state government का हमने देखा कि जो state center का 6.4 target लिया था लेकिन state government का जो physical deficit है वो 2.8 है GDP का ठीक है 4.1 से घटके ठीक है केतना हुआ 4.1 से घटके 2.8 हो गया मतलब यह FRBM act का जो था 3% उसके अंदर आ गया यह याद रख लीजेगा ठीक है मनला FRBM act के अंदर आ गया ठीक है अब बोला गया था कि debt profile मतलब की सरकार ने जितनी loan ली है liabilities जिसको हम बोलते हैं कर्ज loan liabilities आप पे क्या-क्या उधार है ठीक है रिन तो जो कुल देन के लिए सरकार की थी वो घटना चाहिए यह तो पता है कि आपको liability घटनी चाहिए आपका जो कर्ज है उधार है वो घटना चाहिए तो जो total debt है वो घटा है पहले 59.2 था अब 56.7 हो गया है ठीक है लगबग 59.2 से एक मिनट लगबग 59.2 से 56.7 हो गया है घट गया है तो यह भी एक positive चीज है कि हमारा रिन कम हो रहा ह चलिए अब देखिए physical deficit का जो मैंने आपको बताया कि 6.4 का government ने 22 से 23 में target लिया वा था हाँ और 21 से 22 में 6.7 इसके पीछे का generally आपको याद नहीं करना रहता है ठीक है तो यह देख लीजेगा इस पे trend generally देखा जाता है यह P.I.B. के side से लिया गया है क्योंकि government का side से जादा question यू B.P.S.C.B. पूछती है तो देखिए इसमें trend देखा जीजे देखिएगा कि हमेशा जो है कि पहले 4.7 था लेकिन COVID में क्योंकि सरकार को खर्च बहुत करना पड़ा क्योंकि COVID में हर कुछ उर्ग गया था सरकार ने कितने दिन तक हमें बहुत लोगों को राशन फ्री किया था और भी बहुत चीजे की सरकार ने खर्च की थी तो उस समय देखिएगा 4.7 से बढ़के 9.2 हुआ लेकिन फिर देखिए धीरे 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 घट रहा है फिजिकल डेफिसित घटना ही चाहिए आप लोग को पता ही है चलिए अब वही चीज जो मैंने आपको बता था यहाँ पर दिया आवा है कि government track पर है sustained revenue मतलब कि उसकी जो revenue buoyancy मतलब कि जो tax collection की बात हुई थी tax collection की जो बात हुई थी वो बढ़ रही है उसकी ठीक है gross tax GST का भी बढ़ रहा है capital expenditure भी मैंने बताया थे कि ज्यादा होना चाहिए क्योंकि क्या होता है generally generally infra generally infra हमारा इसी से बनता ह ठीक है modest growth debt to GDP ratio ठीक है मतलब बहुत जादा हमारा रिन नहीं बर रहा है हमारा moderate होके 56 हो गया था ठीक है अब interest rate positive interest growth और interest rate differentials keep government debt sustainable sustainable मतलब की हमारा जो growth है वो जादा बर रहा है और जो interest rate है वो generally जो हमें देना है रहता है वो उतना लगभग लगव उतना हमारा उस हिसाब से नहीं बर रहा तो इसलिए हमारा sustainable है क्योंकि अगर हमको ब्याज देना है तो उस ते रहा कमाना पड़ेगा तो growth है उस हिसाब से वो sustainable है हमारा आम से कर जाएंगे तो इतना important यह रही है क्योंकि यह मैंने आपको already explain कर दिया था इसमें कुछ खास है नहीं तो यह less important लग लग लीजे क्योंकि इसमें से जादा कुछ आएगा नहीं जो मैंने आपको already explain करी चुका है चलिए आप देखिए कि rise in capital expenditure and in central total expenditure तो मै revenue को कम क्यों करना क्योंकि revenue से उतने economic growth नहीं होते क्योंकि salary, pension, interest यही समय पैसे जाती है या grants में देने में जाती है ठीक है तो आप देखिए 18 में 89% revenue expenditure था अब वो घटके यह 89% था 89 था अब यह 81% हो गया ठीक है लिख देता हूं अगर आप लोग को clear नहीं दिख रहा हो तो अब यह घट गया तो दूसरे जगर सरकार कहां जड़ा पैसा डालीगी तो पहले यह 12% था अब capital expenditure बढ़के 19% हो गया है ठीक है total expenditures हो गया तो ऐसे ही है यह positive चीज हमारे country बढ़ रहा है positive के बढ़ रहा है ठीक है अब external liability बोलती है कि मतलब हम बाहर से कितना पैज़ा हमारे देश ने उठा रखा है foreign countries है तो वो कम होना चाहिए क्योंकि external liabilities को इसलिए कम होता है देखिए दिन तो हर जगा कमी होना चाहिए foreign liabilities को और इसलिए बोलते है क्योंकि हम सबसे पहले external liability चुकानी होती हमें अगर हम foreign के जो हमने बाहर के देशों से पैसा ले वो नहीं चुका की country उसलिए नहीं चुका है तो सारी country क्या करेगी उसे trade करना बंद कर देगी वहां पैसा लगाना बंद कर देगी तो सारी country जब उसको cut off कर देगी तो globalized world है जब आपको समने cut off कर देगा कोई country को तो वो ज्यादा दिन तक टिक नहीं पाता है उसकी economy और ज्यादा खराब हो पूछेगा कि हमारा external debt जादा है या internal debt जाता है generally यही पूछता है कि external debt more है या internal debt more है और है भी तो कितना percent तो देखे बहुत कम है external debt लगए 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 5% और 95% हम लोग internal इंडिया ही से ले रखा है तो यह याद रखिएगा कि हमारा pattern क्या है चली आगे देखते है चली तीसरा chapter भी आप लोग का पूड़ा हो गया देख रहे हैं जल्दी-जल्दी हो रहा है क्योंकि economic survey में ज्यादा से रहा trend है और आपकी सोच समझ से ही rational economy में कैसे growth हुआ है उसी हिसाब से economy में चला रहा है चली chapter 4 देखते है तो जो chapter 4 है वो बोलती monetary management and physical intermediation a good year मतलब की monetary management बताया था आपको मैंने कि RBI कितना rate बढ़ाएगी जिसे money supply को control किया जाएगा money supply से क्या होता है inflation control होता है और क्या control होता है growth में भी आता है कि जब बहुत ज़्यादा मन्दी आ रही है तो money supply पैसे जादा डाले जाता है बढ़ाया जाता है कि सब के पास पैसे हो ज्यादा लादा loan मिले उससे लोग ज्यादा business करिए सब मैंने अल्रडी आपको पूरे economics के class में अच्छे से समझा दिया है अब यहाप economics रहें उसी का देखे कि impact क्या है तो monetary development or liquidity म मैंने बता था कि money supply जादा है मतलब कि liquidity है बहुत जादा पैसा है सब economy में तो यह याद रखिएगा कि जो repo rate था जो आज भी repo rate लगती है जिस पे bank loan देती है अर्भी है वो 4% से बढ़ा के 6.2 किया गया था अब repo rate बढ़ाया गया मतलब money supply को कम किया गया था क्यूं क्यूंकि वही सेम चीज मैंने लिखावा है कि money supply reduce tighten monetary policy tight किया गया policy को मानी किसी को चीज को tight करना है तो tight कर दिया गया policy को तो उससे flow कम हो गया पैसा का और flow कम होगा तो inflation कोगना था क्योंकि आपको पता inflation last time बहुत जारा था अब inflation का बात आए गा ही देखिए जो जो government security जो मैंने आपक कि government का चिसान बचत पत्र या महिला अभी budget में हमने बताया महिला saving certificates कि आप पैसा आपको जमा करना है तो government ला करो क्योंकि government में कभी भी पैसा आप जमा करोगे deposit करोगे तो डूबेगा नहीं government आपको लोटाती ही है तो बोलागे कि जो trading volume है मतलब जो T-bills है और T-bills कौन issue करता है central government ठीक है central government और state development loans क्या करती है ये state government loans ये तो पता कि राज सरकार करती है ठीक है तो इन दोनों में जो trading हुआ है मलब खडी बिक्री जो हुई है वो काफी जादा हुआ होना भी चाहिए जादा क्योंकि government को loan चाहिए government भी एक active participant होता है आपको पता ये एक नॉमी में तो ये अच्छा चीज हुआ है कि इसमें इंक्रूजर growth है 6.3% का याद रख लीचेगा अब banking sector की बहुत बार बात हुई थी कि banking की पूंजी recapitalize हुआ है मतलब कि उसकी capital को recapitalize किया गया capitalization है उसकी capital को बढ़ा गया पूंजी को बनाया गया अब पूंजी जादा रहेगी उतनी मजबूत रहेगी वो तो और अच्छे से लोन दे सकती है और ज्यादा लोन दे सकती है तो banking sector का जो अप्रोच है वो चार 4R से तो ये 4R बस याल रख लिजगा पहला है कि recognition किया गया banking को कि आप अच्छा perform कर रह नहीं कर रहे हैं या कैसा कर रहे हैं ठीक है resolution कोई भी अगर dispute आ रहा है bank से किसी customer का या bank से government का उसको solve करना recapitalization मतलब पूंजी को बढ़ाना और reforms to clean and strengthen the balance sheet मतलब जो bank का balance sheet में मतलब ज्यादा सारा loan जो खराब होते जो को non-performing assets बोलते हैं जो loan क्या करते हैं कि अपना loan interest नहीं चुका पाते हैं interest नहीं दे पाते हैं principal जो भी है नहीं चुका पाते हैं no interest यह समझेए जो loan में interest नहीं मिलता तो वो NPA हो जाता है तो जो loan NPA होगा bank ने पैसे दिया bank को वापस नहीं आ रहा है तो bank का क्या होगा profit गटेगा profit बैंक का profit अब इसके वज़े से क्या होगा bank का profit घटेगा तो इसके लिए भी reform लाया गया था कि कैसे कैसे bank के profit को बढ़ाया जाए और bank में जो NPA ओरे लोन जो खराब होरे जिसमें पैसे नहीं आ रहे है उसको ठीक से किया जाए बहुत सारे reform लाया गया था ठीक है यह चार आर याद रखिया recognition, resolution, recapitalization and reform to strengthen the balance sheet यह चार आर था जिससे banking sector को और अच्छा किया गया आप देखिये कि जैसे NPA का मैंने आपको बताई दिया था कि जिस पे interest नहीं आता NPA का पूरा formula होता है कि 90 दिन तक नहीं आता है किसी पे गर interest होता है उसके बहुत सारे process होतना economic survey में detail नहीं पूछता है आप बस NPA का rate याद रखि बैंकों के पास पैसे कम बचेंगे ठीक है तो इसलिए जो है gross NPA को decrease किया गया है 8.2 से 55% अब 5% पर आ गया है 2022 में जो कि अभी तक का 7 year 7 year 7 year साथ सल में सबसे कम है ठीक है अब आपको पता कि हमने बताया था economics की क्लास में की loan सबसे जारा हमने अब credit सबसे जारा देनी चाहि जादा एक normie को आगे बढ़ाएंगे तो जो non food credit है मतलब जो non food sector में दिया गया है credit वो double digit में मतलब 10% से जादा है double digit ही हुगा ना 9 से 10% से जादा ठीक है यह हुगा और NBFC credit का भी rise हो रहा है देखिए credit loan कौन देती है bank देती है दूसरा loan आप कभी-कभी देखते हैं कि Bajas Finance Tata Capital भी देती है वो सब NBFC है bank नहीं non banking financial company मतलब finance की company लेकि non banking है जैसे समझ लीजिए Tata Capital तो आप लोग जानते ही है तो bank नहीं है यह लोग NBFC है ठीक है बजा जलियांस यह लोग भी loan देती है कई बारी आप गाड़ी खरीदने भी जाते तो बुलते कि Tata financial loan कर आ लेंगे या आप महिंद्रा में जाते तो उसकी खुद की भी है loan की तो वो लोग MDFC है तो हमेशा economy में जतने जादा credit growth रहेगा उतने जादा लोगों को अराम पेसर में economic class में वही सेम चीज बार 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 एकनोमी में एक ही चीज रिपीट होती तो बहुत असान है कि आप लोगा division भी हर बार होते जागा चाहा बजट में हो चाहा एकनोमिक चाहा बन शॉट में हो तो एक रिवीजन भी आप लोगा every time होते जागा ठीक है तो इस के लिए कोई example इसका दर नहीं बताया गया लेकिन suppose के लिए बढ़के 4% हो गया है तो यह एक्जामपल है यह याद रखेगा यह एक्जामपल ही है असली दर नहीं है क्योंकि असली दर या नहीं बताया गया यहाँ पर trend बतायागा economics review में कि on the rise है ठीक है NBFC का लिए लगात life insurance भी बहुत जरूरी है कभी आपका क्या किसी के साद भी आसी हद से हो जाता है कि कि किसी कि death हो गई उनके घर वालों को क्या होगा आगे वही अकेला का माता हो बहुत कि so इसकी किसी के साद भी है यह कभी बीमार परते हैं लोग तो आपकी अपने जेशां Cape familiar दोंकर घर में live insurance health insurance पे दे दो अगर 500-2000000 तक का भी बीमारी तो वो कवर होता है तो कितना अच्छा है insurance तो insurance हमेशा होना चाहिए जादा क्योंकि insurance sector भी बह outra ड्लादा पैसा उसके टना जादा पैसा हुता कि UK 편ониMP पैसा लगाता भी Só this can be forLeans 10-2009 people को बढ़ावा देना चाहिए यही सब economy चलाती है financial sectors तो economics बोला गया कि life insurance का premium growth किया है 10% पे जो हम death वाला life insurance लेते कि अगर death हो जाए तो उसके बाद क्या होगा तो उसके लिए जो premium है वो grow किया है मतलब कि उसके लिए लोग जादा लोग उसको कर रहे है तभी तो grow कर रहा है प हो जाएगा और आपके सारे जितनी भी economic सी समस्या है वो भी दूर हो जाएगी एक बार आप मेरा जितना lecture है आधा मैं मानता हूं कि अगर आप मेरा यह lecture सुने होंगे तो आधा चीजे आपको याद रहेगी और आधा चीजों के लिए एक बार और PPT बस एक बार PPT आप महंगाई महंगाई डायन खाय जात है यही तो बिहार में हमेशा बोला जाता है और महंगाई लास्ट यह था भी बहुत हर तरफ से महंगाई के लिए बहुत जादा news आ भी रहा था तो महंगाई देखते हैं कि कितना percent था RBI का भी हमने एक data देखा था कि बोला गया था कि RBI का तो 2-6% के बीच में नवंबर में वो आ गया था उसके bracket के अंतर लेकिन कभी बाहर तो नवंबर के पहले बाहर भी तो था bracket के महला महंगाई जादे भी तो थी तो चलिए देखते हैं जो CPIM ने बताया था आपको explain कर च कितना है तो वो peak मतलब सबसे जाला 7.8 था highest हुआ यह तीन फेस था यह सबसे जाला highest हुआ 2022 में सबसे जाला यह हुआ फिर यह धीरे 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 घटा साथ और जो RBI का है यह है ना RBI का 2-6% का target RBI का यह target है 2-6% का यह year in में वही जो मैंने बताया था November in में जो पहले था से 5-6% के नदर आ गया मना RBI ने अपना target achieve कर लिया था चलिए अब जो बोला गया कि inflation जो था यह CPI का यह किस वज़े सा रहा सबसे जारा ऐसा क्या चीज था जी जो inflation को था क्योंकि हम तो बहुत चीज़े उस करते हैं खाने की चीज़े के लावा भी हम health यूज करते हैं चाहे की चीजे के वजो से ही सबसे जारा inflation था तो यह याद रखे का जो retail inflation था वो सबसे जारा खाने की चीजों की वज़े से था अब देखे थी कि rise in the prices was capped मतलब की जो यह पैसा बढ़ रहा था उसको कीमेतों में वृद्धी को हस्ता चेपन करने के लिए क्या-क्या नियंतरन कर चाने के लिए क्या-क्या चीज की गई थी तो सबसे पहला बात है पिट्रोल पे export duty हटादिया जाएगा थे तो पिट्रोल जो भी patrol हमारा यहां पर जाता है पिट्रो वी है पिट्रोल और डीजल उस पर duty कम कर दिया जएगा तो पिटू सस्ता हो जाएगा और जो हमारा बाह गया तो क्या हुआ कि हमारा import duty कम हो गया उसके वज़े से हमारा यह सस्ता हो गया ठीक है अब exports were regulated मतलब की exports अगर हमारा सोचिए अगर wheat का दाम बहुत ज़्यादा है तो उसको कम करने के लिए पहले यहां पे उसका supply बढ़ाना पड़ेगा यहां उसको पहले बाहर भेजेंगे आप खुच से सोचिए आप खुच से सोचिए कि अगर मालीजे गेहु का दाम जो आटा का दाम है वो 30 रुपे किलो से 40 रुपे किलो बहुत ज़्यादा available हो जाएगा तो और कम हो जाएगा तो यह तो प्राइस कम करने का या फिर हम कम करें कि प्राइस बढ़ रहा है लेकिन हम बोले कि नहीं हमें तो export ही करना है हम दूसरे देशों को भेजेंगे तो हमारे पास और कम बचेगा प्राइस और ज़्यादा बच डेटा वेटा बहुत जादा होता है और बहुत चीजे इसमें न्यूस में अलेडी होती है बजेट आने वाले के लिए स्कीम निकालती है एकनोमिक सरवे तो बताती कि कैसे कैसे एकनोमी चला आगे कैसा होगा तो ट्रेंड पकरना सान होता है थोड़ा सा ठीक है अब देखि है कि जल्दी से जल्दी आप लोग ऑफिसर बने और अपना इंप्लॉइमेंट ले तो जो सोचल सर्विस में एकस्पेंडीचर था वो बढ़ना चाहिए घटना चाहिए अच्छी बात है बढ़ना चाहिए आप कोई पता कि हेल्थ पे जारा खर्च होना चाहिए आय कि रूप में नहीं मानता है यह घरीबि को बहुत तरिकों से देखना बहुत चीजों को देखना बहुत बहुत दायमेंशन देखना है more dimension ठीक है बहुत सारे dimensions को देखता है सिर्फ एक पहलू से नहीं देखता है बहुत पहलू से देखता है जैसे कि ये health को देखता है कि health में क्या चल रहा है infant tissue का मृत्युदर क्या है infant more retaliated क्या है ये education को भी देखता है ठीक है standard of living को भी देखता है ये बहुत चीजों को देखता है ठीक है तो इसी से कि आप standard of living में ये होता है कि आपके पास कितना आप कमा रहे हैं प्लस आपके पास cooking fuel है कि नहीं मतलब आप gas का यूज़ कर रहे ने cylinder का आएसा तो नहीं कि आप अभी भी कोईला या फिर आप लकडी जला के यूज़ कर रहे तो बहुत तरह का चीजों को देखके ये गरीबी को नापता है सिर्फ आइस नहीं नापता कि क्योंकि हो सकता कि किसी के पास पैस पैसा हो मतलब हो सकता कि कि किसी के पास गरीबी से district तो आपको मैंने अभी budget में ही थोड़ा देर पहले बताया कि aspirational districts वह थे कि जिन्होंके जो lack कर रहे थे कोई-कोई social infrastructure में या social economic progress में उनकी विर्धी नहीं हो तो उनका growth कम था education, health, financial inclusion, banking नहीं थी वहाँ पर उनके पास phone नहीं थे, internet नहीं थे, mobile नहीं थे बहुत तरह की चीज़े नहीं थे तो उसके लिए कुछ district को सरक्किया गया था और उस पर government खर्च करी थे तो देखा गया कि जब government ने उसके इनके लिए scheme लाया, तो scheme कारेगर हुई, success मिला, क्योंकि जो aspirational district से उनका performance ज्यादा है, जो non-aspirational district है, मतलब जो in context of financial inclusion, मतलब की banking और जो banking या insurance या जो भी उनके लिए वहाँ पे banking के फाइदे लाए गए दैसे कि उनको savings account खोल लीजिए या आप digital payment कीजिए, वो सब के financial inclusion वही होता है, वो सब की खेत में बहतर परदेशन उन्होंने किया है, वित्य समावेशन मतलब, वित्य जो भी money का है, उनको सब के लिए जो उनको include करना था, उसमें सारे sectors को सारे village level में या lower people income को भी उनकी performance बेटर हुई है, लेकिन किस sector में बस financial inclusion के context में या याद रखिए benefits से उसका lab उठा सकते हैं, तो e-sram portals पे इस बार 28.5 crore unorganized workers जो मैंने आपका examiner, जैसे आप क्या driver है, या आप क्या कोई maid है, जो खाना बनाती है, आप किसी छोटे से दुकान में राते हैं, उसके हाँ जो आदमी है, जो उसकी दुकान की सफाई वफाई करता है, वो सब, उन्होंने 28.5 crore लोगों ने इस पर register किया है, सरकार की फायदे उठाने के लिए ठीक है, अब जब social sector में बात हो गया, तो देखिए, क्या क्या बात हो, रोजगारी पे बात होई गया, हमारा रोजगार पे हो गया, आपका unorganized workers पर भी बात हो गया, तो education पर आना चाहिए, education की प्रधार मंतरी भी बन सकते हैं, क्योंकि यह education ही आपको ऐसा है, जो आपको कहीं भी पहुचा सकता है, तो school का education में सबसे पहले क्या देखते हैं, कि हम enrollment ratio देखते हैं, कि कितने बच्चे school में दाखिल हो रहे हैं, क्योंकि हमारा यही होता है, इंडिया में सबसे रहा कि ब बिल्कुल ही मुफ्त है, तो होता है कि हमें हमें सबसे जितने भी हम enrollment ratio को बहाते हैं, ज्यादा से ज्यादा बच्चों को school मिला है, ताकि उनको ज्यादा अच्छा सिक्षा मिले, तो enrollment रहे लेवल पे, सारे लेवल, सारे लेवल मतलब क्या primary, जो छोटे बच्चे हैं, 1-2, upper primary, 2-4, 6 वाले, secondary, 9-10 वाले, higher secondary, 10-12 वाले, सारे लेवल पे देखा गया है कि improvement हुए लेकिन एक लेवल पे नहीं हुए है, pre-primary, जो है ना ये छोटे बच्चे, 2-4 सार वाले जो होते हैं, जो pre-primary school के होते हैं, जो one class के पहले वाले जो भी होते हैं, उस लेवल पे देख कि all levels पे तो ये है, लेकिन एक लेवल पे नहीं हुआ है, ये तो accept वाला जो चीज है ना, ये accept वाला चीज है, एक दम याद रखिएगा कि 1.1 से एक करोड से घटा है, तो ये याद रखिएगा, तो एक मिनिट आप देखिए तब तब चलिए, तो देखा आप लोगों ने, कि जो प्री प्राइमनी जो ऐसे मैंने आपको बताया था, कि सारे में तो हुआ है, लेकिन प्री प्राइमनी में कम हुआ है, मतलब कि जो भी केजी वाले बच्चे होते हैं, जो वह बोलता है, किंडर गाइटन, केजी वाले बच्चे, जो तीन से छे सालक में मोशली रहते हैं, इनमें घटा है, ठिक है, प्यूपिल टीचर रेशियो मोलता है कि एक टीचर को पे कितने बच्चे हैं अब आप बताइए एक टीचर पर ज्यादा बच्चे होंगे तो अच्छा है आप कई बारी देखते हैं कि बहुत जगा क्या होता है कि एक टीचर को बहुत ज़्यादा बैच दिया जाता है कि आप पूरा batch को पढ़ाईए, तो यह तो फाइदा नहीं है, अगर एक teacher 2000 बच्चों को पढ़ाईगा, तो बच्चा क्या समझेगा, teacher और बच्चों का तो interaction होना बहुत जरूर ही है, तो teacher people ratio में सा कम होना चाहिए, तो teacher people ratio पहले 34 था मदब, एक teacher पर 34 बच्चे थे, अब घटके, 13 में, अब घटके 26.2 हो गया है, ठीक है, और सारे लेबल पर प्राइमरी पर भी और अलग लेबल, सारे लेबल पर हो गया है, तो यह अच्छे साइन है, ठीक है, education हो गया, हाँ, आप देखिए, बोला गया था कि enrollment ratio हर जगा बढ़ा है, तो यहाँ भी भई बात है, देखिए, the total enrollment higher education has increased to 4.9 से कहा गया, 3.9 से 4.1 हो गया, ठीक है, increase हुआ है, तो सारे का जो बात था, यह ही है, प्री प्राइमरी बढ़ा याद रखिएगा, कि घटा है, चले, skill development की बात की जाए, अब education हो गया, education की बात क्या आना चाहिए, जब आपको education मिल गया, तो मतलब आपके पास talent आगया, आपने skills कर ली कि इस exam को अगर BPSC का आपके पास education आगया, अबने बता दिया, strategy बता दिया, और आप हमेसा जूड़े रहेंगा, तो आपको पता ही चल जाएगा, इसका मतलब क्या हो गया, कि आपके पास skills आजाएगा, कि आपको कैसे निकालना है, जब education आगया, आपके पास skills आगया, तो skills development के बात करते है, तो प्रधार मंत्री कॉसल विकास ही होजना है, जिससे के साथ, मैंने अभी बजट में ही बताया था, कि international skills भी दिया जा रहा है, जैसे AI artificial में दिया जा रहा है, रोबो टूबट में दिया जा रहा है, तो इस, इसके तहर जो प्र technical training दी गई है, ठीक है, और formal education और technical जो है, वो इंप्रूव हुआ है, ठीक है, तो 1.4 लोगो को दिया गया और इनकी जो training में उसमें कितनी लोग 2020 में है, 21 में इंप्रूव किया गया, तो यह तो simple है, अगर उनको training मिली तो इंप्रूव होगा ही, तो यह 19 से 20 कार सुन ले, उसके और आपको दिमांग में आप खुछ से सोचे क्या है, जो एक दो पॉंट निगेटिव है, बस वही याद रखना है, बाकी तो ट्रेंड बैसिकली आपको करना, अब देखिए, 1.5 लोगो को करोड़ कर दिया गया, तो ट्रेंग में ओवेसली इंप्रूवमे कर रहे हैं, तो हेल्थ की बात यही होता है, कि हेल्थ में जो भी है, गवर्मेंट का जो बजट था, वो हमेशा बोलता है कि गवर्मेंट का बजट हमें हमेशा ज्यादा करना चाहिए, तो गवर्मेंट का बजट में देखिएगा कि जो भी है, सेंटर और स्टेट का बजट कितना होना चाहिए तो 2.1% GDP का पहुँच चुका है 23 में ठीक है और 22 में 2.2 था तो ये याद रखिएगा कि जो थोड़ा सा घटा है लेकिन 21 में वो कम था ठीक है ये याद रखिएगा 21 में 1.6 था फिर 2.2 हुआ फिर थोड़ा सा घटा है तो यहाँ पर इसको positive तरीके से लि ठीक है अब तीन तरह की आपको रेट तो मैंने बताया था कि infant mortality rate अभी बताया था कि जो बच्चे वो एक महिने के अंदर जिनका हो जाता है शिशु मित्तु उदर ठीक है और under 5 mortality rate जो 5 सल के अंदर बचारे बच्चों का मित्तु हो जाता है और new natal mortality rate तो new natal mortality rate है जो मतलब 28 दिन में जिनका हो जाता है ठीक है first 28 days ये new natal है ठीक है और एक साल के अंदर वाला infant mortality rate ये तो मैंने आपको बता ही दिया था ठीक है अभी budget में ही बताया है तो इसी साब से new under 5 मतलब 5 साल के कम वाले ये 28 दिन वाले और ये आपको हो गया 1 year वाले हां हो गया ठीक है 1 year वाले तो अब इन तीनों चीजों को मिट्टू रेट है आपको बढ़ना चाहिए है घटना चाहिए क्योंगी बच्चे है बच्चे में क्योंकि उनको उस स्टार्टिंग में अच्छी nutrition या ज़ली ये नहीं मिल पाती है उनको care नहीं मिल पाती क्योंकि बच्चे का तुरंत बच् स्कीम गवर्मेंट इन लाँच किया जिसके तहत हम लोग health insurance देते हैं ठीक है इसके तहत जो इसमान भारत आप हर में समय न्यूज में सुनते रहते हैं 22 क्रोर लोगों को मिला है और 1.5 लाग center इसके तहत इसी में आप इलाज करा सकते हैं जो की अभी चल रहे हैं तो 22 क्रोर लोग और center कितना है 1.5 4 लाग center ठीक है यह याद रखिएगा ठीक है चलिए health की बाते हो गई अब आज आते हैं social protection पर भाई कि जो social protection क्या होता है कि मतलब समाजिक protection आपको क्या समाजिक स्रक्षा मिलनी चाहिए जैसे आपका insurance हो गया social protection है आपका insurance हो गया यह आपको PF मिलता है gratuity मिलता है यह retirement pension मिलता है यह सब social protection है कि आपको पैसा आप retire हो clarify फिर भी आपको मिलना है तो जो social protection है तो प्रधान मुनती जीवन जोती भीमा योजना, जीवन जोती भीमा योजना क्या है? death insurance है, ठीक है, तो death insurance ये बोलती है, कि इसको death का, कोई भी reasons के वज़े से death का insurance मिलती है, तो ये होता है, तो ये होता है death insurance, ये इतना schemes याद करने के जोतनी है, क्योंकि अगर ये current affairs में आ रहा है, तो ठीक है, ऐसे death का ये name ज्यादा होता है, क्योंकि आप बस ये देख लीजे, प्रधान मुनती जीवन जोती भीमा में 14-15 क्रोड के आसपास लोग का था, ये less important fact है, येकिन फिर भी एक बार देख लीजे, हाँ, मुदरा योजना, प्रधान मंतरी मुदरा योजना जिसमें छोटे loans मिलते हैं, आपको तो पता शीशू किशोर तीचोर वाले जो loan मिलते हैं, 10 लग तक के loan होते हैं, उसमें 38.4 करोड loans have been sanctioned, वादा loan application, कितने लोगों को loan मिला ह लोगों को loan इस scheme से मिला है, हाँ, अब economy, ये health की बात हो गई, social infrastructure की तो देखते हैं कि ग्रामीन छेतरों में economy की क्या बात है कि अभी भी हमारा population, जादा तर population, ग्रामीन छेतरों में रहता है, आप लोग भी बहुत लोगों ऐसे होंगे, जो ग्रामीन छेतरों में हमारा कितन विकास था, वो देखते हैं, तो बोला जाता है कि, देखिए मैंने क्या बोला था, कि अभी भी जादा परसेंट रहता तो परसेंट हमेसा याद रखिएगा, क्योंकि ये trend बताता है, देखिए, 65% अभी भी रूलर एकनॉमी में रहता है, मतलब अर्बन से जादा, 50% से जा है, तो हमारे याँ खेती बहुत important है, ठीक है, और बोला गया कि, रूरल एरिया में हर तरह हमेसा सब की life improve की गई है, क्योंकि आप खुद भी देखिए, कि अब रूलर एरिया में इंटरनेट आ गया है, सब के पास mobile phone भी है, सब को अईश्मान भारत से health insurance भी मिला है, bank भी ख housing, जैसे जो प्रधानमंति ग्रामीन आवास होगा, जिसके तहट ग्राम में आवास बना के पका house सब को देना है, ग्रामीन छेत्रों को लोगों के, उसमें 2.7 करोड लोग और अल्लेडी sanction हो गया, लगवग लगवग 2 करोड से जादा घर बना दिये जा चुके है, ये भी है फिकर में, ठीक है तो इसमें दाना है, अब बताएए जब ग्रामीन में बात हो रही तो जल जीवन मिशन सब से इंपोर्टेंट है, क्यूँ, क्योंकि जल जीवन मिशन में ही बोला गया था कि हम रूलर एडिया में भी घर घर नल से जल बोला गया था, क्या था? 19.4 19.4 household आदमी नहीं household, इतने सारे घर, ठीक है ग्रामीन पडिवार, इतने सारे household, आदमी नहीं यह याद रखेगा, household है यह इतने सारे पडिवार को मिला गया है, ठीक है और 11.4 मतलब 19.4 है, यह total है, ठीक है, 19.4 total ruler household है, इसमें से 11 करोड को tap water supply आ गई है, ठीक है याद रखेगा, 19.4 11 में आ गई है, और हम लोग ऐसा यह है भी कि हम लोग 2025 के पहले पहले तक सब को पानी का श्रोट नल से जल दे देंगे चलिए, अब आगे बढ़ते हैं अब आगे जब सवक्षभारत मिसन का होगा, ग्रामीन क्योंकि अब जब अवास का बात होगा है, तो सवक्षभारत मिसन का भी बात होगा, तो देखिए, 1.2 लाक विलेजर को ओपन डिफेक्षण प्लस बोल देखिए, ODF प्लस अभी मैंने आपको तुर्ण समझाया था, कि ODF प्लस क्या होता है, कि अब स्खुले में कोई सौच नहीं जा रहा, सौच का भी जो भी मलवल है, वो अच्छे से हम क्रीट कर दे रहे हैं, और वहाँ पान प्रदेश ये बना है, कौन सा स्टेट अगर ये पूछा जाएगा, ये कॉश्चन है, कौन सा स्टेट बना है तो अंडबान निकोबार एलेंस कि इसका सारा विलेज स्वक्ष और सुजल बन गया, ये याद रखिएगा, ये इंपोर्टेंट फैक्ट है, ये पूछ सकता है अब जब ये होगे तो रूल connectivity की बात है, मतलब कि क्या वहाँ पे सरके हैं, क्या वहाँ पे इंटरनेट है, तो connectivity में जो है, ग्राम सरक योजना बनाया जा रहा था, कि मतलब पक्का रोड, ग्राम को औल वेदर रोड पक्का बोलते हैं, कि हर बारिश हो जाए, थंड हो यह उसके लिए जो government ने किया था तो 7 लाग किलोमेटर तक का रोड अभी तक अलड़ी बन गया जब से यह योजना बनी थी 7.2 लाग किलोमेटर बहुत होता है ठीक है चलिए यही सेम चीज मैंने इसलिए आपको बोडिंग ना लगए इसलिए मैंने आपकी पी आईपी के भी यह चीज लाग लगा है देखिए government expenditure मेंने बोला था कि बढ़ गया है पी एम श्री स्कूल्स जो बनाया गया था वो भी बढ़ गया है ठीक है अब ITIM में भी हर जगा देख रहा है इसलिए में ट्रिपल आईटी खुल आयम बोड गया में भी खुल चुका है ठीक है अर्बन एम्प्लॉइमेंट जो था वो प्री पैंडमी के रहा मलब जो कोवीड आया था पैंडमी को उसमें बहुत लोग नौकरी आगे तो प्री पैंडमी को उसके पहले जितनी लोग का प्रोवीड़न फंड जो आप जमा करते हैं कुछ आप की इंप्लॉयर देते हैं आपको जो नौकरी पर एक सरकार देगी जो आपका पैसा होगा दोनों का मिला के आपका पैसा रहा वह भी ज्यादा है ठीक है नेट पेरोल ज्यादा है और पॉंट फाइल लाक अभी तक हो एक सो पांच 1.5 नहीं एक सो पांच पॉंट चार लाक एक सो पॉंट पॉंट चार लाक यह फीगर इस अतना इंपोर्टें नहीं है यह बस ऐसी रख दिया आपको मैंने कि आप जो पढ़े हैं वहाँ देख ले आप बोर्ड ना हो ठीक है तो यहां तक आप लोग ने देख अब हमारा 7th chapter आ रहा है चलिए इसको भी देखा ही जाए क्या है तो चलिए अब 7th वाला chapter देखते हैं कि यह 7th chapter economic survey का क्या कहता है तो 7th chapter बोलता है climate change climate change and environment यह तो पता कि climate and environment हमेशा से बड़ा मुद्दर रहा है चाहे इंडिया में हमेशा हम इसके लिए कई सारी initiatives निकाले ह है और हमने क्या क्या अचीव किया है जैसे पंचामरित योजना हमारी थी जो हमने COP26 में किया था वह सारी चीजे वही सब चीजे यहां पर भी repeated होती है जरली यही है आपको देखके बता देता हो चलिए अब आप देखिए आप यहां पर देखिए और आराम से समझे कि माचल परदेश में देखते हैं कि अर्थ्वेक वेगरा भी आती है तो हमारे हां climate related बहुत चीज चलता रहता है ठीक है तो अब बोलते कि emission मतलब carbon dioxide या जो भी जहरीली गयास की हमने emission की है तो उस वो हमने कितने किये तो सारे country बोलते कि इंडिया बहुत करे बहुत करे लेकि किन ऐसे नहीं है अभी तक जितनी भी है ग्लोबल 1850 से लेकि 2019 तक जितनी भी इंडिया ने जितना भी हुआ है उसका बस 4% इंडिया ने किया तो काफी कम है यह याद रखिएगा और हमें तो पता ही कि हमने net zero pledge लिया है कि मतलब net zero मतलब कि 2070 तक जितना CO2 हम हारे से जैसे गारी से इंडिस्टी से जो भी थोड़ा बहुत तो निकलेगा ही पिट्रोल से या गारी से या आप even CO2 यहां से भी निकलता है क्योंकि कार्बन कही होता है उसमें जितना भी CO2 निकलेगा उतना CO2 हम trees या फिर और oceans वेगरा जो भ जो जाएगा तो दोनों मिला के बराबर हो जाएगा जीरो हो जाएगा इसी को net zero बोलते है तो 2017 तक हम बोलने कि net zero तक हम आ जाएगे ठीक है अब देखिए इंडिया ने बोला गया है कि जो हमारा target था कि 2030 तक जो हम 2030 तक हमारा electricity कि से उत्पाद करते है mostly thermal power से करते है कोईला को जलाक electricity करते है तो कोईला fossil fuel है या और कुछ कर सकते है आप बहुत जगर पिट्रोल से भी आप देखते कि generator से भी आती है जिसमें diesel डाली है वहां से एक लिटिसी आती है तो इंडिया में बोला गया था लेकिन mostly thermal से आती है ठीक है तो इंडिया में बोला गया था कि non fossil fuel जैसे इन सब चीजों से बला था कि 40% जो total electricity का 40% है वो यहां से लेंगे तो already हमने achieve कर लिया जो 2023 का target था तो 2030 में करना था हमने अभी ही achieve कर लिया है तो पहले हम टाइम से achieve कर लिया है लेकिन अब हमने नया target ले लिया है जो है कि 2050 तक हमाला जो 50% होगा electrical power का वो हमारा non fossil fuel से 50% आए है कि 50% हम करेंगे 40 नहीं 50% करेंगे 2030 तक electricity का जो भी हमारा capacity है जहां से आता है वो हम 50% non fossil fuel से करेंगे अब आ जाता है कि non fossil fuel से कितना gigawatt होना थी वो percentage था अब इसको watt में है तो यह 500 gigawatt जो हमारा है electricity का जो electricity का वो हम यहां से energy produce करेंगे 500 gigawatt चलिए अब जब environment में electricity का बात हो share तो share का जो है हमारा हमेशा बोलते कि share को हमेशा conservation के लिए हमने बहुत किया है आपको भी पता कि share के लिए हमने conservation के लिए कई सारी schemes निकाली जैसे M stripes वेगरा हमने इंडिया में है ठीक है M stripes और भी बहुत सारी schemes है या उस पर act में WPI World Wildlife Protection Act में schedule 1 में उसको रखा गया है तो इं अब single-use plastic पर बैन लगा दिया गया यह खूब जारा news में था जैसे single-use plastic क्या था single-use plastic यह है जैसे आपको फूटी पिते उसमें जो पाई पाती थी वो single आपने पिया फेग दिया वो plastic है single-use किया फेग दिया या polythene जो आप लाते हैं जो वहां पर बाहर से गया और सबजी यह खर दिया उसमें polythene या फेग दिया फेग दिया वो होता है single-use plastic आपको लग रहा होगा कि आसने हम तो अभी भी polythene भी करही है तो यह बैन कर दिया गया है बहुत जगा देखते भी होंगे आपको बोल तो कि plastic नहीं या मिलती भी होगी तो मोटी वाली मिलती होगी उसक इसका थोड़ा वो जो plastic होता है उसका technical मतलब details वो अलग होते हैं उसको government ने लाउग कर रखा है ठीक है वो है अब national green hydrogen mission मैंने आपको बता ही दिया था बजट में भी same यहां पे भी है कि उसका production capacity 5.5 million तो 2023 तक चाहिए इसके लिए ही scheme लाई है national green hydrogen mission का तो यही यहां पे भी ब अब हम आते हैं ते 8.चेप्टर पे जो agriculture बहुत important है क्योंकि agriculture सही हमें पता चलेगा कि हमारे पास food security मतलब खाने को है कि नहीं जितने लोग है 130-140 करोड़ लोग है उनके पास खाने की नहीं है और खाने को भी है तो nutrition मिला है कि नहीं बच्चों का हमेशा आता है कि nutrition में बच तो farmers को loan हमेशा कम मिलता था क्योंकि अगर farmer के पास loan नहीं मिलागा तो input लगा कहां से पाएंगे वो कैसे उत्पादन करें पाएंगा यहां में पता ही है कि भूखमडी से अभी भी हमारे यहां बहुत लोग मरते हैं ठीक है तो हमेशा credit loan ज्यादा मिलना चाहिए तो agriculture credit जो किसान credit card जो होता है जो किसान credit card जो होता था जिसके थूं लोगों को loan मिलता था कि वो अपनले आते थे debit card टाइप होता है क्रिसान livre card ञे आपना card अपने देखा भी होगा बहुत लोगों के पास हो अगी वो ले जाते थे और वहां पर परशेस कर लेते थे जो भी उनको seed खा उनको भी इसमें शामिल कर दिया गया फारमर के साथ साथ चलिए 18-19 में आप देखिए लाइफ स्टॉक का मैंने बोला था कि लाइफ स्टॉक का जो पादन होता है जो की डेरी लाइफ स्टॉक क्या है लाइफ स्टॉक मतलब वही काउ बफैलो गोट जो भी उनका उत्पादन जो है तो टोटल अगरिकल्चर जीविय मतलब अगरिकल्चर का जतना अगरिकल्चर में जतना जीविय था मतलब उत्पादन जीविय मैंने आपको एक्स्प्लेइन किया कि जीविय जीडीप के कैसे इकुवल होता है क्या होता है सारा कुछ मैंने वन शॉट में एक्स्प्ल और बोला गया कि आइफस्टॉक में सबसे इंपर्टेन्ट सेक्टर डेरी सेक्टर को दिया गया है कि दूद भूद का जो सेक्टर ऑसको सबसे इंपर्टेन्ट क्यूंत करता है. आठ करोर लोग फार्मर्स देखिये अग्रिकल्चर का जीविए देखिये ट्रेंड पकड़िये क्या है पहले 3.3 था फिर थोड़ा घटा फिर 3.5 आ गया तो इसमें देखियेगा ये थोड़ा निगेटिव हुआ अग्रिकल्चर का अलाइड एक्टिविटी का जीविए में 5 5.5 से अब 3 प्याटक गया हम लोग ठीक है तो ये थोड़ा कम हुआ है ये निगेटिव हुआ है क्योंकि ये बढ़ना चाहिए था ये याद रखियेगा कि 19 में 5.5 था उसके बात सारे में घटा है लबग 3 सारे 3 के आस पास रहा है तो ये याद रखियेगा क्योंकि ये थो लोन मिल जा है जिससे वो अपना उत्तादन कर सके तो उसके लिए जो हमारे देश में कितना कोपरेटिव है साड़े आठ लाक ये याद रखियेगा 8.5 लाक कोपरेटिव है और 98 परसेंट आफ विलेज को कवर कर लिया गया है इस सोसाइटी से पैमिल अगरी कल्चर जो लो हो गया 2% विलेज बच रहा है तो अब जो लोन है क्या वो सिर्फ कोपरेटिव यहां प्रामरी अगरी कल्चर करिट सोसाइटी से बैंक से भी लोन मिलता है बैंक भी अब रूलर एरिया में खुल चुकी है ग्रामीन बैंक भी खुल चुकी है जैसे ग्रामीन बैंक की आप तो कितने लोग त्यारी भी करते होंगे या रर्वी की भी त्यारी करते होंगे बहुत लोग यह दिया होगा तो जो इससे सिर्फ 19% जो अगरी कल्चर का फिनांस है वो इस सोसाइटी से है 19% 19% इस सोसाइटी का और सबसे जादा बाकी 100% में से 19% का है तो सबसे जादा किसक गरामीन चेतरों में स्यूडूल कमर्शियल बैंक जो भी है बैंक वो देती है ये 19 परसिंट देता है ठीक चलिए food security का जो बात किया गया था कि food security जो आपको पता ही था कि हमारे हां जो आया था उसमें हमारे हां राशन के दुकान पर almost लगब लगब बहुत कम नाम पर मिलता है तीन रुपे, दो रुपे और एक रुपे में सब कुछ चीज़े मिलती है तो food security के बोला था कि 81.4 crore 80 crore से ज़्यादा लोगों को मिला हुआ है जो National Food Security Act है for one year, एक साल में, 2023 में, एक साल में मिला है, ठीक है अब आजा यह देखिया, आथवा चैप्टर भी हो गया, अगरी culture of food security अब 9 चैप्टर पर हम लोग आते है इंडस्ट्री का steady recovery अब इंडस्ट्री का steady recovery क्या कहता है कि इंडस्ट्री ने recover किया है कि नहीं किया है, क्योंकि करोना के बाद तो क्या हुआ है, या रश्य लुके इंडस्ट्री का जो सेक्टर है उसने contribute किया है 30% of the total gross value added ठीक है 12 और 21 के बीच में मतलब टोटल जो जीविये मैंने बताया था टोटल उत्पादन का 30% इंडस्ट्री से आता है तो बाकी कहां से आता है, वो आगे आपको पता चल जागा क्योंकि सर्वी सेक्टर का सबसे जाद है, हमारा जो डीविये है, मतलब हमारा जो जो जीविये आता है, तो इसमें 30% इंडस्टी सेक्टर से है, ठीक है और इसका ग्रोथ 3.7% है, फर्स्ट हाफ के लिए पहला हाफ जो इसका 3.7% है तो 30% ये टोटल जीविये में आट करता है कंट्री के और 3.7% इसका ग्रोथ है तो देखिए, इसमें बहुत इंपोर्टन है दो साल ये निगेटिव में गया है करोणा के पहले भी इसका ग्रोथ निगेटिव में हुआ था और करोणा में भी निगेटिव हुआ है ये याद रखिएगा, ठीक है कि 2 साल से निगेटिव हुआ है, उसके बाद करोणा के बाद बहुत ज़्यादा बढ़ा है और फिर घटा है तो इसका बहुत अलग-अलग चल रहा है जैसे सबका था कि पहले ज़्यादा था कम हुआ या कम से ज़्यादा हुआ ऐसे है इसका बहुत अलग, 2 साल निगेटिव था फिर बढ़ा है, तो इन दोनों को याद रखिएगा कि 22-23 में 4% पर हमना किया है और अभी 22-23 में किया है और 22-23 में 4% पिके था और 21-22 में 10% पिके था तो थोड़ा घटा है ये निगेटिव हुआ था कि 22-23 में थोड़ा कमा रहा है ये याद रखिएगा आप जो मीडियम इंटरपाइस को मैंने बोला था लोन मिलेगा तभी वो बिजनेस कर पाएंगे और इनको लोन मिलने में सबसे दिक्कत होता है जो छोटे उधियोग है क्योंकि बैंक सोचती है कि ये पैसरी लोगता पाएंगा ये बिजनेस बंद हो जाएगा क्या करेंगा अपना शेर बहुत जादा है इनका तो इनका भी जो था वो 30% से इनको credit बढ़ा है मतलब लोन जो है उसका growth rate है 30% लोन 30% ग्रोग किया है तो ये positive चीज है ठीक है अब FDI inflow जो बाहर का पैसा हमारे या लगता है जो हमारे बाहर का पैसा business में लगता है या जो बाहर का पैसा हमारे या लगाना चाहते हैं business में लगा के business ख़ celui बजनेस ख़ीगते हैं या कुछ यहाँ पर production करते हैं या factory लगते वो क्या था तो जो FDI manufacturing sector में क्योंकि industry की पात हो जो manufacturing sector में देखा जाएगा तो वो हमेशा देखा गया कि increase किया गया है ठीक है equity inflow increase किया गया मतलब कि उसकी उसमें जो ownership हो ownership equity का मतलब लगब ownership होता है तो जो ownership का है उसमें manufacturing sector में इसको increase किया गया है ये तो अच्छी बात है कि बाहर के लोग हमारे इंडिया में पैसा लगा रहे है और हमारा मजबूत बन रहा है और बाहर का पैसा आ रहा है तो हमारे यहां और मजबूत बन रहा है अब जो यह है यह तो बहुत important है क्यों क्यों क्योंकि गाड़ी से तो सब को लगता है कि क्या होगा गाड़ी इंडिया में गाड़ी है इंडिया में आती है याद रखेगा जापान और जर्मनी इन दोनों को पीछे छोड़के बढ़ गया है अब foreign direct investment जो मैंने आपको manufacturing आद देखिए सेम चीज है सेम चीज है सेम चीज है एक बार बस पढ़ लीजेगा, credit देखे 30% पर बढ़ा है, फिर उसके बार FDI, Pharma सेक्टर में 4 टाइम बढ़ा है, सेम चीज़ है, ठीक है, चलिए, अब आगे देखते हैं, अब हम आते हैं, दसमा चैप्टर पर, जो हमारा है, service, तो manufacturing से अगरी देखे, तीन होता है, primary, secondary और tertiary तो primary sector क्या होता है, agriculture उसकी बाते कर लिए, secondary sector होता है, industry और manufacturing उसकी बाते कर लिए, tertiary sector यह service sector होता है, ठीक है, इसमें banking, health, education, hotel, tourism, सब आलाता है, तो जो service sector है, इसका बात किया गया, जिसका बोला गया थे कि, इंडिया जो है, service export करते है, हर जगा हम मैं से क्या सोचते है, हम ज कच्चा तेल, और भी बहुत कुछ मंगाते है, sunflower भी मंगाते हैं, लेकिन service sector में हम ज़्यादा अच्छे है, हम यह export करते हैं, क्यों, क्योंकि आप देखिए, आप खुद भी जुनते हैं, आपके भाई, या आपके भाई लोग या जो भी है, बहन लोग जो भी है, आपके घ करते हैं, information technology, computer से उनको हम लोग service देते हैं, उनकी बहुत सारी चीजों को, जैसे cyber security उनका सम्हाल लेते हैं, या उनका जो भी खाता, accounts देखने का है, वो देख लेते हैं, या फिर उनकी और ये production, production का देखना, जो computer पर सारा चीज सम्हालना होता, वो देखते हैं, तो हम इसम increase किया है, 3% से 4% के लिए है, तो जादा increase नहीं है, और credit भी increase किया, अब service sector हम export करते हैं, हमारा service sector में बहुत talent है, यहां के लोग के पास बहुत talent है, क्योंकि हमारा labor force cheap है, वहां के लोग MNC हमें इसलिए उठाते हैं, क्योंकि हम कम पैसे में उनको बहुत अच्छा talent मिलता, बहुत knowledgeable talent मिलता है, जो उनका service sector देख लेता है, जब service sector इतना अच्छा चला, ग्रोह भी कर रहा है, तो इसको loan देने के लिए सारे लोग ready होंगे, तो loan भी 16% से बढ़ा है, 16% से बढ़ा है, अब देखिए, सेम चीज़े, service sector का growth है, देखिए, service sector का ग्रोन काल में minus हुआ, अ 8.4 हुआ, 9.1 हुआ, तो लगातार increase हो रहा है, यह याद रख लिए, गलब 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 9 है, और 4% का हुआ है, किस पे, manufacturing पे तो देखिए, यह कितना जादा चल रहा है, अब देखिए, जो वर्ल्ड इंवस्मेंट पर नियो पता है, United Nation का जो है, यह United Nation Trade Organization का जो है, यह जो World Investment Report निकालती है, उसकी हिसाब से, इंडिया 7th largest हुआ है, ठीक है, जो service में FDI आते है, क्योंकि FDI हमारे हैं बहुत है, तो MNC क्या आती है, अब MNC आती है, अपना जैसे क्या है, यह company माल लीजिए, MX, American Express सुने है, बैंक है, वो आती ही, अपना यहाँ company लगाया और बहुत इन्होंने office खोल लगाया, तो उन्होंने FDI लाए, और उन्होंने company लगाया, बिजनस बनाया, अपना पुरा office, office बनाया, तो हम FDI के हिसाब से, service sector में FDI के हिसाब से, 7th largest recipient है, मुला हम 7th largest, अगर सबसे जादा जिनको मिला वो वन नमर पे, तो उस हिसाब से, साथमे नमर पे इन्डिया है, ठीक है, और FDI influence देखिए हमारा वहाँ पे pharma sector में million में था, 699 million, यहां billion में है, कितना ज्यादा billion है, देखिए, 84.8 billion मिला है हमारा, जिसमें equity मतलब ownership के लिए इतना मिला है, ठीक है, तो यह आप 84 main याद रखिएगा, यह वाला main आप याद रखिएगा, 84, यह और यह highest ever है, highest हो चुका है, अभी तक का सबसे जादा है, और यह आगे और बढ़ेगा ही बढ़ेगा, क्योंकि service sector, हम लोग भी क्या है, service ही दे रहे है, education technology भी तो क्या है, service ही दे रहे हैं आपको, service ही sector तो यह बढ़ना ही वाला है, तो यह same चीज आपको service sector का growth मैंने बता द दिया, credit growth देखिए, 16% बदा दिया, 75 digital banking units जो एक government ने क्या किया है, कि government ने बोला है कि अब ऐक ऐसा banking unit लाएगी, जहाँ पे आप जाएगे तो वहाँ machine लगी रहेगी, आप उसी कित्रू अपना पैसा deposit करिए, निकालिए, passbook update करिए, वहाँ पर कोई आदमी का रहने का ज़र का भी है, e-commerce भी बढ़ा है, e-commerce भी तो service center में आ रहा है, आता service sector में, अब आज आते external sector, watchful and hopeful, external sector क्या होता है, कि बाहर की पैसे जो आते या बाहर जो हम loan लेते, उसके बारे में या जो export import है, उसके बारे में बात करती है, ठीक है, तो ये बोलती है कि क्या क्या होता, तो इस export हमेशा जादा होना चाहिए, हम यही बोलते है, import से जादा export इसलिए होना चाहिए, क्योंकि हम बाहर के लोगों को जादा समान बेचेंगे, तो उनकी से पैसा मिलेगा, उससे हमार economic growth चलेगा, खरिदार जादा बेचने वाले को profit होता है, ठीक है, तो हम जादा export कर रहे है, तो अभी तक का सबसे जादा 422 billion, यह याद रखे है, क्योंकि यह 420 billion जो है, 22 billion है, वो हर समय news में काफी बार हुआ है, कि इंडिया ने अभी तक का सबसे जादा export किया, सबसे जादा export किया, और एक export में सबसे जादा share किसका था, तो petroleum, ठीक है, हम import करते हैं, लेकिन हम export भी क कुछ अगर यहां मंगाते हैं, तो गाणियां यहां से export भी करते हैं, हम बाहर की कपड़ा पहनते हैं, तो यहां की भी कपड़ा बाहर भी पहनते हैं, जैसे हम बाहर की घडिया यहां पहनते हैं, तो टाइटन भी US में अपना घड़ी बिचता है, तो वो बता रहा है, तो ह अब देखिये होता है कि trade in services तो वहाँ पर देखिये 422 million का था 422 billion का था और यहाँ देखिये जो हमने service का export किया है वो 244 billion है इसका growth देखिये कितना ज़ादा है 23% double digit है बहुत ज़ादा है growth ठीक है और इसमें क्या होगा तो मैंने अभी आपको explain कि IT sector जो software sector सबसे आड़ा करता है सबसे आड़ा 60% वही करता है क्योंकि अब हम क्या करते हैं अब हम लोग MX के लिए काम कर रहे हैं American Express के लिए काम कर रहे हैं यही तो कर रहे हैं यह जो TCS सुनते हैं आप काम करते हैं बाहर ही client के लिए काम करते हैं foreign के ही सारे तो लोग उनके foreign के ही होता है आप सुने भी होगा आपके घर में कोई इंचीनियर या कोई SMNC होगे कि उनका राता क्या रहे मेरा call foreigner के साथ है अभी meeting foreigner के साथ है तो यह होता है न हम export करते हैं service का तो सबसरा 60% export में software का ही है और business services का है चलिए foreign exchange reserve मैंने आप लोड़े को already explained कर दिया था main में कि हमारा foreign exchange reserve जो बाहर की dollar का reserve हम रखते हैं या gold का reserve रखते हैं special drawing right जो IMF का हम रखते हैं उसको overall foreign exchange reserve बोलते हैं इसलिए जरूरी है क्योंकि देखिए हम import करते हैं हमारा ज्यादा import है तो उसको पैसा चुकाने के लिए हमें तो रूपिया में दे नहीं सकते हैं वो dollar में मांगते हैं या और foreign currency में मांगते हैं तो उसको चुकाने के लिए हमारे पास परयाग पैसा रहेगा तभी तो चुकाएंगे यह पता ही हम हमारा बहुत चीज बहार से आता है इंपोर्ट होता है यह इसी लिए foreign exchangeism अच्छा खासा हमारे पास होना चाहिए reserve होना चाहिए तो जो विदेशी मुद्रा के भंडार है वो हमारा हमेशा बहुत ज़्यादा बढ़ा है ठीक है पैसा देने के लिए हमारे पास इतना पडियाब balance है 563 billion है इंडिया के पास छठा largest foreign exchange reserve है तो यह काफी अच्छा हमारा इसमें growth है और remittance हमारा सबसे ज़्यादा major source है external financing का after service export मलब सर्विस export से हमें जो भेशते वो पैसा मिलता है और remittance जो बाहर की लोग बाहर जैसे आपके कोई लोग है वहाँ पे काम कर रहे है वो वहाँ से जो यहाँ पैसा मिलता है तो वो भी foreign currency भेशती है तो वो वो सबसे बड़ा स्रोथ है वो second largest है ठीक है वो second largest remittance section largest है किसके बाद service export कर दो service पहले remittance second है यह trend बस याद रखिएगा current account में ने अलोड़ी आपको समझा दिया था तो यह यहाँ पे एक negative हुआ है current मैं बोला था कि trade in goods and services में जो हम trade rate करते हैं जो remittance वगएरा होती है जो interest payments वगएरा जो भी उसमें current account का मैंने आपको already main shot में समझा दिया तो current account deficit क्यों बढ़ा क्योंकि patrol का दाम इतना बढ़ेगा कि हमें बहुत ज़दा पैसा चुकाना पड़ेगा import हम करते है maximum 85% almost import करते है तो इतना ज़दा देना पड़ेगा हमें पैसा कि हमारा पैसा ज़दा चल गया इसलिए deficit में आ गए ठीक है तो external debt जो है वो external debt हम बहुता है जो बाहर से हम लोन लेते है वो हम इसलिए कम होना चाहिए तो external debt हमारा कम हुआ है 20% के आसपास आ गया है ठीक है external debt ratio जो GDP GDP का जो ratio यह 20.3% के end of September में आ गया था ठीक है यह figure इतनी importance होती नहीं है जर्नली इतनी figure पूछता नहीं है यह current account deficit क्या रखिया बढ़ा था घटा था क्योंकि यह बढ़ा है अमारा deficit बढ़ा है यह याद रखिएगा ठीक है देखिए यह same चीज है market iron sports अप्रिल से December के बीच में यह इतना इतना date नहीं पूछता है कि अप्रिल से December के बीच में क्या हुआ था December से January यह नहीं overall पूछता है exam क्योंकि इतना किसी के बस की बात नहीं कि आप याद कर सकते है और इतना data उसको भी पूछने में बहुत दिक्कत होता है कि अगर किसी ने अप्रिल से मार्स तक का लिया किसी ने अप्रिल से फर्वरी तक का data लिया तो यह बहुत दिक्कती है नहीं पूछता है ठीक है तो यह बस government ने बता दिया 7th largest service export है यह जा लिजे टॉप 10 में था तो 7th largest है largest represent of remittance है ठीक है World Bank ने बताया ही है ठीक है तो यह हो गया है अब देखिए foreign exchange reserve हमारा देखिए इसमें हमारा जो लगबग लगबग है 478 से बढ़ा 577 607 से थोड़ा सा घटा है 5563 तो यह याद रखिएगा थोड़ा सा फोड़ा सा घटा है जादा नहीं क्यों घटा इसका रीजन बता दिया गया था कि capital account deficit हो गया क्योंकि बाहर के petrol बगए तो जारा जारा पैसा चुकाना पड़ा तो जो हमारा वीदेशी मुदरा में डॉलर में चुकाना पड़ेगा तो जो वीदेशी मुदराओ का भंधार था उसी भंडार से चुकाना पड़ा तो घट जाता है ठीक है तो ये हो गया अब लास्ट हमारा देखते है physical and digital infrastructure क्या होता है इसके बार में क्या गया तो national infrastructure pipeline जो है जो गभंधन ने बोला कि 100 crore खर्ज करिंग infrastructure पर और 5 trillion economy बनाएंगे उसके लिए बोला गया कि बहुत सारा प्रोजेट को लिंक किया गया और फास्ट अप्रूबल दिया गया जल्दी जल्दी अप्रूफ करके जल्दी जल्दी बनाया जा रहा है ठीक है तो ये कुछ खास नहीं तो पता ही नाशनल infrastructure pipeline में कितने सर प्रोजक बने और तो national demonetization pipeline अवलब की इसमें बोला गया थे कि सरकार की जो property है उसकी कुछ rights चलाने की rights हम नीजी कंपनियों private को दे देंगे जिससे सरकार को पैसा आएगा अगर कोई मान लीजिए उनके पास कोई road है उसकी rights दे दिया कोई building है उसकी राइस दे दिया कि आप इसको use करो उसके बाद हमें उसके जगह पर revenue दो तो इस scheme केता है जो target था total total target नौ लाग करोड का था उसका इस साल में 1.6 27% हो गया है ठीक है नौ लाग करोड का target 27% पर हो गया है ठीक है अब गती सकती प्लान आपको पता है कि सारे ministries को जोड दिया गया पहले क्या होता था कि अगर एक road बनाना आप लोग भी देखते था कि रोड वाले ने रोड बना दिया उसके जब pipe बिच्छाना होगा तो पता चला फिर उस road को काटा पाइप बिच्छा दिया उसक पर सारे ministry department एक साथ आजएगी, जिसको लैंड खौर करना है वो land खौर कर लेगा, जिसको road बनाना वो रोड का देख लेगा, जिसको pipe बिच्छाना होगा, सारे को integration सबको एक सथ लाखे करेंगे तो एक बार मही अदम अच्छे से बन जाएगा और सारे को अग्शि को पता भ जो बनना उसके लिए जो master plan है उसके लिए database बनाया गया था देखिए integrated planning and synchronized across multiple ministries मतलब की master plan बनाया जिसमें एक रक्तित योजना एक होके सारे लोग करेंगे ठीक है और अब जो हमारा है आपको पता है कि जो निटिंगर्गरी है हमारे road के minister है वो काफी जाधा बिहार में भी कि कितने सारे पूल का निर्मान किया गया है expressway का निर्मान किया गया है जैसे अभी लखनो तक का expressway जो बना है तो यह जो है पहले हमारा जो road का था वो यह बनता था छे हजार एक्सट किलोमीटर का road बना था सोला में अब दस जार एक्सो किलोमीटर का road 22 में बना है काफी ज आशकल की दुनिया में डिजिटल इंफास्टेक्चर भी बहुत इंफ्रा बहुत ज़रूरी है कि तभी तो आप लोग लैप्टॉप से कंप्यूटर से सबसे आप हमें जूड़े हैं इंटरनेट अगर इंटरनेट एक दिन चलना बंद हो जाता है या वाइफाई बंद हो जा ट्रांजेक्शन होते थे ठीक है नमबर आफ ट्रांजेक्शन होते थे वह भी 115 परसेंट से बढ़ गया तो लगभग लगभग 121 से बढ़ाबर चला तो वैल्यू वाल्यूम से सेम बढ़ा है उन्हीं सबाइस में टेली डेंसिटी मतलब कि कितने मुबाइल फोंस या कितने मुबाइल का जो लोग या टेलिफोन का यूज कर रहे हैं वो 84.54 परसेंट है मार्स बाइस में और इंटरनेट सब्सक्राइबर सबसे जो कि गाहों गाहों तक इंटरनेट पहुचाने की जो हमारी इतनी सारी स्कीम सा रही है सेटरलाइस बेस इंटरनेट भी आ रहा उसमें तक का टांजेक्शन हुआ था डिसेंबर में यह में बोलो ना इतना नहीं पूछता है कि डिसेंबर में क्या हो नवंबर में क्या हो जनवरी में आपको ट्रेंड देखना है ठीक है कैपसिटी ऑफ मेजर पोर्स जो आज सान में कैपसिटी को डबल कर दिया गया है जितना श सारा आपको अगर शर्ट खईना तो सारे इसलर जो फ्लिपकाट एमेजॉन है वह वहीं पर दिखेंगे आपको जारा जगा जाने का जो नहीं पड़ेगा ठीक है इस टाइप का करके वह सारे सिम्स चीजे हैं तो यह आपको एकनॉमिक सरवे भी हमने आपको ओवरॉल बढ़ि चीजे ज्यादा तर होती क्योंकि एकनॉमिक भी हमारा ग्रोग करता है जो एक दो चीजे निगेटिव उस पर खास तरफ पर ध्यान रखे और ट्रेंड को समझे तो चलिए आप लोग का बड़ा अच्छा लग रहा है कि आप हमारे इस वन शॉट सेशन में जुड़े हैं इ तो चलिए जैसे की देख लिया कि आप लोग इनियन इकनॉमिक सरवे बड़े सानी से हम लोग ने आपको कवर कर दिया इसमें फैक्स कम थी मोस्ली ट्रेंड्स थी तो अब हम आप लोग को जब इन इन इकनॉमिक सरवे हुआ है तो बिहार की इकनॉमिक सरवे जाननी इसका ये भी लाया गया है क्योंकि ये बीते जो एक वर्षों में ये होता है एक दो वर्षों में होता है उसको वो देखता है कि पिछले एक दो वर्षों में हमने क्या क्या और आगे की हमारी बिहार की एकनॉमिक ग्रोथी क्या प्रोस्पेक्ट से उसको देखते हैं तो च center की तरह budget के एक दिन पहले इन्होंने इसको release किया था ये जो है ये important एक fact है कि बिहार में economic survey अभी ज्यादा पुराना start नहीं जैसे center में 1950 से हुआ था यहांने बिहार का economic survey 17th economic survey है 17 17 17 ठीक है क्यूं क्यूंकि ये जो है नितीज कुमार government ने start किया था 2006 और 2007 से ठीक है तो ये याद रखिएगा चलिए अब बढ़ते इसमें भी chapter wise है इसमें काफी ज़्यादा chapter और उसमें facts भी थोड़े ज़्यादा है तो घबढ़ाने की बात नहीं है आप लोगों को PPT तो मिली जाएगी प्लस एक बार मैं आप लोगों को facts और ब लोग overview से start करते हैं तो चलिए तो बिहार गन ने बोला कि 2021 में बिहार ने भी काफी अच्छा recovery किया है क्यूं क्यूंकि 20 में करोना था तो 2021 का ये बिहार का economy सर्वे mostly जो है वो 2021 में देखा दियागा कि इसने 2021 में क्या किया था इसलिए 22 था इसकी इसने 2021 में बिहार का economy सर्वे काफी अच्छा growth किया था जिसमें GDP constant prices मतलब inflation नहीं जुड़ा है मैंने अल्रेडी बता दिया था आपको inflation नहीं जुड़ा होगा ये speech में भी था हमारे ये याद रख लिएगा ये जो finance minister हमारे बिहार के है उनकी speech में भी था कि बिहार का जो GDP ग इधे बढ़के 10.98 हो गया है काफी ज़्यादा हमने growth register किया बिहार ने ठीक है और national growth उस समय बताया गया था कि सिर्फ 8.6 है तो national growth से भी हमने ज़्यादा ही growth किया है तो ये data याद रखिएगा चलिए अब बोला जाता है कि बिहार ने growth किया है लेकिन फिर भी माना जाता है क बिहार का जो है वो relatively low income state है ये लिखा गया है कि बिहार में income जो है अंदनी है लोगों की या अवर और economy में वो low income state में आती है बिहार high income में नहीं आती तो ये negative है लेकिन ये याद रखने वाली चीजे है ठीक है तो GDP का दर बता दिया इसका यहाँ पर value है तो current price, constant price इतने पर आपको रियाद रखने कैतना जरूरी नहीं है मोटा मोटी देख लिए कि current मैंने बहुता inflation महंगाई जूरी होगी तो हमेशा उसका किसी भी चीज में अगर महंगाई जूरी हो तो वो चीज ज़्यादा दिखेगा किसी भी चीज में अगर normal किसी में भी महंगाई जूरी हो इसका value ज़र हो जाता है तो जो current पे है वो लगबग लगबग 6,75,000 है और चार लाक अटाइजर constant पे 12 में तो यह value है और वो दर था तो दर याद रखेगा value उतनी जरूरी होती नहीं है अब बिहार में जब बात किया जाए कि low income है तो यहाँ पे low income कैसे logo की आई की बात करत है ठीक है और constant पे 34,000 है लगब लगब 20,000 का difference है तो इसी वज़े से low income में हम लोग आते हैं लेकिन बिहार को third rank मिला है ठीक है third यह important है economic growth में बिहार third rank पे है ठीक है क्योंकि बिहार ने 10.98 का growth किया इसलिए economic growth में वो third rank पे है और सिर्फ-सिर्फ दो ही लोग से पीछे है रा GDP में देख लेते हैं कि GDP किस से बनती है इसी से तो बनती है agriculture ने कितना produce किया इंडस्टी बिजनेस ने क्या produce किया सरवी सेक्टर ने कितना produce किया तो तीनों सेक्टर में primary जो हो गया secondary और tertiary मैंने बताया था उन्होंने कितना उनकी share है तो वो देखिए जो primary का share था वो decline किया ह है 21.4 से 20.2 तो primary का share जो है primary 21 तो बहुत कम decline है बहुत marginal उतना नहीं है 2021-22 में ठीक 1222 की सारी की बाते होड़ी है ठीक है secondary का भी decline किया लेकिन वो भी small है secondary का भी decline किया है दोनों का decline किया लेकिन वो भी small है small decline है अब हो गया 18.1 इसका भी घटा है इसका भी घटा है तो service sector का बढ़ी है अगर दोनों का decline करें और GDP इतनी बढ़ रही है तो अब यस बात है कोई एक तो बढ़ रहा होगा यह तो simple बात है दो चीजों घट रही है जो GDP इन तीन सेक्टर से बढ़के GDP बनती है अगर दो सेक्टर घट रहे है तो एक सेक्टर का बढ़ना बहुत जुरूरी अगर यह आपको याद होना चाहिए यह आपको थोड़े से आप देख लिया किजिएगा चलिए अब जब ranking के हिसाब से बिहार की circulation की बात है तो बिहार में economic serviceigrical की बात है तो बिहार में देखा जागा की कौन सी district सबसे अमीर है कौन सी सबसे गड़ दीस्रिक को सबसे अच् और जो सबसे तीन जो सबसे कम कमाने वाले district जिसमें सबसे एकनौमी गरोथ कम है, जिसमें पर-capita income सबसे कम है, ठीक है एकनौमी गरोथ नहीं, पर-capita income जो GDP का, जो पर-capita GDP है वो सबसे कम है, GDP income ही होती है basically, पर-capita GDP जो सबसे कम है, वो CEO, Aadaria और सीता मडी, सबसे कम कमाने वाले ये डिस्टिक पूच सकता है वी पीसी, ये वी पीसी में भी कुष्चन आ सकता है वी पीसी में ठीक है, तो ये चीजे हैं, चलिए, तो आप देखरें हैं इसमें कितने facts हैं लेकिन छोटे-छोटे facts से बहुत बढ़े नहीं हैं कि GDP कितनी है बस ये है, इंडियन एकनोमी में, इंडियन एकनोमिक सरवे में बहुत कुछ हमें समझना भी पड़ता था और करेंड फॉलो करना पर यहां पे facts बड़े चोटे-चोटे, तीन डिस्टिक का नाम यादती हैं, फिर तीन डिस्टिक का कली तो facts लेकिन छोटे-चोटे-चोटे देखिए GDP current पे क्या है, NDP current पे क्या है, तो इतना पढ़ने का जोटनी है, जैसे जितना मैंने आपको बताया है, यह shares देखिए, यहां पे भी लिखावा है, उतना ही पढ़ लिजे, काफी रहेगा, अब आगे इसके बढ़ते हैं, तो देखिए जो growth rate है, primary sector का 9.6, 3.8 और tert 3.3 है, यह growth rate है, यह याद रखिएगा, वहां पे मैंने decline बोला था, share में decline हुआ है, growth में decline नहीं हुआ था, उनके share में, GDP में कितनी share होती है, वो decline की है, लेकिन यहां पे growth rate की बात नहीं थी, GDP बढ़ रहा तो तो तीनों sector को बढ़ना ही बढ़ना चाहिए, यह बात कर रहा था में वहां पे, ठीक है, इसलिए confusion नहीं रहे, देखिए, यहां पे जो मैंने बोला था, यहां पे मैंने बोला था कि दो sector की घटी है, वाला उनका share घटा है, ठीक है, सौ में से दो sector की share घटी तो तीसरे का share बढ़ना चाहिए, तो आप लग समझ रहे ना, GDP इन तीन चीज जाए, तो ग्रोथ में तीनों सेक्टर ने ग्रोथ किया है, तीन मोस पॉस्पेरस और तीन मोस यह मैंने आपको अल्रेडी बता दिया, यहां पे सेम है, चलिए, अब आता है कि दूसरा चैप्टर है स्टेट फिनांसिस, कि भाई कितना जैसे वहां पे भी था expenditure और revenue, यहां से जिसमें सबसे जारा देखिए, 82% revenue expenditure जा रहा है, और सिर्फ 17% capital expenditure है, 0.3 लाग करो, तो देख रहे हैं, मैंने क्या बला था आपको, अभी थोरे दर पर इंडियन economic survey में भी बताता है कि capital expenditure जाना होना चाहिए, क्योंकि उसके वज़े से infrastructure और समपतियां, जोबीजी सरकार की इकनोमी में आगे हमें ग्रोथ करने में काम लाती है, सरके या मशीन बड़ी बड़ी या digital infrastructure कुछ भी वो हैप करता है, revenue वाले तो जनली उस इकनोमी में जादा, economic growth में आता है, impact बहुत जादा नहीं आपाता है, तो यहाँ पे हमारा देखिए खर्चे, जो है 1.93 लाक में से लगबग लगबग 82% जो है revenue expenditure है और सिर्फ 17% capital expenditure है, तो आप यह याद रखीगा, total का लगबग 82% और 17, revenue और capital ठीक है, यह capital, यह revenue, यह revenue expenditure और 17% capital expenditure, अब आपको पता है कि बिहार, सबसे आगे बिहार, social और education में बहुत जादा खर्च करता है, इस बार budget में भी मैंने आपको भी थोरी दिर पहर बहुत आता है कि budget में 40,000 करोर का बिहार ने budget रखा और सबसे जादा बिहार करता है, और बिहार वुमें में भी काफी जादा करता है, तो बिहार का सबसे important यह देखिए कि social और service sector में expenditure देखिए कितना जादा है, क्योंकि वो वुमें में भी बहुत जाद करता है, education पर भी करता है, हमेशा बिहार आ गए रहता है, यह आप लोग भी जानती ही है, क्योंकि आप लोग खुद महसूस भी करते हैं, हम लोग सब भायार से ही है, तो बिहार का social और economic expenditure देखिए, जो sector पर होती है, जैसे कि education पर हो गई, health पर हो गई, economic services जो पर देने पर ह हो गई, जो भी उधमई योजना है, यह सब पर देने पर, उस पर 75,000 करोड है, ठीक है, नहीं, social पर 76,000 करोड, economy पर 34,000 करोड, तो social sector पर बहुत खर्च करते हैं, यार, government, ठीक है, अब जब इसकी बात हो गई, तो बोला दागा कि revenue deficit घटा की नहीं, बहुत खर्च करा तो revenue deficit deficit कम तो होना चाहिए, तो देखिए, revenue deficit घटा है, देखिए, कहां से लिखावा है, revenue deficit है, ठीक है, टोटल, physical deficit की बात ही, revenue की बात हो रही, revenue deficit क्या होता है, जो revenue, receipts से और revenue expenditure, जो मैंने आपको बजेट में बहुत अच्छे से one shot में समझाया, तो revenue receipts की बात हो रही है, ठीक है, receipts की बात हो रही है, यहाँ पर देखिए, तो वो घटा है, 96.3% से घट गया, बहुत जादा घटा है, क्यूंकि देखिए, 11,000 से, 11,300 से सिर्फ 422 पर, मतलब कि जो घटा था, बहुत जादा घटा है, 96%, यह काफी, मतलब बहुत बढ़ी है, बहुत बढ़ी है, बहुत बढ करनी चाहिए, दूसरा है थी, the gross transfer of financial resources from the central government, to the state government, मतलब जो central government, state government को जो पैसा देती है, वो 1,29,000 करोड में, ठीक है, उसमें से state का जो taxes का सेर था, वो इतना था, ठीक है, जो मतलब state, मैंने आपको पहले भी बता है, जो center का जो tax लेती है, center, उसमें तो state का भी share होता है, क्य बीद रहे हैं, या बेच रहे हैं, उस पर central की भी tax लगती है, तो यहीं के लोग है, बिहार के लोग है भरते हैं, तो उसमें से state का भी tax share होना चाहिए, तो state का जो share था, वो ये था, 91,353 था, ठीक है, और total transfer वो था, ठीक है, यही same चीज है आपको, आप अराम से पर भी सकत केंद्र सरकार के राजी सरकार को वित्य समाधनों के सकल, हस्राद रूप में, 1,29,000 करोड, मतलब की जो gross transfer हुआ, वो एक लाग इतना हुआ है, 21,22 में, out of this amount received, इन में से केंद्र हिस्सेदारी जो थी, वो निक्यानवे जाती, बाकी जो हो था, वो grant grant होगा, और भी जो loan loan central government देती है, ठीक है, अब physical deficit का बात करेंगे, तो घटा है कि बढ़ा है, अराम साब को सामने दिख रहा है कि 29,000 से 25,000 हो गया, 29,000 से physical deficit 25,000 हो गया, 25,55, ठीक है, घड़ गया है, तो यह बहुत बड़ा अच्छा बात है, physical deficit घटना ही चाहिए, और इसी का बात के बात है, जो हम finance minister की speech में भी था, कि total कर्ज जो सरकार ने ली है, वो 40,000 करोड का लिया है, यह याद रखिएगा कि हमारा कर्ज ब्यार गर्मेंट में कितना था, ठीक है, तो capital expenditure जो हम बोल ले थे कि increase होनी चाहिए, तो ब्यार गर्मेंट ने बहुत अच्छा increase किया, 29% का increase कर दिया है, और 33, 30,000 करोड का अब हम capital expenditure करते है, अब ही भी revenue expenditure बहुत जादा, 82% था, लेकिन यह धीर धीर increase हो रहा हो, काफी जादा increase हुआ है, लगबग, लगबग, 29.4% का यहाँ पे increase देखने को मिला है हमें, जिससे हमारा बिहार में infrastructure और अच्छा develop होगा, तो चलिया आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं, तो क्रिशी आ गई, तो second chapter क्या होना चाहिए, अगरिकल्चर में तो पता ही हमारे agriculture बहुत ही prime source of income है, maximum लोग अगरिकल्चर करते हैं, तो देखते हैं अगरिकल्चर में क्या होना चाहिए, तो अगरिकल्चर का जो सबसे पहला है, कि agriculture का जो sector का growth है, 5 सालो ठीक है, और जो total gross का GDP या जो gross value added, जो मतलब हम बताते हैं कि कितना हमारे economic growth हुआ, या हमारे कितना production हुआ, जो भी हमने आपको GDP और GVA, GVA जो मैंने अग्दम बढ़े असान, अच्छे से आपको समझाया है, main shots में, वो जो GVA का है, बलब total हमारे कितना production हुआ है, total क्या हमारे बना, कितना economy growth हुआ, कितना economy में महरे हमने production की है, उसमें से sector का, तीन sector से बनता है, तो agriculture sector का, जो मैंने बताया था, वो है 20%, agriculture का 20% share है, ठीक है, agriculture का 20% share है, और बढ़ा 5%, तो देखिया, facts बढ़े कम-कम है, बढ़ बढ़ा लग लग रहा है, कि एक page पुड़ा बढ़ बढ़ हो जाएगा, और एक बर जब PPT देखिएगा, तो दूसरा fact किसी ही आदे, एक्जाम में कोई दिक्कत नहीं होगा, अराम से बना दीचेगा, तो चलिए बढ़ते हैं, अब जब agriculture की बात है, तो जैविक agriculture, organic और sustainable agriculture होने, क्योंकि खादे-पदार्द बनाने से तो घर में भी स scheme एक लाई गई थी, उसके अंदर 20,000 एकर पे organic farmers को अभी हम लोग infrastructure support दे रहे हैं, मतलब कि उनको seats दे रहे होंगे, उनको जो natural fertilizers, manure है, खाद है, natural वो दे रहे होंगे, प्लस उनको और तरह की machine वशीने जो भी use होते होंगे, वो दे रहे हैं, और 21-22 में बोला दे रहा है कि 17 हजार का एकर already under certification है, मतलब इनको certify कर दिया जाएगा कि यह जो land है, यह सिर्फ organic farming से प्राकृतिक खेती से शुद फल सब्जी जो भी है वो गाती है, यह certification के already अंदर है, तो 17,000 total होगा, तो certification उससे कमी होगा, तो 20,000 total होगा, तो certification कमी होगा, तो इसलिए 17,000 है, ठीक है, चल बिहार agriculture investment का policy भी कर रहे है, प्रमोशन, जिसमें क्या होता है, कि agriculture में investment कीजेगा, तब हम हमें साब बोलते है कि पंजाब या और हडियाना हमारे सहरा produce करती क्योंकि उनके पास machine जादा है, उनके पास investment जादा है, वो जादा inputs में खर्च कर सकते है, बिहार में generally farmers के पास पैस जादा है, इसको 15% का subsidy और 25% का farmer producer organization, जो पता है आपको farmer producer organization क्या होता है, कुछ farmer मिलके एक organization बना लेते हैं, कि भाई, जो भी तुम लोग उगाओगे, उसको हम बाहर ले जाएंगे, उसकी marketing करेंगे, अच्छे से packaging करेंगे, उसको मंडी में बेचेंगे, और direct profit लाके आप लो क्यों अगर वो इसी units को modernize करें, या expand करें, या कुछ मतलब नईनी चीजे लाए या बढ़ा करें, इसके लिए मिलेगा ठीक है, चलिए, अब जब agriculture की बात हो गई, तो agriculture के साथ साथ हम लोग दूसरा देखते हैं, वो दियोग भी वाग, industries में भी तो देखेंगे, बिहर क्य देखते हैं कि क्या है, तो बिहार में जो industries हैं, वो देखेंगे, सच में बिहार में industries बहुत कम बढ़ी है, ये आपको देखें, 2018 से बीच में सिर्फ 0.3% का increase हुआ है, increase तो लेकिन 0.3% बहुत कम है और बिहार का population बहुत ज़ाद है उसी साब से, और गन्ना का खेती हम लोग शुगर निकालते हो, उसमें हम लोग बहुत आगे आते हैं, टॉप हम लोग काफी major state है, तो गन्ना का खेती का question कभी कभी आ सकता है, लेकिन बहुत important नहीं है, ये मैं आपको बता आज़ूता है, लेकिन एक मिनट, ये लेकिन ये बहुत important नहीं है, तो मैं आपको बता शु वो 9.6% पर हम लोग का है शुगर ठीक है अब देखिए कि एक state government जो है बिहार ने अब agriculture के लिए investment policy था तो industrial के लिए investment policy बिहार सरकार के पास है तो बिहार सरकार ने जो investment policy लाई है वो दो sector के लिए टेक्स्टाइल के लिए लेदर के लिए इसके इसमें बोला जाता है कि टेक्स्टाइल और के बीच में उनकी जितनी चमता है potential मतलब चमता उसके लिए उन्हेंने policy लाया है तो इस policy में जो 16 में बिहार गवर्मेंट के साथ जो प्रपोजल था इन्वेस्मेंट का policy था कि बाई उन्हें प्रपोजल आए था कि बाहर की लोगों से बोले थे कि आप इन्वेस्ट कीजिए हम आपको subsidy देंगे या और भी जो भी आपको infrastructure का support चाहिए वो देंगे तो उसमें बिहार गवर्मेंट को साथ चार करोड देखें यहां पर लिखावा है 60.86 हजार करोड रूपय का निवेश का प्रस्ता मतलब इतने लोग इन्वेस्ट करने के लिए इतने अमाउंट का लोग लेडी थे स्टार्टप करेंगे और स्टार्टप पॉलिशी भी बहुत गवर्मेंट ला रही है तो बिहार ने भी अपना पॉलिशी लाया है और में अप्लिकेशन आ गा है यह इंपोलिशी जरूरी नहीं परह मनें कितने खर्च किये चार करोड चार पॉइंट वन करो तो यह इंपोलव 10 करो तो यह इंपोलिशी जय्टिंट बहुत इजी हैं ज्यादा नहीं थोड़े बहुत facts हैं और बहुत easy facts है तो देखिए चाप्टर कितने जल्दी जल्देंगे चार चाप्टर तुरंद खतम हो गया अब पांचवी chapter पहते हैं जो labor employment सबसे जरूरी है कि जो हमें रोजगार दे labor employment दे skills दे हमें अपने को बनाने के skills चाहिए पढ़ते भी हैं आप इसलिए कि आपको skills मिले तभी exam tier होगा तो जो worker population ratio है मतलब work का work में कितना population लोग काम करना चाहरे है जो ratio होता work का जो मैंने आपको इससे पहले भी बताया था तो worker population में जो male का है वो ruler में 68% है और लेकिन इंडिया पे 79.9% तो यह याद रखि ठीक है ठीक है और male और female का जो अगर बात किया है तो आसत इलो कितना कमाते है average आसत का जो इलो का कमाई है वो male का हमेशा देखिए अभी भी ज्यादा ही है 338 है और 244 है 28% का gender gap इसी को बोलते है gap पूछ सकता है क्योंकि यह figure मुझे लगता है कि कम पूछ सकता 338 और 244 तो 338 और 244 साब एक बार देख लिजिए लेकिन gap महिला और female में gap नहीं होना चाहिए तो पता है न महिला और male में gap नहीं होना चाहिए क्योंकि male और female भी दोनों सेम काम करते हैं आप अगर SDM बनेंगे और आपके साथ कोई आपकी female colleague भी SDM बनेंगे तो इन दोनों को सेम मिलेगा तो बाकी ऐसा क्यों society में कि उनलों को अलग-अलग मिल रहा है तो देखिए यहां पे gender gap 28% है यह percentage थोड़ा सा important हो जाता है तो चलिए अब यह तो आप लोग देखी रहे हैं कि आप लोगों को government ने women के लिए सबसे बिहार government जा रहा करती है काम women department के लिए तो उन्होंने horizontal representation द ठीक है चलिए अब बोला जाता है physical infrastructure तो physical infrastructure का बात किया जाए तो मतलब कि क्या road सरके कैसा लगता आपको राज में पुल है नहीं है internet है नहीं है digital infrastructure के भी बात किया जाए तो इन सब चीजों को economic survey में बताया गया है कि पिछले जो साल में हमने गुजरेवे साल उसमें हमने क्य किया है क्या नहीं किया है तो बोला गया कि जो कोविट के बाद में बिहार ने बहुत अच्छा ग्रो किया ठीक है क्योंकि economic growth भी पता था 10.98 हो गया हमारा GDP growth तो जो ट्रांस्पोर्ट और communication sector का ग्रोथ है कोविट के बाद 21 में तूकि 20 में तो कोविट था 22 में 20.4 है यह growth है ठीक है और यह country में सबसे जाधा है highest है highest गुर्थ हिंदा country च्रांस्पोर्ट अन कॉम्मुनिकेशन की बाद किया बस तो ठीक है तो देखिए अब बोला जाता है कि यह budget के भी में speech में भी था कि बिहार में रोड की कितनी तो हर 1000 स्क्वार किलोमीटर माल लीजी यह 1000 स्क्वा 9 है और geographical area के हिसाब से यहां पे भी बिहार तीसरे नंबर पर एक नौमी ग्रोथ पर भी तीसरे था और यहां पे भी बिहार 3rd rank है ठीक है तो दो चीज़ है एक तो density का याद रखिएगा थोड़ो और 3rd rank है ठीक है केडर और West Bengal के बाद तो सरके काफी हमारे आ हैं ऐसा हमें लगता नहीं हो कि हमारे सरके नहीं यह बाहर की राज़ी के अच्छे लेकिन देखे हम 3rd rank पे अब E-Governance की बात की जाए आप लोगो तो पता E-Governance कितना अचान है यह भी तो E-Governance है ना कि BPSC का फॉर्म ऑनलाइन खोला लैप्टोप से भर दिया पैसे ऑनलाइन भर दिय अचान है और बिजली का बिल भर देते हैं आप हाउस का टैक्स जो होता है मुनिस्पल टैक्स भी ऑनलाइन आज कल आप लोग भर सकते हैं और भी बहुत कुछ आप लोग ऑनलाइन कर सकते हैं तो E-Governance बहुत ही में चीज आज कल हो गई है क्योंकि एकनॉमिक ग्रोथ भी देती है और उसके साथ-साथ हमारा जिंदगी को भी असान मनाती है इस-of-living भी हमारा easy करती है इस-of-living भी हमारा होता है तो E-Governance में देखते हैं क्या सीने तो E-Governance में बोला गया है कि हर बिहार में हर पडिवार household के पास कम से कम दो या उससे ज़्यादा mobile तो हैं तो य अब ही भी देखेंगे इवन मैं भी देखता हूं कि जब बाहर जाता हूं कहीं पर तो जो आप आप जिस लिक्शन में भी बैट के जाते हैं उसके पास देखिए का फोन बढ़ियां राता है यूट्यूब यूट्यूब देचारा चलाते भी अपना मजे करते जाता है तो यही बोला गया कि almost every household जो बियार में उसके पास internet connection आ चुका है ठीक है और जो भारत नेट जो इसकीम थी जिसमें भारत नेट में हर ग्राम पंचायत को internet देनी थी और गाउं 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 तक internet पहुंचाना था उसके तहत भी 98.7 98.7% ग्राम पंचायत में internet आ चुका है भा तो एक पोर्टल बनाया गया है common social registry portal ठीक है यह क्या करती है कि यह digital platform है जिस पर क्या होता है माल लिजे यह एक family है इसके पांच member है M, M2, M3 member M4, M5 ठीक है अब यह बोलती है कि different different members से एक ही family के या और भी बहुत सारे family के वो इस पोर्टल पर register कर देंगे यह जो है CSRP CSRP इस पर register कर देंगे और जो भी government की schemes की benefit है वो वहाँ से ले सकते है इससे क्या होगा कि government को जो यह portal है जो यह portal है जिस पर इन्हों ने register किया ठीक है government के पास सारा data आजागा family level पर ठीक है कि और यह data government अधार के थ्रू verify कर लेगा कि भाई यह data सही तो है और अगर इसको कोई scheme की जो benefits मिल लिए वो किस को मिल लिए किस family को मिल लिए ठीक है तो यह पूरा data government ले सकता है तो यह registry का बस नाम याद रख लिए कि family की members कर सकते है ठीक है अब देखिए अब जब आपको पता ही कि अभी हम राशन शॉप पे जाते हैं तो हर जगा क्या हो गया राशन शॉप पर पहले राशन कार्ट द distribution system तरा जो shops था जहां से हमें राशन मिलता था उसमें से इन ओल सारे जितने भी 50,854 पीडिया शॉप से स्टेट में उसमें अधार इनिबल्ट हो गया है और एक बहुत अच्छा app है भू समधान भू मतलब क्या भूमी तो यहां भू सैसी समझ में आजागा land तो भू समधा हुआ है उसके लगर आप पुलिस स्टेशन जाएंगे तो वह इस app पे update कर देंगे और इस app के में क्या होता कि सारे लोग को एक साथ information रहता है पुलिस सब इंस्पेक्टर को सब को सब कर सकते कि इस dispute में क्या हो रहा है और पुलिस स्टेशन पे यह आप रहेगा कि क्या नही अब energy sector बहुत important क्योंकि electricity की बात आती है और electricity आपको पता ही है कि अगर अभी line कर जाए तो यह class यहीं रुख जाएगी चाहे हमारे आकटे तो मेरी recording रुख जाएगी और अगर आपके आकटे तो आप मुझे देख नहीं पाएंगे आपके यह class महीं रुख जाएगी और और बहुत तरह कि चीजे हैं जिसे industry चलती है या बड़े-बड़े गारियां चलती है पिट्रोल भी तो एक तरह का energy ही आपको देती जिसे बड़े-बड़े गारियां चलती है electric buses जो भी है तो energy sector की बात की जाए तो energy sector में बोला लाता है कि per capita consumption है वो हमारा बढ़ रहा है क्योंक machines बड़े लगाते हैं या agriculture बड़े-बड़े machines लग रहे हैं तो वो लोग भी आजकल सब लोग अगर motor pump लगाले agriculture वाले तुमकी बिजली की खपत तो बढ़ जाएगी तो वो बढ़ रही है ठीक है वो तो natural चीजे बढ़ेगा ही ये तो आप खुझ सोचे कि एक जैसे जैसे किलो वाट था अब 329 किलो वाट है 21 बाइस में ये चार सालों में 17.5 परसंट का 4 यर में गेन हुआ है ठीक है ये है और जो available power capacity है मतलब कितना power capacity बिहार में हम कर सकते है टोटल कितना power कितना बिजली हम पैदा कर सकते हैं वो है 6422 मेगावाट जो की increase हुआ है 20 मे था जो की increase ह कि 785 हुआ है तो ग्रोथ हुआ है तो ये अच्छा है कि हमारा capacity बर रहा है ठीक है कितने परसंट पर बर रहा है 21 पर ग्रोव कर रहा है तो ये बस याद रख लिजेगा कि कि किस परसंट बढ़ा और अभी का 7000 क्यास पास है और हम लागारा पर कैपिटम लब एक आदमी का क देखिए जो है एक मिट हमारा पावर का डिमांड इंक्रीज हुआ है लेकिन यही है ग्रोथ है पावर का डिमांड अब देखिए एक एक लोग के डिमांड में इंक्रीज होगा तो टोटल पावर के दा में इंक्रीज नहीं होगा होगा ही होगा एक लोग बोलने कि ज्याद पावर डिमांड आएगा, तो सब लोग का भी इंक्रीज होगा, यह सिंपल है, एक रोम में, एक कमरे में 10 लोग, 10 लोग ज़्यादा बीजली इूज करेंगे, तो बोला जागा इस कमरे में ही ज़्यादा बीजली यूज हो रहा है, यह है कि बिहार के सारे लोग ज्यादा कर रहे तो तो तोटल बिहार का भी पावर डिमांड इंक्रीज होगा, तो यह इंक्रीज होके 7000 हुआ है, ठीक है, और 7000 डिमांड है, लेकिन कैपसिटी हमारा इससे भी ज्यादा भी हो गया है, 7700 पर आ गए हैं, ठीक है, चलिए, जब पावर का बात होई गया, तो ग्रामीन में विकास देख लेते हैं, क्योंकि हमारा अभी भी बिहार में सबसे ज़्यादा लोग ग्रामीन चित्र में रहते हैं, तो ग्रामीन विकास के लिए देखा जाएं, तो ग्रामीन विशार में जो बिहार का लाइवली, रूलर लाइवल इस चीज को यह देती है, ठीक है, तो यह जो है Aajivika Society, ठीक है, उसको Aajivika का नाम से, इसने बड़े, इसने बोला गया, कि इसने transform किया है, मतलब इसने कई सरे लोगों को livelihood दी है, उनकी जिन्दी बिदल दी है, कितने लोगों को बोला गया, तो लगबग लगब बोला गया, कि इतने family को ठीक है और जो special self-help group है SSG क्या होता है self-help group self-help group यह भी एक तरह का cooperative type ही आप समझेए इसमें क्या होता है 10 लोग आ जाएंगे हमारे हमारे आपके जासा किसी भी की तरह 10 लोग आ जाएंगे उनका एक रहे का interest और लोग थोड़े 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 सब लोग पैसा जमा कर लेंगे उसके बाद बोलेंगे कि यह पैसा किसी एक कोज़ोत होगा तो उनको सस्ते डाम पे दे दिया जाएगा उससे बिजनेस करेंगे फिर वो पैसा को चुकाएंगे फिर थोड़े थोड़े जाज भी देना पड़ेगा तो लोन वाले को भी सस्ते रेट पे मिल गया और जमा कर रहा है उसकी पैसी भी जमा हो रहे है तो self-help groups इसी केता है जीवी का केता है 10.35 भी 5,000,000 self-help groups बना है ठीक है अब मन्रेगा की बात करते हैं मन्रेगा सबसे बड़ा इंपोर्टेंट है क्योंकि बिहार में मन्रेगा बहुत जदा हमारे हां मन्रेगा लोगों को लाइवलिभोड देता है तो जो मन्रेगा है उसने इस बार डबल कर दिया ए इंप्लाइमेंट हो गया यह बहुत इंपॉर्टेंट है यह रखिएगा कि मन्रेगा जो है वो डबल है मतलब की बहुत ही ज्यादा अच्छा प्रोफॉर्म किया है मन्रेगा ने ठीक है अब पॉब्लिक डिस्ट्रिबूशन सिस्टम में हमने तो यह बता है कि हमने अधार इनेबल कर दिया यह क मिल्जादा है वीट क्म है ऐस पास पास फास थाउजन टन है ठीक है अब मुक्ष मंतरी जब कर रहे हैं तो आपने यह वाला यह देखा है ना क्या है पंचायत वेब सीरीज फूलेडा गाउं क्या है सचीव जी स्ट्रीट लाइट लगाने जाते थे ठाला सचीव जी क्या क same to same mukha manti grameen solar street light योजना भी launch की गई थी हर पंचायत के लिए तो जो मुवी में दिखाता है वो गहत नहीं दिखाता है वो अग्डम रिल्टी पे भी यह दे थे कि हर पंचायत के लिए लांच की गई थी 2223 अब इसमें था कि every word को 10 solar street light हम लोग देंगे तो यह बहुत असान है, कि तो यह तो आपको ऐसी ही याद रहेगा, क्योंकि आपने तो वेब स्रीज भी जनरली लोग ने देखी यह, तो दस स्ट्रीट लाइट देंगे, अब देखी आता है, अर्बन डेवलप्मेंट, रूरल डेवलप्मेंट की बात होगी, तो अर्बन ड supply scheme, यह गंगा water supply scheme क्या किया गया है, कि गंगा के पानी को pipeline के थ्रू लाया जाएगा, खिक है, गंगा का पानी, गंगा का पानी, गंगा water, pipeline के थ्रू लाया जाएगा, किन, किन, चार जगा पे तो राजगीर, राजगीर के साथ, देखिए, राजगीर के पास आप जाते तो इसको याद करना बहुत सचाने है, राजगीर से आप जाते हैं, राजगीर के साथ गया गुमते हैं, गया के साथ बहुत गया गुमते हैं, तो तीन तो ऐसी ही होगे, राजगीर गया बहुत गया आपका, तीसरा नवादा याद कर लीजिए, बहस सिंपल है, याद करना, चरि और 122 में 8,000,000 घरों को इससे benefit हुआ है और 3,000,000 उससे पहले 3,000,000 घरों का था मतलब कि इसका जो increase देख रहे हैं कितना है पहले 3,000,000,000 अब 8,000,000 मतलब 130% दुगना से भी जादा 139% increase है तो यह increase याद रखिएगा जो तुना बड़ा बड़ा increase हो रहा है न विहार सरकार न जो बड़े बड़े जैसे physical जिससे revenue deficit उसने बहुत जल्दी कम कर लिया था तो उस हिसाब से यहाद पर increase भी बहुत जाद है 129% का increase है तीन साल में सिर्फ ठीक है अब सौक्ष भारत mission का मैंने बताया था अभी budget में ही बिहार में सौक्ष भारत mission और लोहिया mission के थुरू हमने ग्रामीन में toilet ODF free कर रहा था तो सौक्ष भारत mission के थुरू हमने चाल लाख toilet को हमने construct किया है और 0.1 लाख already construction के अंदर है ठीक है 20-20 में चलिए अब ये भी देखे ये भी chapter हो गया अब हम लोग बढ़ते हैं banking on allied sectors अब क्या है कि बिहार में हम बोलते हैं कि बिहार में banking की कमी है या loan कम है लोगों को नहीं मिल पा रहा है bank ruler area में नहीं है बड़े-बड़े finance की company नहीं है जैसे दूसरी राजियों में तो देखते हैं कि अब banking में है और कितना progress बिहार ने किया है तो banking में देखा जा तो जो internet banking की users है जो हम internet banking करते है mobile से या फिर जो internet banking करते हैं mobile banking होता जो मोबाइल के थुरू हम कर सकते internet banking होता इंटरनेट पे लाके website में www.sbi.com या hdfc.com डालके खोला तो उसमें increase हुई कितनी 40% की एक साल में increase हो गई तो increase काफी जाता है वालब internet हर घर घर पहुंच गया तो internet banking में भी काफी increase हो गई है तो जो annual credit plan होता है कि मतलब bank में annual credit plan की बिह increase कर दिया उन्होंने bank को ने 1.5 से 1.6 1.5 से 1.62 तो 1.5 से 1.62 तक increase किया गया महलब अब बिहार में ज्यादा loan देने के लिए यह ready है क्योंकि अब बिहार में भी इनको पता है कि economic growth होने वाली है तो यह ज्यादा loan देंगे चलिए अब देखते हैं देखिए यह भी हो गया बि आने को तो देखिए अब human development human development क्या होता है human development मतलब आपकी सूच समझ में पृद्धी आपकी health में विद्धी आपकी nutrition में विद्धी आपकी education में विद्धी आप human हम लोग हम लोग में क्या हो सकता है हम educate होके अपने development कर सकते है development मतलब क्या होता है विकास हम कैसे विकास या फीर हमारा रेल्फ अच्छा कर ले, एक्णमिक निवलोमेंट हो जाएगा, तभी हमारा रेखते हैं, तो जो बोला के कि लास् helping Suggestic मैंने बोला था ना अभी जो discuss किया वो सबसे ज़्यादा important है उन लोगों में भी वो सहीं बढ़ा है तो जो 16 साल में 11 times increase हुआ है 11 times increase और इसी type का pattern education और health sector में देखने को मिलता है ठीक है तो इसके बाद हम आते हैं कि जब human development की बात हो ली तो हमरी health अच्छी होनी चाहिए तो life expectancy at birth मिलाब जब जनम लेते हैं तो इस समय यह निकालाता है कि कितना life expectancy होनी चाहिए मिलाब कितने दिन तक औस आयू कितने दिन तक कोई आदमी जिन्दा रह सकता है तो बिहार में उस मुसीबतों को सामना करना है हार के मानने से कुछ नहीं होता है कभी भी हार मनन तो बहुत असान है कि आप हार मन गए हां हमसे नहीं हो रहा है यह तो बहुत अच्छा हार मनन के चले जाए यह नहीं ड़त के रहना है मेहनत करना है और सारे प्रस्तितियों को आप लोगों conquer करना है और जीत के आना है तो जो life expectancy at birth है वो है 65.8 थी पहले अब 69 पॉइंट हो गई है ठीक तो 3.7 years का 10 साल में increase हुआ यहाँ पे भी positive हुआ है बिहार में अभी तक generally सब ठीक ही positive ही economic survey में दिख रहा है में current fertility rate है 2.9 देखिया fertility rate क्या होता है कि जो replacement वाला rate है यह होना चाहिए ideal मतलब इतना होना चाहिए 2.1 क्योंकि तेसे दो लोग है मतलब एक माता एक पिता दो लोग है तो वो दो बच्चों को देंगे तो मतलब जो दो लोग है उन्होंने दो को जनम दिया तो जब माता पिता की जादा है 2.9 ठीक है यह कम डाउन है घट के 2.9 है मतलब भी हार भी fertility rate कर रहा है अब आदी को control करने की रह पे है चलिए अब human development में एक निए हाँ 2.9 पे होगे हाँ अब देखिए जो institutional delivery है मतलब कि बगी बार आप समझते जब बच्चे होते है तो गाउं में देखते हैं की घढ़ पे ही हो गयए या बोले जाते हैं की वो दो 3-4 महिला आये उन्होंने घढ़ पे ही अपना उन्होंने किया और कडिया लेकिन इसमें पता है कि खत्री भी बहुत है क्योंकि कई लोगों की तब्यत ख़राब हो जाती है उनको पानी चलाने का होता है और भी शिशू के लिए भी यह बहुत ज़्यादा हेल्दी नहीं है क्योंकि उनको जो भी इंफैंट जो भी बच्चे पैदल लेते हैं उनको काफी ज़्यादा पहले ट्रिटमेंट उनको काफी साथ सुथरे जगब और उनको डॉक्ट नहीankा हुआ बच्चर सब कुछ देखते हैं कि इनकी हार्ट बीड चल रही है कितनी चल रही है बच्चين सवास्त तो तॉन पर्हें कि स्वासर था फहले सुआँ में बस बइस लोग ही होती थी अब चिहलतर लोगों की होती यह अब मैटेररियल मॉटेलीरेट की और मैी धber क्या होती है ऐब मैटेरियल लोग है का क्या है कि पहले था 165 ठीक है पड़ लाख मलब हर एक पड़ लाख लाई बच्चे होते तो उसमें जितने मा की भी कई बारी होती कि शिशु को देते देते उनकी मित्य होती तो 165 था अब घटके और 118 हो गया और हमारा अच्छा हो गया 165 से 118 पर हम आचुके हैं अब देखिए जो टोटल 1.15 लाख रूलर वाड है बिहार में उसमें से 1.13 लाख के पास functional household tap connection मतलब जो हर घटनल से जल यही है functional नल से जल ठीक है मैंने बोला ही था कि human development अगर आगको hygiene अच्छे पानी सिवधा मिल जाए वो भी है तो 1.13 लाख में already दे दिया गया है जिससे 1.6 करोड family को फाइदा हो रहा है अब देखिए कि education की बात की जाए तो हम हमें साब बोलेते कि अभी भी हमने बढ़ आता है कि economic survey में भी इंडिया के enrollment ratio देखेंगे कि बच्चे जारा स्कूल में जा रहे हैं और कि बढ़ रहे हैं कि इसकी enrollment rate बढ़नी चाहिए कि हर सल बच्चे जारा स्कूल करें तो जो enrollment rate है वो जो है देखिए enrollment rate प्राइमरी लेवल पे पांच परसंट यह चार परसंट यह ग्रोथ रेट है annual growth rate 4.1% growth rate है और अपर प्राइमरी पे भी सेम है तो इसको याद करना तो बहुत असान है प्राइमरी अपर प्राइमरी दुनों सेम है और वुमेन डेवलप्मेंट पर मैं हमेसा बोलतों कि भीहार बहुत खर्च करती है क्योंकि cycle scheme भी हम नभी budget में बताई थे द्रेस की भी बताई थे 400 क्रोड और दिया था प्लस सिविल सेवा प्रोचसाहान इसकी में महिलाव द्यमी योजना बड़े सारी योजना मैंने आपको बताए है तो वुमेन के लिए जो था पहले 75-71% खर्च होता था अब है अब जो है increase करके increase किया पहले नहीं पहले नहीं अब increase करके 71% से increase हो गया है ठीक है जो 16-17 से में जितना होता था the outlay for women महिलाव गी कास के लिए कुल परेवे 16-17 से तक 2000% से बढ़ गया है मतलब 71.2% बढ़ा दिया गया है सोच रहे कितना ज्यादा हमने किया है ठीक है और GDP का कितना है ज of gross state domestic product ठीक है तो इतना परसंट हम महिलाव पर खर्च करते है जो कि 71% उसका increase है यह देखिए आ गया है चिल्डर पढ़ने जा रहे है तो देखते भाई child development पे क्या किया गया है तो अब नया chapter आता है child development तो बिहार में total जो child की population है मतलब शिशु की जो population वह 4.98 करोड है ठीक ह अर 40% ठीक है और इनमें से जो देखिए 89% rural area में रहता है 10% urban area में रहता है मैंने पहली बताया था अभी भी बिहार में max ज्यादा तर लोग rural area में रहते है तो देखिए trend समझे यहाँ भी एक trend का आही गया कि जब children में child में ठीक है child में कितने 89.9 लगवा योगवा 19% rural area में ह और 10.1 अर्बन में है ठीक है रूलर अर्बन देखिए तो data बहुत कम है सिर्फ बहुत बड़ा बड़ा लिखा हुआ पास करोर बच्चे 80% 10% एक बात याद रहे कि बहुत easy है देखिए math आप लोगों को परता है कि basic math आपको आना चाहिए क्यों कि BPSC math का question पूछता है प्रिल्म्स में समझ रहे एक चीज बहुत असान है देखिए आसे लगबर बहुत 90% लोग रूलर अगर आपको percent याद है तो 90% का बहुत असान है कि 4.9 का आप 90% देखेंगे तो इतना आता है तो आप एक चीज भी याद रखेंगे तो दूसरा चीज का अनुमान से भी करती है वो भी state government ने prepare किया था 2013-14 से start किया था तो यह एक important fact बन जाता है कि child budget क्यूंकि बिहार सरकार करती है और बिहार सरकार का एक अपना नया ये एक इनोवेशन है कि वो child budget करती है और इसमें बोला गया था कि जो child के लिए expenditure उसने increase कियो 85% increase कर दी है 16,638 करोर से 39,30903 करो पांच सालों, चार सालों में लगबग लबग 85% में दुगना अल्मोस्ट कर दिया है सरकार ने और पर कैपिटा expenditure कितनी होती है तो देखे पहले 3000 होती थी अब लगबग 3215 थी अब लगबग 5986 रुपीज होती है पर कैपिटा एक बच्चो पर ठीक है तो इस पे भी जो कहां कितने वाड में चला गया है तो 1.15 में 1.13 वाला जो यहां पर कॉंसेप्ट था देखे यहां पर है आप लोगों के लिग बड़ फिर से डिवीजन भी हो जाएगा कहां गया देखे यहां पर 1.13 रग में functional household tap hold connection चल गया कि सबको पानी मिल ला है ठीक है अब उसी से related यह है कि drinking water facility school में 95% school में आ गया है और जो ICDS integrated child development scheme यह है ICDS integrated child development scheme तो जो integrated child development scheme होती है जिसके अंदर यह midday meal वगरा है और जो बच्चों को portion के लिए होती है उसके अंदर जो बिहार का जो budget है वो increase हुआ है हर साल 9% पर ठीक है और अब हम इतना खर्च करते हैं तो पहले का मत याद रखी अभी का याद रखी क्योंकि पहले का कितना अब ऐसे तो हर साल का थोड़ी पूछ सकता है तो अभी का है अठारा हजार अठारा सो च्यानवे और हर साल का दर जो increase हुआ वो 9.7 है ठीक है चलिए अब आगया हमार लास्ट परेवरन परेवरन के लिए देखिए बहुत है विहार में भी बहुत सारे परेवरन का आपको पता है हम तो परेवरन को पूछते भी ए गंगा नदी को तो हम अपनी मा मानते हैं उनको पूछते भी चट का जो पूजा होता है हम उसमें गंगा नदी को पूछते व क्या हुए थे तो इंवार्मेंट क्लाइमेंट चना डिशास्टर मैनेजमेंट में बोला गया कि यह डिपार्टमेंट ने टोटल लगब लगब 394 करोर खर्च किया मुलब 400 करोर के आसपास इन्होंने खर्च किया हर कुछ के लिए wildlife मतलब जानवरों के लिए बायोडिवर्सिटी बचाने के लिए जो भी जैविक विविधा होती इसको बचाने के लिए बायोडिवर्सिटी तो आपता ही आपको जो 31% जादा है long term average मतलब जादा बारिश बिहार में होड़ी इसलिए हो सकती कि flood के भी असार हो सकते हैं होते ही हमारे है flood तो अब देखिए बिहार में जो बोला गया था कि हमने एक जो था जल जीवन हडियाली अभियान ये बिहार का important है कि जल ही जीवन हडियाली अभियान फाइव क्रोर प्लांटेशन के आपसे जिसमें अलेडी हमने इतना प्लांट कर दिया है 388.97 लाक प्लांट कर दिया है ठीक है तो हम इसको अचीव भी कर लेंगे जल्दी अब हम देखते हैं कि इसमें कि दूसरा चीज हम देखते हैं जो 21 और 22 में जो flood था तो तो flood इकीस ब तो हमारे बाहर बहुत common है तो 32 district को effect किया total hectare ये है और ये जो है 73% of land ये बहुत important है क्योंकि ये speech में था हमारे finance minister के उन्होंने बोला था 73% of land बिहार का 73% जो land है वो flood अभी भी है और 32 district में flood आए है ठीक है इसी के थुरू हमारा आपका बिहार economic survey भी खतम होता है अब चारो चीज हमने आपके सामने पूरी अच्छे से खतम कर दी और आपका ही सबसे बड़ा धन्यवाद देता हूं कि इस पूरी session में आप हमसे बने रहें जो की हमारा बिहार budget इंडिया budget बिहार economic survey और इंडिया economic survey चारों चीजों को खतम किया कोई भी अगर आपको doubt है आप नीचे comment हो जाएगी और आधे चीज अगर आप पर देख लेंगे तो भी आपको बहुत अच्छे से आप PPT device करेंगे तो आपकी हो जाएगी तो इसी से सुरू हम ये session end करते हैं one shot वाली आपकी सारे budget और economic survey की syllabus complete हो गए है दिरनतन त्यारी करें और हमेशा हमारे साथ जुड़े रहे और आपको कोई भी doubt हो तो हम आपके साथ और आपके लिए हमेशा यहीं पर है